आपका हमारे चैनल में स्वागते हैं आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो हमारे पास कुछ कुछ त्योरम से हमारे पास कॉन्वेक्स फंक्षन एंवं फेजिवल इसन से रिलेक्टेड होंगी पहली जो त्योरम में वह अपने पास दा मैक्सिमम और ऑब्जेक्टिव फंक्षन और अल्पीप इस अकर्स एट लिस्ट एट वन वर्टेक्स ओफैस और जो कंडिशन अपन बाउंडेड यानि अगर फेजिवल रिजन बाउंडेड है तो उस कंडिशन में जो मैक्सिमम वैल्य होगी ऑब्जेक्टिव फंक्षन की वह किसी ने किसी एक वर्टेक्स पर मिलेगी यह हमें सो करना है अपर इसको सो करने के लिए लिए लेट एक्स जिरो व्लॉंक्स तो हमने पर यह तो यह यह तो उससे कम होगी यह उससे एक्कोल होगी कि सिस्ट ऐसे बाउंडेड अब आपके दिया वाथ था कंडिशन की दिवाल वाउंडेड होगा यह द्यावाथ इस पाउंडेड देन फॉर क्या क्याथव गूंकि तो अामपर यह रीजन है वह वाउंड़ेड रहे तो दो नियुक्री क्या॥ नंबर होगा वह बांड फैनाइट होगा, लेट x1, x2, xn be the vertex of s, यह हमने माल लिया जि एक्स1, x2 और xn है, इसके n vertex है, और xy बिलोंगs to s, i ब्लाबर 1 to n, then fx0 is less than equal to fx1, क्योंकि fx0 जो पॉंट है हमार पास, इसमें हमार पास maximum value attend कर रहा था function, objective function, तो बाकि और पॉंटों पर या तो लेस्टेन लेस्टेन उक्वल्टू हो गये यह कंडिशन हो गई नाउ फैजिबल सेट और लवेज कॉंड़ेक्स है क्योंकि पहले पहले जो थे व्यूड़ियो थी उसमें पढ़ादा कि जो फैजिबल सेट होता है लग्रीका वह हमें से एक फिल्पी अपकर और जो फ्रॉंट प्लस यूट यूट न इकोल टू रियो दो फोल्ट फॉल्पार यूट फॉल्ट to function of alpha x1 alpha 1 x1 plus alpha 2 x2 plus dot dot alpha n xn अब जो कि यह linear function है तो function को इस तरह से लिख सकते हैं f alpha x1 plus beta x2 equal to alpha fx1 plus beta fx2 तो इस formula लिखने पहले हमें function को अलग लिख सकते हैं तो यह होगा function f alpha 1 x1 plus f alpha 2 x2 plus dot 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 f alpha n xn अब function linear है तो linear की property से हम alpha 1 को बार ला सकते हैं तो यह होगा alpha 1 fx1 plus alpha 2 fx2 plus dot dot alpha n fxn अब हमने इस में से कोई पॉंट ले लिया है इन सारे पॉंटों में से fx1 fx2 fx में से कोई भी हमने पॉंट ले लिया जो की maximum value रख रहा है तो maximum value रख रहा है तो हमने माल लिया fxp वराबन maximum of fxi अब चुकि यह function में हमने maximum लिया है सारे जो भी छोटे थे उनकी जगह में एक point रख रहे है एक value रख रहे है वो fxp यह function की value हम रख रहे है तो यह definitely fx0 से बढ़ा होगा है क्योंकि यहां पर fx1 से कई fxp से बढ़ा था तो यहां पर बड़ी नंबर से चेंज हो गए यहां पर बड़ी नंबर से चेंज हो गए इस तरह सभी बड़े numbers चेंज हो गए तो यह हो रहा है हमारे पर fx0 is less than equal to alpha 1 fxp plus alpha 2 fxp plus dot dot plus alpha n fxp तो fxp इसको बाद हम common ले लेंगे यह fxp हमें common ले लिया तो हमारे पास यह हो गए fx0 less than equal to fxp क्योंकि तो alpha 1 plus alpha 2 plus dot dot alpha n था वो हमारे पास इस रहता है क्योंकर सम था वो 1 था तो यह हो गया fx0 less than equal to fxp बट जो हमने पहले जो condition ली थी वह क्या ली थी fx0 greater than equal to fx fx क्याते हैं जो भी हमारे पास feasible region में जो भी पॉंट थे feasible region में यह भी पॉंट है x1, x2, xp जो कि हमारे पास vertex है उनसे बड़ा आ गया है तो उनसे भी बड़ा होगा क्योंकि अब यह feasible region के सारे यह पॉंट ऑन होगी लिए condition satisfy कर रहा तो इस पॉंट ऑफ लिए condition satisfy होगी तो इन दोनों की health से हम 난ख सकते हैं कि fx0 equal to fxp क्योंकि यह कह रहा है हमारे पास fax0 इससे बड़ार आया ऐ कि Xuटा ऑन बराबर है तो या तो दोनों condition में एक condition satisfy की वो होगी fx0 equal to fxp फ्रेंस अमने पास जो second theorem में वो है in the LPP of object function fx attends its maximum value at an interior point of s s is the feasible region of LPP then f is constant provided s is bounded फ्रेंस यह हमार पास theorem में वो कह रही है कि अगर को हमार पास LPP है और उसका object function fx उसकी value अगर maximum value को interior point यानि जाने कि region के अंदर वाले point पे जाएंगे यान पे अटेंस करते हैं region जिस कोई region इस तरह सा है इस तरह से region है कोई और वो अंदर इस point पे maximum value maximum value है उसकी तो यह कह रहा है कि अगर अंदर के हमें maximum value मिल जाती है तो वो कहता है कि then f is constant जो function था objective function वो constant होगा provided s is bounded मतलब यह condition है कि s हमार पास bounded होन चाहिए अब है इसको prove करते है let x 0 belongs to interior of s हमने x 0 को ले ले कोई भी s का जो region था उसके interior point है then x attends its maximum value at x 0 क्योंकि हमने x 0 एक interior point लिया है और ले लिया कि मान लिया कि हम जो x 0 पर है वो maximum value attend कर रहा है then f x 0 greater than equal to f x i for all i belongs to s क्योंकि f x 0 पर highest value attend कर रहा है तो बागी और points के लिए हमारे पास यह तो छोटा होगा यह ले लिया हमने now suppose that f x is not constant हमने एक यह suppose कर लिया f function है वो constant नहीं है then we can find two points x1 and x2 as such that f x 0 is less than f x 1 strictly less than f x 0 is strictly less than f x 1 and f x 0 is strictly f x 2 क्योंकि हमारे पास जो f है वो constant constant नहीं है constant नहीं तो definitely उनसे छोटे हम दो points हम इंबल जाएंगे now x 0 can be written as the clc of x1 and x2 क्योंकि कोई भी उसके feasible region नहीं तो उसके कोई किसी point को हम दो point हो के clc के रूप में लिख सकते हैं x0 बराबर lambda x1 plus 1 minus lambda x2 यहां पर इसे भी ले सकते हैं यह feasible region यहां पर हमने point ले लिया यहां पर हमने x1 ले लिया यहां ने x2 ले लिया तो यह क्या हो गया हमारे पास x0 तो इस point के clc के group में x0 को लिख दी हमने और यहां पर दोनों जगह पर x1 है और x2 है fx1 less than fx2 and fx sorry fx0 and fx2 is less than fx0 यह condition बाले point हमने ले लिया है then fx0 is less than equal to f lambda x1 plus 1 minus lambda x2 but जो यह function है यह linear है तो यह उजाएगा f lambda x1 plus 1 minus lambda x2 function fx0 बालाबर lambda fx1 plus 1 minus lambda fx2 तो फिरे यहां पर हमने यहां पर क्या क्या है हमने हमने माल लिया कि जो function था fx1 equal not fx2 and हमने साथ ही माल लिया fx1 जो है fx2 से बढ़ा है क्योंकि यह function constant नहीं तो constant नहीं तो ऐसी condition हम ऐसे point निकाल सकते हैं कि बढ़े और छोटे हो उनसे बहले हम fx2 को बढ़ा माल ले किसी को equal point ना हो ऐसे value निकाल सकते हैं नहीं तो यह होगा है fx0 is less than lambda fx1 plus 1-lambda fx2 यह हमने condition लेकर चले then fx0 is less than lambda plus 1-lambda fx1 यह हमने पर supply कर देता fx0 is less than fx1 यानि कि fx1 से छोटा है fx0 यानि fx1 जो है वो बड़ी value है बट हमने fx1 को क्या माना था छोटी value माना था और fx0 को हमने highest value माना था यह content action आ गया so fx is constant यह हमारे पास हम कह सकते हैं कि हमने यह सब जोल हुआ था अब फिर हम next theorem पड़ते हैं वो theorem है the set of optimal solution of a LPP always a convex set हमने यहां पर theorem लिए कि को हमरे पास है so LPP दी हुई है उसके optimal solution है जो optimal solution का हम एक set बनाए तो हमें से convex set होगा हमने यह कि इसके लिए हमने LPP ले लिए let maximum z equal to ctx subject to ax equal to v x greater than equal to 0 यह जाँ LPP let x बराबर x1 dot x2 xn यह xn जो points है वो हमारे पास value है वो optimal solution दे रहा है this is the set of our optimal solution ctx1 बराबर ctx2 dot ctxn equal to m क्योंकि optimal solution यहां पर सभी equal है यह इसलिए है क्योंकि optimal solution होगा वो एक ही होता है unique होता है यूनिक जो maximum होता है ctx1 पर भी दे रहा है c2 x2 पर सभी points पर m highest विल दे रहा है now we want to show that कि इसके जो points होंगे उसके linear combination के रूप में लिखा जा सकता है तो उसके लिखते के लिए हमें क्या x बराबर कोई points माल लिया जो कि इस तरह से इस फॉर्म है हमें यह sow करना कि यह काई सफर्म है यह जो font है इससे पोंट अबरा की लिए वह सारे points आपनोंगे हमें यह sow करना है अप्रेंच यह sow करने के लिए हमें हमें हमने-दोनोंतरब हमने ct जो कि हमारे पास constant है constant ct क्या हमारे पास हमें constant matrix है और ct यहां c न यह एक column matrix है बस ct यहां transpose होगे row matrix हो गया तो यह row matrix sorry column matrix है यह यह ct row matrix है ct row matrix का हमिए multiply कर ज़ये दोनों तरफ तो चुंकि lambda constant है तो lambda 12 जाएगा lambda ct x1 plus 1 minus lambda ct x2 चुंकि दोनों जगे हमारे पास इसकी value क्या है m है तो यह हो गया lambda m plus 1 minus lambda m तो m को common ले लिए यहाँ पर तो यह हो गया lambda plus 1 minus lambda m तो ct x बराबर भी हमार पास m आ गया मतलब जो x के लिए था वो उसके लिए हमार पास जो value थी वो m यह आ चुकी है so हम कह सकते हैं x है वो भी ऐसे बलोंग करता है so s is convex set अब फ्रेंट्स हमारे पास आता है अगली तंडिशन फैजिबल डिजन ओफा एल्पीप आल्वेज कॉन्वेक्ष सेट यह हमार पास नजी तोरह में इसको प्रूब करते हैं यह फैजिबल डिजन ओफा एल्पीप कोई भी लीने प्रोग्राम प्रॉब्लम होगी वो फैजिबल डिजन होगा वो कॉन्वेक्ष होगा यह प्रूब करने के लिए लेट मैक्सिमूम जैट एक्कॉल टू सीटी एक्स जो हमने एक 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 मान रहे है कि जो कि सारे कंडिशन को साटेश करेंगा यानि कि ऐसे पॉंट जिनके लिए एक्स इस लैस्टन उकल टू वी होंगे लेट एक्स वी दावजन फैजिबल डिजन देन लेट एक्स एक्स अलक से पॉंट लिया है जिसको रूप्याइस लेज़िए यानि कि यानि कि हमने लिया लेंडा एक्स को पॉंट होगा लेंडा की अलगलग वेल्यू के लिए एक्स की अलगलग वेल्यू होंगी लेंडा लेंडा एक्स को ब्लस मीनिस एक्स तू अधू सबस्भाइब यह तो यहां पर भी पीट कर लिया थे एक्सी कर लिया घई कर लिया तो यह इस नंगे प्रुब नियुक्स जंद एक लेकर टालै तो यह लेकर एक कॉमन लिए तो लेमना प्लिस बन मैंने लेमना और अ यह एक से उपल्ट इस लेकर टूल टूपी जो कि हमारे पास फिसिवल रिजम के क्या है कंडिशन है कि एक सिगक लेकर दो कि सो हमार पार सो S is a convex set अब फिर समार पार नई थोर हमें वो ले रहे हैं if NILPP फेंजिबल रिजन इस बांड़ेड रिजन जो फेंजिबल रिजन है वो बांड़ेड दिया हुआ है then optimal solution is also bounded but converse need not to do यहां पर दिया हुआ है तो सोलीशन होगा वो बांड़ेड होगा बट अगर solution जो region अगर solution बांड़ेड है तो इसका मतलब यह नहीं है कि जो region हो वह भी बांड़ेड हो यह हमें सो करना है तो इसके लिए हमें पहले सो करने के लिए कि if LPP का फेंजिबल रिजन बांड़ेड है then optimal solution bounded होगा यह सो करने के लिए हमने LPP लेलिया है left maximum j equal to ct x subject to ax less than equal to b x greater than x greater than equal to 0 given that feasible region is bounded यानि कि जो यह x less than equal to b है जो इसे region मतना फेंजिबल रिजन वो बांड़ेड है so x is finite या fix value क्यों x जो होंगी उसके value होंगी जो finite होंगी या fix होंगी यानि ज्यादा value नहीं होंगी and c is constant क्योंकि c जो है यह constant constant है so ct x is also finite क्योंकि जो reason है वो हमारे पास bounded था तो x की value होंगी वो हमारे पास infinite तो भी नहीं सकती x की value क्योंगी x की value होंगी x1 x2 dot dot xn इस फोर्म होंगी तो यह चुकि यह bounded है x की star point तो यह भी value होंगी यह bounded होंगी ct x जो होगा वो भी finite होग हमारे पास so solution is also bounded but converse प्रोव करने के लिए let but for converse let maximum z equal to minus x1 subject to x1 greater than equal to 0 maximum z निकलना हम है objective function है minus x1 then the maximum value of z equal to 0 x की कुछ और value होंगी negative minus में चलता जाएगा क्योंकि x जो है वो हमें से positive है but reason is unbounded क्योंकि x की value positive में कितनी भी जा सकती है 1 2 3 infinite की जा सकती है तो जो reason होगा है वो unbounded हो गया but value होगी वो इसकी bounded हो चुकी है हमारे पास नई problem है वो नई थोरम है minimum of a LPP occurs on some extremum point यह का है फिर भी LPP होगा है उस जो extremum minimum होगा वो किसी extremum point पर ही होगा अब यह प्रूब करने के लिए हम let minimum z equal to ctx subject to ax equal to b हमने यह LPP मान लिए और जहाँ पर b है वो greater than equal to 0 होंगी let x0 is the point which is optimal solution of LPP हमने x0 point को कुछ इस तरह से ले लिए optimal solution है LPP का then ctx0 minimum value of fx क्योंकि x0 point को हमने इस तरह माना है कि वो optimal solution optimal solution problem कि तरह के minimum परकार की minimum परकार की optimal solution बार point होगा उस पर value होगी minimum होगी and let x0 is interior point हमने exterior point की जगे x0 को interior point माल लिया यानि कि x0 को इस तरह कर जैसे यह कोई reason है तो x0 को हमने यह मान लिया यह x1 और x2 यह अंदर ही point इसके तो इस तरह से यह मान लिया हमने दो x0 equal to lambda x1 plus 1 minus lambda x2 तो ct x0 equal to lambda constant यह बारा लाएगा ct x1 plus 1 minus lambda ct x2 but ct x0 बड़ाबर m जो की minimum value है so ct x1 जो होगा वह m इससे बड़ा होगा ct x2 दोनों जो value होंगी इससे बड़ी होंगी तो हमने value यहाँ बड़ी value है ct x1 and ct xt इसके लिए हमने इन दोनों से बड़ी होगी एक छोटा number आजाएगा m1 m जो सबसे छोटा number है ct x1 and ct x2 से छोटा m है तो हमने यहाँ पर छोटा number m पूट किया तो यह हमाँ पर बड़ा हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर हम छोटा number पूट कर रहे है तो यह हो जाएगा ct x0 greater than equal to lambda m plus 1 minus lambda m तो m कॉमा ले लेंगे ct x0 greater than to m बट ct x0 क्या था हमार पास minimum था ct x0 क्या था ct x0 क्या था so x0 is not an interior point so x0 is not an interior point क्योंकि हमने जो जो भी क्याता है x0 को interior point मानके क्याता है so हम कह सकते हैं x0 is exterior point क्योंकि interior point नहीं है क्योंकि contradiction आ गया है तो यह exterior point हो गया अब फेस अगली theorem में every local optimal solution is also a global optimal solution अब यह प्रूब करते हैं कोई भी हमारे पास problem होगी उसमें पहले सबसे पहले यह समझना होगा हमार पास local optimal solution global optimal solution क्या होता है अपर जैसे यहां पर कोई region है यह region है हमारे पास local optimal solution x0 local optimal solution है तो ईसके जो neighbor word बनेगा इसके जो neighbor word बनेगा and x0 del इसमें जो value होगी function की fx0 वह होगी जैसे अगर problem maximum की है तो यह fx0 सबसे बड़ी होगी fx for all x belongs to neighborhood of x0 neighborhood of x0 यह होगी यह हमारे पास local optimal हो गया और global optimal का मतलब है friends जो पूरे इस में optimal हो यानि कि इसके लिए तो होई और बाकि इसके लिए भी हो तो वह global optimal हो जाएगा जो हमें यह सो करना है every local optimal solution हमें कोई local optimal solution लेकर चलना है उसको हमें global optimal solution सो कर देना है इसके लिए friends हमें एक LPP मान लिए हमने let LPP maximum z equal to ctx यह हमने LPP मान लिए maximum z equal to ctx और subject to a x less than b let x0 be the local optimal solution हमने x0 को local optimal solution मान लिए then ctx0 यानि यह x0 यह local optimal solution है then ctx0 is greater than equal to ctx बाकि सारे x के लिए जो कि इस neighborhood में belongs to neighborhood of x0 neighborhood of x0 intersection x यानि कि यह जो point है इसमें सारे पॉंटों के लिए यह ctx0 बढ़ा है ctx से नाव टेक x2 is any another point which is outside from neighborhood of x0 इस neighborhood of x0 से इस region से हमने दूसर पॉंट ले लिया बाहर इससे x2 यह हमने पॉंट ले लिया इन दोन पॉंटों को मिला दिया एक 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 टू को एक जीरो को then we can find a point on land segment x0 x2 यानि x2 और x0 इस land पे हम एक पॉंट इस तरह से निकाल सकते हैं क्योंकि यह neighborhood यह neighborhood हमी से open होता है तो यहां पे कोई पॉंट होंगे तो वह निकाल सकते हैं we can find a point of land segment x0 x2 for some value of lambda lambda कि किसी value के लिए such that x i is a point of neighborhood of x0 neighborhood के लिए एक लेबडा कि किसी value के लिए इस पे यहां पे एक value point हमार पास मिल जाए क्योंकि जो lambda जो होता है lambda x0 plus 1 minus lambda x2 किसी lambda की एक value के लिए x1 बराबर इस तरह से मिल जाएगा कि lambda कोई fix value होगी कि जो value होगी यह पॉंच्छ यह होती है क्या तो करता है हमारी पास land segment को को सो करता है इस land segment को तो इस land segment पे किसी ना कि लिए यहां पर x की value होंगे लिए यहां पर आपक्ता हमने ले लिया है देन ct x1 is strictly less than equal to strictly less than ct x0 क्योंकि function constant नहीं है तो strictly less than माल लिया क्योंकि यहां पे हमने ct x1 को और ct x0 से strictly less than माल लिया now x1 equal to lambda x0 plus 1 minus lambda x2 क्योंकि उसको linear combination के रूप में लखाया है यहां से जो ct था इसका हमने multiply कर दिया दोनों तरफ है चूंकि lambda constant है तो बारा जाएगा तो यह हो जाएगा lambda ct x0 या इसको इस तरह लिख सकते हैं ct lambda x0 plus 1 minus lambda ct x2 अब हमें क्या चाहिए फिर्स यहां पर चाहिए हमें x2 के लिए भी हमें फिक्स करना है कि x2 के लिए भी global है तो इसके लिए हमें x2 वाले term को एक तरह परका है और दूर्सी तरह को इस तरह ले गए तो 1 minus lambda ct x2 को यहां लिख दिया है by 1 जो equation 1 थी उसके according क्या थी अपने पास तो ct x यह equation थी ct x1 less than equal to ct x0 इस equation से हमने बड़ी बड़ा number है क्या है ct x0 तो ct x0 यहां पूट कर लेंगे हम बड़ा number put क्या चुकि यहां पर हम देखते हैं जो number है ct x0 और यहां पर हम बड़ा number put कर रहे है ct x1 की जगे है तो बड़ा number put कर रहे है तो यह बड़ा number put कर रहे है तो यह definitely बड़ा हो जाएगा, तो यह हो जाएगा मारे पास, 1-lambda ctx2 less than equal to lambda, sorry, 1 ctx0 minus lambda ctx0, अब ctx0 यहांसे common ले लिया, तो यह हो गया, 1-lambda ctx2 less than equal to 1-lambda ctx1, अब जोगी 1-lambda, 1-lambda और lambda की value क्या होती है, 0 और 1 की बीच में होती है, हमेसा तो positive होती है, तो 1-lambda से 1-lambda कर जाएगा, तो साइन से नहीं होगा, तो इसलिए लिकाए हमने, 1-lambda is positive, तो यह कैसे हम, c2x2 less than equal to ctx0, पर x2 क्या था, हमारे पास कोई भी point था, जो कि हमारे पास neighborhood से बाहर था, उस point के लिए हमने prove कर था है, कि x0 होगा, वो minimum होगा, तो यह होगा हमारे पास, तो के सकते हम, x0 is also a minimum value point of x2, so every local maximum of a LBP is a global maximum, और फिर यहाँ पर इस problem में एक बात सुचने वाली बात है, जब हम यहाँ पर point लिया था हमने, तो यह x1 को अंदर ही क्यों लिया था, x1 को हम बाहर भी तो ले सकते थे, फिर x1 को अंपने बाहर इसलिए नहीं लिया था, क्योंकि हमने जो पहले पढ़िया है अपने पास, कि जो value होती है उसकी, यह तो interior point पर होती है, यह फिर boundary पर होती है, maximum value होती है, यह तो interior point या boundary, तो interior point भी boundary पर होता है, हम यहां लेते तो हम यहां से point यहां वाले point के लिए condition satisfied नहीं होती, यहां वाले point के लिए feasible point नहीं रहता है, इसलिए हमने point को अंदर वाले, अंदर की तरफ लिया हुआ है, इस point को, तब हमने यह प्रूब किया है, thank you friends, hello friends, आपका आमारे चनल में स्वागत है, आज जो हम पढ़ने वाले हैं, वह अपने पास graphical method to solve of our LPP, वह हमारे पास linear program problem देऊ होगी, उसको हम graphical method से कैसे solve करते हैं, वह पढ़ना है हमें, जैसे के example के लिए एक हमारे पास problem देऊ हुए है, maximum z equal to 2x1 plus 2x plus 3y, subject to minus x plus y is less than equal to 1, and 2x, 2x plus y is less than equal to 2, and x and y greater than equal to 0, फिर्स यह हमारे पास की problem देऊ हुए है, अब हम इसको solve करते हैं, तो graphical solution में पहले general method देखते हैं, general method of and feasible reason, यह feasible reason जो होता है, किसी भी graph solution के लिए, जो feasible reason होगा, उसको निकालने के लिए हम इस general method देखते हैं, first put the line on the graph, यह फिर समारे पास graph है, और first method कह रहा है, put the line on the graph, जो line देखते हैं, minus x plus y, less than equal to 1 है, इसको फिले हम land में change करते हैं, तो इसके लिए inequality को equality में change करना होगा, तो minus x plus y equal to 1, यह एक line है, इसको में graph पूट करना है, तो इसके लिए हम देखते हैं, y equal to 0 put करें, y equal to 0 put कर देते हैं, तो हमारे पास आज़ता है, x equal to minus 1, यानि एक तो यह point होगा हमारे पास, जहां से जा रहा होगा, और दूसरा अगर हम x बड़ाबर 0 put करें, तो y बड़ाबर आता हमारे पास 1, यह इस line के फिर दो point हो गए, इस line के minus x plus y, इस line के दो point हो गए, तो इन से जा रहा है, तो y 0, x minus 1, एक तो यह हो गए इदर, minus 1, और यह हो गए, y बड़ाबर 1, x बड़ाबर 0, एक यह यहां पे ले ले लेते हैं, y बड़ाबर 1, यह हो गया, तो इन दोनों को मिलाने पास ज change करने के लिए 2x plus y equal to 2 अब 2x plus y अब इस question में अगर हम x ब्राबर 0 रखें put x ब्राबर 0 तो y ब्राबर आ जाएगा हमने पास 2 तो एक तो यह point हो गया और second point हो गए प्रेंस मारे पास और y ब्राबर 0 put कर रहें y तो y ब्राबर 0 तो x ब्राबर 1 आ जाता है एक यह point हो है पास तो x ब्राबर zero वाइब अब नहीं कि कोई यह point हो क्योंकि यह कोई point तो कर जो कि Y2 होगा यहां पे और यहां इदर एक बडाबर यहां पर पॉंट बन लेते हैं इस तरह से तो यह जो हमारे पास graph बना दोनों को यह graph बन चुका है अब इन दोनों पॉंटों के help से हम इस पॉंट के दिशान निकालेंगे इस पॉंट के दिशान निकालने के लिए हमें क्या करना होगा इसमें 2 का मल्टिपलाई कर दें और इसमें हम एड कर दें तो यह जाएगा 3 2y स्वरी माइनस 2x प्लस 2y एकुल टू टू एंड 2x प्लस y एकुल टू दोनों को एड कर दें तो माइनस से माइनस कर जाएगा 3y एकुल टू 4 यानिकि हमारे पास आ गया यहां पर पूट करदा है तो 4 अप्लस y हो जाएगा इदर जाएगा तो 4 प्लस 3-1 यानि-1 प्लस 3 तो एक्स प्रावर बन अप्लस 3 तो फतर इसके निद्दे साहगे एक्सपराब बन बाई थ्री एंद फोर बाई थ्री यह हमरे पास इसके लिए निर्दे सांग्स निकाल लिए हम ने इसके लिए अब यहां पर सेकेंड कि अपने पास है हमें चेक करना है तो वे दो तरीक हैं हमें हमारे पास पर जो कंडिशन है is it condition if it pass from origin अगर यह लैंड औरिजिन से पास होती है फिर हमने जो ग्राफ बनाया इसमें जो लैंड जो औरिजिन से पास नहीं होती है हमें एक दूसर ग्राफ लेकर चलते हैं जहां पर जिस तरह एक्स 10 लेज़ाइब है यह हमारे पास कोई condition दे वह लेए ले रहें इस एक्जांपल में से इसका कोई वी connection नहीं है तो यह हमसे सरफ एक समझने के लिए ले रहे हैं यह एक्स इक्स एक्स एक्स स्कूल तू आईगी यह दिखते हैं जैसे य की रखते हैं तो एक्स दूगना हो जात जाएगी यहां से इस तरह से लाइन जाएगी अगर ऐसा के सो कि अगर लाइन से जा रही हो तो उसके समें देखते हैं अब इस यह और इस जा रही है तो उस निकालने के लिए करने के लिए क्या करते हैं जो कि अग्या पॉंट और इकसेश कुछentes यह रही है यहां पे ले लिए हैं यहां पर भी ले सकती हो यहां पर इसांट फ़े लो यह इस स्पॉन्ट पर हम देखते हैं यह कंडिशन को सैस्पाइं करता है है यह इस साटिसपार इस पोडिए सकानि क see that it satisfies the given condition or not हमने ये देखना है तो हम देखने माइनस बन less than equal to 0 condition satisfy कर रहा है क्योंकि by ब्राबर 0 है तो ये condition को satisfy कर रहा है अब यहाँ पर if it satisfies the condition then feasible reason is the reason which is the side and point अगर ये condition को satisfy कर रहा है तो feasible reason होगा वो reason होगा जो कि point की side में होगा मतलब की reason होगा ये reason होगा और अगर second condition if it is not satisfy the condition then feasible reason is outside of the point अगर इस condition को satisfy नहीं करता जैसे अगर हम point यहाँ पर लेते हैं यहाँ पर क्या होता वारबास point 10 ले लेते हैं जैसे यहाँ पर तो इस condition में हम देखते हैं एक रहा 1 less than equal to 0 condition को satisfy नहीं करता तो जो reason होगा वो point की दूसरी तरफ होगा हमने यह point लेके चले तो इदर आ जाएगा reason तो यह reason हो जाएगा इस तरह second case है if land does not pass from origin जो कि हमारी problem थी main problem थी उसमें यह condition बन रही है if land does not from origin अगर जो land है वो origins नहीं जा रही है then take origin 00 and put in the condition हमें 00 origin जो है उसको लेना है और conditions पर apply कर देना है condition क्या थे हमारे पास condition tarot ही हमारे पास, minus x plus by less than equal to zero यहां पर हमनेट ech 0 satisfy कर रहा है, तो 0 & 0 है satisfy हो रही है, अपर हमने पास पहली condition satisfy है यहाँ पर 00 करें, 0 is less than equal to satisfy यह दोनों condition, फिर दियान रगें, दोनों condition satisfy हो रही है हमारे पास, तो उस condition हमारे पास क्या करते हैं, फिर दिया फॉरिजन, कि तरफ हो ले लिया यह कंडिसर रोगा मैं, जो होगा, ओर राइजन की तरफ हो गया, यह रिजन जो होगा, और रिजन की तरफ होगा, और साथ में हमारे पास दो condition और है X and Y greater than or equal to 0 तो X and Y greater than or equal to 0 मतलब ये 0, ये greater than or equal to 0 ये 0, ये 0 तो हमारे पास ऐसा reason जिसमें सारे point होगे ये satisfy कर रहे हैंगे, वो कौनसा reason है, ये reason ये जो बना है तो कि इस reason में इस condition को satisfy कर रहे है इस reason के point यह होगा हमारे पास इसका फैजीबल रीजन है इस ग्राफ को हमने यहाँ पर रोग कर लिया यह ग्राफ हमने ड्रोग कर लिया यहाँ तो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि हमें पॉंटों के निख्डे सांग भी निकाल लिया है हम ने बता चुक है कि y equal to 4 by 3 और x equal to 1 by 3 कैसे आया है now z at x by z at x by हमार पास problem में क्या दिया हुआ था वो दिया हुआ था 2x plus 3 by यह हमार पास problem में दिया हुआ है z तो z at x पराबर हमें लिखे 2x plus 3 by अपर इस हम निए यह आगे हम प्रोपर्टी पढ़ेंगे जिस में दिया हूआ जो फेजिबल रीजन होगा वह हमेसा जो करूगा जो ये बावंडरी लाइन होगी उन ही पे से होगा यह पॉंटे ओंगे वहीं पर होगा तो हम अन पॉंटी पे हैं इस पॉंट के लिए CRAPP 011 जो इसके भलवायत्री फुरवायत्री सभी पॉंटों पर देखते हैं, 0,0 पर देखते हैं, 0 आ जाता है, 0,1 पर देखते हैं, 3 आ जाता है, 1 पर देखते हैं, 4 पर 3 पर देखते हैं, तो 2 into 1 upon 3, plus 3 into 4 upon 3, equal to 14 upon 3, अब फेक्स यहां पर हमें Z maximum निकालना है, तो Z maximum क्या है, 14 upon 3, तो Z max बराबर 14 upon 3, and optimal point, optimal solution जो रहा है, वो रहा है, मेरे पास X बराबर, X बराबर, sorry, X बराबर बन अपन 3, and Y बराबर 4 upon 3, यह जो solution रहा हैं, यह हमारे पास है, इसका जो optimal solution आ चुका है, और अगर इसमें minimum पूछता है, तो minimum क्या है, अपने पास 00, तो यह condition में 00 आ जाता है, और optimal solution हो जाता है, 00, Hello friends, आपका हमारी चैनल में स्वागत है, हमने जो प्राणी वीडियों पढ़ा था, वो पढ़ा था, हमने linear program problem कि से कहते हैं, और linear program problem की standard form क्या होती है, हम यह पढ़ चुके थे, अब हम पढ़ने वाले हैं, convex set, convex set क्या होता है, a set s, subset of rn, is set to be convex, if and only if, for all x1, x2 belongs to s, alpha x1 plus beta x2 belongs to s, यानि कोई set होगा, हमारे पास s, उसमें कोई भी हम दो पॉंट ले लेंगे, x1 and x2, कोई भी यानि कि हमें कि किसी भी अपने arbitrary x1, x2 ले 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 हमें, तो उसके लिए सभी x1, x2 के लिए, alpha x1 plus beta x2 belongs to s करना चाहिए, जहां पर alpha plus beta equal to 1, and alpha and beta दोनों ही, दोनों ही, alpha and beta 0 से बढ़े हैं, यानि कि जो alpha और beta की जो range है, वो 0 and 1 के बीच में हैं, दोनों की, अब graphical हम इसको सो करते हैं, graphically कैसे कैसे सकते है, a set, s is called convex, if and only if the line segment between any point, मतलब कोई भी हमारे पास graph होगा, इस तरह से हमारे पास कोई graph ले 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 लेते हैं, इस तरह से कोई भी graph होगा, यह, यह graph है हमारे पास, इस तरह यह graph है, यह यह जो भी हो सकता है, triangle भी हो सकता है, यह भी हो सकता है, कोई भी हमारे पास graph बनाए है, अब यह जो convex होगा, अगर इस point से, आगए पढ़ते हैं, a land segment between any point, कोई ट्वॉइंट कुए ट्व पॉउँट सेगमेंट अब हो यहां से और यहां से कऊए बी पॉंट ले ज़लें पर यह हमार बास इस यह समय बहुत है इस उसी एस मेth में आएगी अगर दैसे हम यहां पर य्हीरीजन लेंट यह हमने रीयसर ले लिए फेर्श से अब इस जाल थे हैं कि है के अज़िए है था कॉणर फेर्श है यहांसर हम यहां से हमेला पाझ्यान प्रफॉइंग तो मतल यह है Channelets, हमारे पर कोई point मिल गए है तो we convex हो गई है, हमें यहां पर iis point मिल रहे है जो कि land को, यह point इस point से, इस point को मिला हम यहां-पर अब यह point को हम दे गाँ है, इसoneyme, Pånd में यहां-पर x1 दे देदें, यहां x2 दे दे दें इन दोनों पॉंटों को अगर हम मलाते हैं तो यहां से यह जो पॉंट है यह यह पॉंट जो जो की हमारे पास जो reason s था उससे बाहर चले गए तो यह जो reason होगा हमारे पास यह convex reason नहीं होगा friends नाव सम इंपोर्टेंट थेओरम जो को इंपोर्टेंट थेओरम है वह है पहले f s1 and s2 are two convex set then intersection of two convex set is also convex set याने f s1, yani s1 को इंपोर्टेंट को ही convex set है याने s2 convex set है दो दोनों को intersections हो होगा s1 intersection of s2 वो भी convex set होगा यह सो करना है friends इसके प्रूब करने के लिए given that S1 and S2 are convex then we want to show S1 intersection S2 is also convex so we take two points from S1 intersection S2 जो हमें show करना है उसमें से हमने दो points ले लिए वो X1 and S2 ले लिए इसमें से कोई भी दो points हमने arbitrary ले लिए then we want to show lambda X1 plus 1 minus lambda X2 belongs to S1 intersection S2 जहां 0 less than lambda less than 1 फिरस यह हमने यहां से लिए रहे से हम पहले पढ़े थे हमने पढ़ा था alpha 1 plus beta equal to 1 तो इससे alpha 1 बराबर क्या हो जाएगा 1 minus beta तो अगर यहां पर हम gamma ले तो 1 minus gamma हम कर सकते हैं इसको तो इस तरह से यह हो जाएगा हमारे पास lambda X1 plus 1 minus lambda X2 belongs to S1 intersection S2 हमें यह सो करना है अगर हम यह सो कर पाते हैं तो हमारे पास जो intersection S2 होगा वो convex होगा अपरें यह सो करने के लिए हमने लिए जो पॉंट है X1 and X2 belongs to S1 intersection S2 से लिए हैं तो हमारे पास जो intersections से हैं तो इसका मतलब X1 and X2 belongs to S1 भी करेंगे और X1 and X2 belongs to S2 भी करेंगे चूंकि S1 and S2 बोथ are convex then lambda X1 plus 1 minus lambda X2 belongs to S1 करेंगा क्योंकि S1 है वो convex है और X1 and X2 belongs to S1 के हैं तो lambda X1 plus 1 minus lambda X2 belongs to S1 and इसी तरह जो X1 and X2 जो पॉंट है वो S2 के भी हैं तो lambda X1 plus 1 minus lambda X2 belongs to S2 अब चूंकि यह lambda X1 plus 1 minus lambda X2 S1 में भी विलोंग कर रहा है और lambda X1 plus 1 minus lambda X2 S2 में भी विलोंग कर रहा है तो lambda X1 plus 1 minus lambda X2 belongs to S1 intersection S2 so हम करे सकते हैं S1 intersection S2 is also convex now friends हमारे पास अगले जो थोरा में वो है if S1 and S2 are to convex then S1 union S2 need not be convex इसके लिए हमने friends इसको प्रूव करने के लिए कि convex नहीं होगा उसके लिए हमें एक example सो कर रहे है let S1 बढ़ाबर X0 X belongs to Rn friends S1 क्या है हमारे पास S1 है वो हमारे पास X0 X belongs to Rn यानि कि जो हमारे पास 2D में हम देखें तो यह हो जाएगा X0 X की value है लेकिन Y की value 0 है तो यह X axis हो गया X axis हो गया और S2 है वो हमारे पास जो S2 है वो हमारे पास 0Y यानि कि Y axis Y belongs to Rn यह हो गया हमारे पास Y axis अफरेंस यहां पर हम देखते हैं पहले हम S1 को S1 को convex prove करते हैं तो S1 को convex prove करने के लिए हम simply देख लेते हैं यहां से यह S1 है पूरा अपना यहां पर कोई भी दो पूंट ले ले ला है तो उनको मिलाने वाले पूंट इसी लाइन पर आएगा सीधर लाइन इस लाइन पर एक सब्सक्राइब ले सकते हैं तो S1 ए S2 हैं वह हमार पास दोनों convex हैं अब हम ले लेते हैं इनका कोई एक पूंट ले लेते हैं हमें इनका union लेना है तो S1 union S2 में से एक पूंट हमने यहां ले लिया तो वह हमार पास 1 0 ले लिया हमने देसे यहां से ले लिया तो नहीं र 이제 लो उन ए बया हैं हमने लाए है लेकिन इस पॉइंट को मिलने बन बाइटू बन बाइटू जो मिडल पॉंट होगा यह ना तो हमारे पास S1 मा रहा है ना ही S2 मा रहा है तो हम कह सकते हैं जो लेम जो की S1 unit S2 है वो हमारे पास Convex नहीं होगा अफर हमारे पास एक अलिटोर हमें if S is a Convex in Rn then so that alpha so that alpha belongs to R is also a Convex in Rn यानि हमारे पास दिया हुए S जो है वो Convex है और कोई alpha एक number है जो की R से है तबहुत करना है alpha S यानि alpha का multiply S secondary पर जो हमारे पास आएगा वो भी alpha S Convex होगा अब उसको प्रूब करते हैं given that S is Convex in S हमारे पास यह दिया हुए Convex है let X1 X2 belongs to S क्योंकि Convex है तो lambda X1 plus 1 minus lambda X2 हमेशा S में ही S में ही रहेंगे जहाँ पर lambda 0 से और 1 के बीच में है अब हमने let X पराबर lambda X1 plus 1 minus lambda X2 यहां प्रेंट से X क्या प्रूट कर रहा है वे एक्स जोट दा X2 है तो इन पॉंटों को मिलाने वाला है इस लैंड के सभी पॉंटों पर लेमडा की अलग अलग वेल्यू रखने पर हमारे पास लेमडा की कुछ भी वेल्यू रखेंगे हम जैसे लेमडा की बन भाइट रखते तो मेडिल पॉंट आ जाएगा बन भाइट रखते खुछ को दाए यह लेमडा की हर एक लिए कि यह फूरे लाइन सेग्मेंटे और हमने लेह ले लिया लनjang सेग्मेंटuitoा स्थ्यू अब यहां पर हमने यह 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 पर नहीं सत्ली है तो लेब्डा मुणव सब्सक्राइब आप धो लेम्डा आथ सब्सक्राइब करेंगे म picked ऐब्डा आथ प्लोंग्स नेब्द häufig गगे अभी यह बिलोंगु मुग करेंगे, सो भी जो होगा, यह भी बिलोंग नोटो अप्र हमें इस स्ट करेंगा और वे यह रोगा है, यही स्ट हो गाना के एक्जाम्παल ले रहे हैं, सो धेट चैसर को श्ट है और यह उसमें अभियाव है बिलोंग्स टो आरे हैं सद्धेट के एकस स्कुराइब प्लस बाइस को लेश देन उकल टो फोर हमें इसको कॉन्वेक्स हो करना है इसको कॉन्वेक्स अगरेशन क्या रखते हैं कि ले एकस बाइब बलो तु एस एंड एकस बाइब एकसव उनाएकऽ के लिए एकस डाइब मिलते दाएंग้े cep तो lambda xy plus 1 minus lambda xy x2 y2 sorry x1 y1 1 minus lambda x2 y2 यह हमें belongs to x so करना है तो इसके लिए यह so करना काफिय होगा x and y जो होगा वो lambda की हर एक value के लिए s में belong करेगा यह so करना है friends तो कि x1 y1 and x2 y2 belong to x so x1 square plus y1 square less than or equal to 4 x2 square plus y2 square less than equal to 4 इसको हम start दे देते हैं इसको हम double start दे देते हैं यह हमार पास दो equation आगे जिनके हमें आगे use करना है now x और y क्या है हमार पास xy बराबर इसको characterisation product कर लेते हैं अंदर तो lambda x1 lambda x1 और यह लेम्डा y1 यह हो जाएगा यहाँ पर multiply करते हैं 1-lambda 1-lambda x2 1-lambda y2 यह हो गया तो इसका हम सम करते हैं तो यह होगा lambda x1 plus 1-lambda x2 lambda y1 plus 1-lambda y2 यहाँ जो x होगा वो इस form में होगा lambda x1 plus 1-lambda x2 और y जो होगा वो होगा lambda y1 plus 1-lambda y2 इस form में होगा so for xy belongs to x it is supposed to show that हमने xy belongs to x show करने के लिए क्या show करना होगा x square plus y square is less than equal to 4 यानि कि lambda x1 plus 1 minus lambda x2 का all square plus lambda y1 plus 1 minus lambda y2 का all square is less than equal to 4 तो हमने RHS ले लिया इसका अब यह show करने के लिए हमने RHS ले लिया तो यह होगा lambda x1 plus 1 minus lambda x2 का all square plus lambda y1 plus 1 minus lambda y2 का all square अब हमने इस square को खोल दिया तो यह हो गया मार पास lambda square x1 square plus 1 minus lambda square x2 square plus 2 lambda 1 minus lambda x1 x2 इस तरह इसको खोला तो यह हो गया lambda square y1 square plus 1 minus lambda square y2 square 2 lambda 1 minus lambda y1 y2 यह हो गया friends अब हमने यहां से x1 square और y1 square वाले में से lambda x4 common ले लिए तो यह हो गया x1 square plus y1 square इस तरह हमने 1 minus lambda square यहां से और यहां से common ले लिए यहां दोनों से तो यह हो गया 1 minus lambda square x2 square plus y2 square plus यहां इन दोनों में से 2 lambda 1 minus lambda common ले लिए तो यह हो गया x1 dot x2 plus y1 dot y2 यह हो गया friends हमारे पास हमारे पास x1 plus x2 x1 square plus y1 square वो क्या है 4 से छोटा है यह दे हो गया x1 square plus y1 square less than equal to 4 तो इसका यूज करके हमने यह बड़ा number ले रहे हैं यहां पर इस number के जगे हम बड़ा number यूज कर रहे हैं तो less than equal to sign जाये क्योंकि यहां पर हमने बड़ी संक्या रख रहे हैं इस से बड़ी संक्या यहां पूट कर रहे है तो 4 lambda square इस तरह x2 square plus y2 square is less than equal to 4 तो यहां पर भी हमने 4 into 1 minus lambda square यह हो गया यहां पर हमने इसके value for put कर दी जो बचा हमार पास 2 lambda 1 minus lambda x1 x2 plus y1 y2 now x1 dot x2 plus y1 dot y2 is less than equal to 4 4 friends यह 4 है यहां r square r होता तो r से कम होता यह x1 dot x2 plus y1 dot y2 is less than equal to 4 by langer as inequality यह फ्रें लेंगर as inequality को हम प्रूब भी कर सकते हैं यहां इसको हम show करेंगे अभी कि x1 dot x2 plus y1 dot y2 is less than equal to 4 कैसे आजा है अफ्रें 2 show that x1 dot x2 plus y1 dot y2 less than equal to 4 अब हम यह show कर रहे हैं तो x1 minus x2 का hollow square plus y1 minus y2 का hollow square greater than equal to 0 क्योंकि दोनों ही square हैं तो या तो 0 होंगे या 0 से बढ़े होंगे 0 छोटा नहीं हो सकता क्योंकि यह negative हो x1 minus x2 या positive हो कोई effect नहीं पढ़ेगा क्योंकि जो square है उसको हमें सा positive बना देगा तो यह हमें greater than equal to 0 होंगे तो इसका हमें square खुल दे तो यह होगा x1 square plus x2 square और इसका इसको रखुल दो x1 square plus x2 square minus 2x1 x2 यह लिख दिया हमने इसका इसको रखुल दो y1 square plus y2 square minus 2y1 y2 greater than equal to 0 x1 square plus x1 square plus y1 square यह x1 square plus y1 square यह x1 square y1 square plus x2 square y2 square यह आ गया हमारे पास तो फ्रेंस यहां से 2 common ले लिए हमने यह होए x1 x2 plus y1 y2 अब फ्रेंस यहां पर x1 square plus y1 square क्या था हमारे पास है वह हमारे पास पहले भी 4 था यहां से x1 square plus y1 square less than equal to 4 and x2 square plus y2 square less than equal to 4 तो इसी condition का में यूज करके हमने यहां पर दोनों जगे यहां पर 4 पूट कर दिया यहां 4 पूट कर दिया तो यह होगया y1 plus y2 2 y1 plus y2 plus x1 x2 less than equal to 8 यह हमारे पास conditions थी तो हमारे पास 2 का हमने डवाइट करते हैं यह होगया y1 y2 plus x1 x2 less than equal to 4 और x1 x2 plus y1 y2 less than equal to 4 जो कि हमने लेंगराज इन इकुल टी बताए थी यह हमने फ्रेस लेंगराज इन इकुल टी को हमने प्रूव कर दिया यहां पर तो यह जो condition है यह भी 4 से चोटी है तो यहां पर हमने 4 put कर लिया तो यहां पर 4 put कर लिया पर 2 lambda 1 minus lambda हो गया अब 4 हमने पूरी में से common ले लिया तो 4 यह common हो गया lambda is 4 plus 1 minus lambda का all square plus 2 lambda 1 minus lambda फ्रेस जे क्या है हमारे पास यह हमारे पास lambda plus 1 minus lambda का all square है यह तो यह इस को खोला तो lambda plus 1 minus lambda यहांगी lambda से lambda कर जाए 1 रहे और 1 का square 1 रहे तो less than equal to 4 यह पर हमने यहां पर सो कर चुके है हम हमने यहां पर यह सो कर दिया कि यह जो quality 4 से चोटी है तो यह हमने सो करना था तो हम कह सकते है कि जो s है वो हमारे पास convex है सो s is convex हाँ प्रेट्स अब हमारे पढ़ना है CLC of 2 points let x1 and x2 कोई 2 points है तो हमारे पास CLC होगा वह होगा x equal to lambda x1 plus 1 minus lambda x2 CLC क्या होता है convex linear combination तो यह होता है हमारे पास CLC of 2 points x1 plus x2 के लिए हमारे पास lambda x1 plus 1 minus lambda x2 जहां 0 less than lambda less than equal to 1 यह हमारे पास जो होगा यह LAN segment होगा हमारे पास जोइनिंग x1 और x2 को जो जोइन कर रहे होगा यह हमारे पास CLC of 2 points होगा now of CLC of M points x वराबर कोई भी हमारे पास points होगा CLC का convex linear combination को कोई points होगा वो इस तरह से होगा x equal to x1 alpha 1 plus x2 alpha 2 plus dot dot x and alpha n जहां पर where alpha 1 plus alpha 2 plus dot dot alpha m equal to 1 alpha i greater than equal to 0 i value 1 to m this gives all optimal all the points inside and on the end dimensional graph कोई भी graph होगा उसके जो अंदर के point होगे और जो graph के boundary भी point होगे उन सारे point को यह हमारे पास देदेगा यह कि lambda 1 alpha 1 alpha 2 जो अलग-अलग value होगे उसके लिए देदेगा अब हम तोरह में पढ़ते हैं फ्रेंट यह तोरह में आज सेट s is convex if and only every convex linear combination points of s in s यह हमें सो करना है अब प्रूफ करते हैं फ्रेंट let every clc point of s in s clc point जो है उसके x1 x2 जो भी point होंगे यहां पर x जो point होंगे वो सभी हमारे पास s में है this then this result is true for n equal to 2 then s is also convex क्योंकि हमारे पास यह condition है यह condition हमारे पास convexity condition है अगर यह यह हमारे पास convex point जो होंगे वह हमारे पास s में है तो वह हमारे पास convex हो गई अब only part आता है friends only first we will show this result by mathematics induction इस result में क्या करना है हमेरे पास कोई clc point होंगे उसको में convex proof करना है तो इसके लिए हमें we will show this result by mathematics induction का method लेंगे for k बराबर 2 k बराबर 2 के लिए क्या होजागा x बराबर x1 alpha 1 plus x2 alpha 2 यह friends उसी में होंगे जहां पर alpha 1 plus alpha 2 equal to 1 होगा यह हमारे पास इसलिए होंगे क्योंकि है वो हमारे पास convex है यह हमारे पास imply करेगा कि s convex है क्योंकि यह convex की definition होते है now let us assume that the result true for x बराबर k अब हमने यह assume कर लिया है कि जो result है कि n बराबर k के लिए हमारे पास यह condition true है तो इस condition में हमने मान लिया alpha 1 x1 plus alpha 2 x2 plus dot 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 alpha k xk belongs to s where alpha 1 plus alpha 2 dot dot alpha k equal to 1 यह हमने मान लिया friends now we want to show that this result is also hold for n बराबर k प्लस 1 हमने n बराबर k के लिए result को हमने true मान लिया है तो हमने n बराबर k प्लस 1 के लिए इस result को true show करना है आई if we want to show इसका मतलब है हम show करना चाहते है वह है एक्स बराबर alpha 1 x1 plus alpha 2 x2 dot dot alpha k xk plus alpha k plus 1 xk plus 1 where alpha 1 plus alpha 2 plus dot dot alpha k plus alpha k plus 1 equal to 1 यह है यह है अगर हम जो alpha k plus 1 जोड़ते हैं वह तो हमने assumption कहता कि बाकि जो alpha k है वह one है तो उसका assumption से हमारे पास यह true हो जाएगा और अगर alpha k plus 1 equal to 1 जोड़ते हैं यह alpha k plus 1 की value 1 रखते हैं then we can take जोड़ते हैं सभी हमें alpha 1 equal to alpha 2 dot dot alpha k हमारे 0 ले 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 हैं तो हमारे पास alpha k x से बच जाएगा जो कि x में बिलों करेगा then result is true क्योंकि हमने इसके alpha 1 plus alpha 2 dot dot alpha k plus 1 equal to 1 हो गया हमारे पास now let us assume that 0 less than alpha k plus 1 less than 1 हमने assume कर लिया क्योंकि ना तो हमने 0 मान रहे हैं उसे ना ही 1 मान रहे हैं इनके बीच में हमने कोई alpha k plus 1 को assume कर लिया है तो हमने इसके 1 बीच में क्या है तो 1 minus alpha k plus 1 भी 0 नहीं होगा क्योंकि यह 0 से छोटा है so x वराबर हमने 1 minus alpha k plus 1 का multiply कर दिया यहां पे और alpha 1 x1 upon 1 minus alpha k plus 1 का यह पर हम LCM लेंगे तो यह LCM आएगा LCM लेंगे cut जाएगा यह 1 minus alpha k plus 1 dot dot 1 minus alpha k plus 1 और alpha n तक alpha n x n और जो अगली टर्म थी alpha k plus 1 x k plus 1 इसको हमने लिव कर दिया अपरेसे हमने यहां पे alpha i upon 1 minus alpha k plus 1 इस टर्म को हमने beta i मान लिया इस टर्म को beta i मान लिया तो हम यह कह सकते हैं इस टर्म को सभी alpha i alpha 1 upon alpha k plus 1 1 है इसे हमने चलते हुए alpha k 1 minus beta k plus 1 और यहां पे x1 और xk तो यह हो गया beta 1 x1 plus beta 2 x2 dot dot beta k x2 belongs to s यहां पे हमने यह कर लिया नाव यह हमने 1 minus alpha k plus 1 का multiply किया और यहां पे अलग से हमने constant दिखा दिया है तो हो गया x1 minus alpha k plus 1 और इसको हमने एक अलग से y दे दिया इस पूरी ठर्म को हमने एक y अलग से point दे दिया y तो यह हो गया y plus alpha k plus 1 x k plus 1 यह हो गया अपर अगर हम इन दोनों को जोड़ना तो sum हो जाए 1 which is the CLC of two points यह दो points का linear convex linear combination हो गया है so since तो हम कैसे लिए जो कि हमने x और k plus 1 के लिए हमें CLC prove कर दिया so s is convex यह हमें prove करना था अपर अगला अगली definition आती है वह हमारे पास extremum point अपर एक्स्ट्रिम पॉंट क्या होता है आप पॉंट x is set to be extremum point यह vertex जो होता है of a feasible set s of a LPP if any two distinct points x can be expressed as x पराबर alpha x1 plus 1 minus lambda 1 minus alpha x2 यहने कि इस condition जो satisfy कर रहा होगा वह point होगा वह हमारे पास extremum point होगा Hello friends आपका हमारे तर्म में स्वागत है आज जो हम स्टार्ट करने वाले है वह linear program problem friends सबसे पहले हम देखते है linear program problem होती क्या है linear program problem कहते है n problem p कोई हमारे पास problem दी होगी problem p if the objective function f and g g हमारे पास constraint है for all g are linear then the problem p is called linear programming problem और अगर यह हमारे पास f and g linear नहीं है तो इस condition में हम कहेंगे वह problem होगी वह non-linear program problem होगी अब friends यहां पे हमारे पास दो बड़ा है objective function एंड हमने जो g को ओला वो constant यह क्या होते है अब यह देखते है फ्रेंस objective function क्या होता object function the function which have maximize or minimize bulk optimize состояниe किया जता है is called objective function money we hang on function व्र्याओंस इसको हमें minimum और मेक्सिमुम पूछा होगा वह फक्रस्cision होगा हमारे पास वह उम्रेपास function करगा jsो और सब्सक्राइब कोई LPP है मैक्सिमम और मिनिमम दिया होगा मारे पास CTX यह तो हमारे पास होगा objective function और साथ में हमारे पास कुछ condition दिए होंगी जी जे एक्स less than equal to 0 जी जे एक्स greater than equal to 0 जी जे एक्स equal to 0 कुछ इस तरह कि हमारे पास condition दिए होंगी जो वो condition वो condition होंगी वो हमारे पास construct the registration on the variable जो variable जो हमारे पास condition दिए होंगी g i i बलाव 1 to m is called constant अब फिर हमारे पास आता है feasible region feasible region क्या होता है कोई एक set होता है जिसमें x ऐसे point कह सकते हैं या ऐसे set में ऐसे point होंगे जो कि हमारे पास rn से होंगे और g j x less than equal to 0 यानि g j x j में जो हमारे पास condition दिए होंगी यह फिर हमने एक उसके लिए ले लिया कि g j x j थी वह सारी condition less than equal to 0 थी अगर greater than equal to 0 वाले होंगी तो g j x j greater than equal to 0 जो वह condition होंगी उसको satisfy कर रहा होगा इसका मतलब जो भी हमारे पास g j x j less than equal to 0 अगर हमारे पास constraint g j x greater than equal to 0 हो तो वह वाले condition होगी उन condition को satisfy करेंगे points वह point होंगे वह हमारे पास feasible region के लाएंगे then s is called the feasible region if x not belongs to s if x belongs to if x belongs to s and not equal to 0 which optimize maximize maximize and minimize our objective function is called optimal point और optimal solution friends यानि कोई हमारे पास point होगा जो कि s का point होगा और उस function पे उस point पे हमारे जो function की value होगी f x की value जो objective function है इसकी value मैक्सिमम होगी या minimum होगी वह point हमारे पास के लाएगा optimal point और जो हमारे पास value आएगी वह होगी optimal value यह optimal solution होगा optimal solution अब the problem P is called classified into two parts जो problem P होगी उसको दो बार्टम डिवाइड कर सकते हैं फर्स्ट होगा linear programming problem LPP और second होगा non-linear programming problem अब linear programming problem की definition पहले ही पढ़ चुके in problem P if the objective function f and g for all g are linear then the problem P is called linear programming problem otherwise non-linear programming problem फिर्स अब आता हमारे पास standard form of LPP कोई हमारे पास linear programming problem होगी उसकी standard form क्या होगी optimization function may be maximize or minimize जो objective function optimization function होगा हमारे पास या objective function कहीं से वो या तो maximum में दिया होगा minimum में दिया होगा और RHS of all constant greater than equal to zero यहाई फिर्स हमारे पास इस तरह कोई condition होगी अब यह लिए हमें यह x पराव बी तो जो बी में जो भी constant होगे बी में जो भी constant होगे वो greater than equal to zero होगे तो उस condition में हमारे पास यह condition satisfy हो जाएगी और अगर all variable must be non-negative all variable यानि कि जो x1 x2 जो भी variable होगे हमारे पास वो greater than equal to zero होने चाहिए all constant are an equation जो हमारे पास equalities होंगी उसको हमें equation में change करना है उसके बास जो form आएगे मारे पास वो आएगे हमारे पास इसको मैं find standard form निकाल लिए इसकी तो इसको solve करते हैं तो हमारे पास पहली condition क्या थी हमारे पास condition थी पहली जो हमारे पास objective optimization function may be maximize or minimize जो optimization function है फ्रेंट्स वो भी maximum होना चाहिए या minimize होना चाहिए तो यह हमारे पास objective function है वो maximum है पने पास z equal to 2x1 plus x2 और अगली condition पर हमारे पास rhs of all constant ग्रेटर देखते हैं तो यहां पर यह देखते है minus 4 यह negative है तो इसको positive बनाना होगा तो पहले यह तो positive ही है तो यह होगा x1 plus x2 less than equal to 1 and 2 इसमें minus multiply करके इसको plus बना लेते हैं तो जाएगा minus 2x1 minus x2 less than equal to minus multiply कर रहे हैं 4 यह होगा है फ्रेट हमारे पास अब अगली जो condition है हमारे पास all variable must be non negative अब हमारे पास यहां क्या दिया हुआ है x2 less than equal to 0 यानि कि हमारे पास non negative नहीं है यह negative आ रहा है तो x2 को हमें negative बनाने के लिए x2 dash हमारे पास define कर देते हैं let x2 dash equal to minus x2 यह है तो हमारे पास यहां पर यहां पर भी x2 है वहां पर x2 dash minus x2 dash से replace कर देना है तो यह करेंगे maximum z equal to 2x1 minus x2 dash subject to constant है वह हो जाएंगे 2x1 sorry x1 यह x2 minus x2 dash से हो जाएगा तो minus x2 dash less than equal to 1 और 2x1 plus x2 तो 2x1 और यह x2 plus x2 जाएगा यह minus x2 dash less than equal to 4 यह हो गया तो और हो गया हमारे पास x1 greater than equal to 0 x2 greater than equal to 0 और फिर्स यह हमारे पास third condition हमने satisfy करा लिए इसके लिए अब fourth condition है वह हमारे पास all consistent are in equation अब हमें जो consistent है इनको equation में change करना होगा तो equation में change करने के लिए क्या करेंगे हमें यहाँ पर select variable जोडने होंगे अगर फिर्स यहाँ पर greater than equal to design होता है तो surplus variable जोड़ देते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास maximum z equal to 2x1 minus x2 dash select variable यहाँ पर s1 जोड़ेंगे यहाँ पर s2 जोड़ेंगे select variable जोड़ेंगे वह s1 and s2 है तो उसके corresponding optimization function होगा वह होगा 0s1 plus 0s2 फिर्स select variable इस तरे जोड़ते हैं कि उस objective function हो उसके value पे कोई भी effect ना पड़े तो इसके लिए हमें 0 से multiply कर देते हैं उसको subject to condition हो जाएगे मारे पास x1 minus x2 dash plus s1 equal to 1 and x2 x1 minus x2 dash plus s2 equal to 4 and जो भी select variable है वह भी greater than equal to 0 होंगे तो यह होगा है हमारे पास x1 greater than equal to 0 x2 dash greater than equal to 0 s1 and s2 greater than equal to 0 यह होगा है फ्रेंट्स यह हमारे पास standard form आचुकी है इसकी हेलो फ्रेंट्स आपका हमारे चनल में स्वागत है आज जो हम पंड़े बाले हैं वह अपने पास algebra of divided difference हम पहले पढ़ चुके हैं कि divided difference क्या होता है अब उसके हम कुछ function का divided difference है वह होगा हमारे पास constant divided difference of fx where c is any constant second prove करेंगे हमे the divided difference of the algebraic sum of any two function कोई भी दो function होंगे उनका हम जो sum होगा उसका divided difference लेंगे है इस दा algebraic sum of the individual divided difference है यानि कि जो अलग-अलग से जो divided difference होगा उनका उनका जो sum होगा इसका यह हो गया और थर्द जो हम प्रूव करेंगे वह है the divided difference of the linear sum the divided difference of the linear sum of two function is a linear sum of divided difference यानि कि हमें इस तरह के function है वह हमें इससे प्रूव करना है कि वह c1 divided difference of fx plus c2 divided difference of gx यह प्रूव करना है इनको प्रूव करते हैं तो सबसे पहले हम पहला प्रूव करते हैं प्रूव first क्या है हमारे पास यह हमारे पास तो यह रहा हमारे पास del f del c dot fx equal to c del divided difference यहां पर del fx यह हमारे पास तो अब इसको solve करना है हमें तो by lhs हमें lhs क्या है del dot c fx यहां पर हमने c dot fx को हमें क्या मान लिया है इसको हमें इसको मान लेते हैं let fx वराबर c fx यह मान लिया अब फ्रेंट्स यहां पर हमने x की कोई दो लेंगे हमें हमें आपड़ यहां पर लेक्स वराबर a and x वराबर b यह दो वैलियू हमारे पास वहां पर हमें divided difference करना है तो यह होगा हमारे पास divided difference of fx वराबर f a minus f b upon b minus a अब यहां पर f a क्या होगा फ्रेंट्स यहां पर यहां पर f x पर आबर क्या है c small f x तो यह हो जाएगा मारे पास c और यह हो जाएगा f x minus c dot f x upon b minus a अब फ्रेंट्स यहां पर अब फ्रेंट्स हमारे पास अब जब फ्रेंट्स यहां गया तो इसको हम equation number one देते हैं अब हम RHS solve करते हैं RHS के हमारे पास c dot del f x यहां डेल f x क्या होता हमारे पास friend del f x जो होगा वह हमारे पास यहां पर sorry friends f यह यहां पर हमने यहां पर f a b है f a है तो f b f a यह होगा f b minus f upon b minus a यह होगा है friends और यह question number two और यह question number first and two दोनों equal है so question number first क्या है हमारे पास है divided difference of capital f x capital f x क्या है divided c f x तो इसको कर सकता है कि divided difference c f x equal to c divided difference of f x hence proved अफरे हम second theorem prove करते है second क्याता है मारे पास second है that divided difference of the algebraic sum of any two function is the algebraic sum of their individual divided difference of f x plus g x equal to divided difference f x plus divided difference g x यह prove करना है तो solve solve करते हैं सो तो by LHS हमने LHS ले लिया डेल divided difference f x plus g x यह लेट अब हमने यहां पर माल लिया f x plus g x equal to capital f x जो पहले माले था उसी तरह हमने यह और यह यह equal not b reference क्योंकि अगर यह equal b हो जाएगा तो divided difference नहीं होगा हमारे पास तो यह हो जाएगा डेल divided difference of f x ब्राबर capital f a capital f a minus sorry capital f b minus capital f a upon b minus a अब फिर्णस यह f x ब्राबर यह है तो मारे पास हम यह से लिख सकते हैं f b ब्राबर इस question से question number first दे देए इस question से यह लिख सकते हैं उसको f a minus sorry f a plus g a यह लिख सकते हैं f b ब्राबर लिख रहे हैं f b ब्राबर तो f v minus g b यह लिख सकते हैं and f a ब्राबर लिख सकते हैं इसको f a plus g a अफिर्णस यह दोनों value हमें question में put कर देनी है तो divided difference of capital f x equal to यह हो जाएगा हमारे पास f b की value हो जाएगा तो यह हो जाएगा f b plus g b अब इसकी value रखने हैं हमें हमें रिखनी यह पर minus f a की value रखने हैं तो यह हो जाएगा f a plus g a लेकिन f a plus g a बार minus multiply है तो यह हो जाएगा f a minus g a divided by b minus a equal to इसको फ्रेंस का लिख सकते हैं इसको लिख सकते हम f b minus f a upon b minus a plus g b minus g a upon b minus a यह लिख सकते हैं इसको तो फ्रेंस यह क्या होएगा हमारे पास यह क्या है divided difference of f divided difference of f x है यह friends मारे पास यह फ्रेंस divided difference of f x ने इसको e बोल देंगे e divided difference of f a और यह क्या है मारे पास divided difference of f a small f a plus divided difference of g a तो हमने प्रूब कर रहे हैं देल एफ एойти कि के पिटव डेल एप एक्व्ल टू डेल कडेल भूंज द Bay अब यहां पर यहीं हो गाया तो डेल एफ़ बराबर और क्या हमारे पास एफ बराबर क्या था हमने पास इसके अकोर्डिंग एफ बराबर यह हो जाएगा फ प्लस गेशल कि एफ प्लस जीए एक्वल टू देल F A प्लस डेल G A यहाँ किसी X के लिए लेंगे हम उसको यह तो A के लिए था यह हमारे पास कोई आर्बिटरी था यह X पॉरावर B हमने कुछ मान था यह X से बेल उजी थी हमारे पास यह आरबिटरी थी तो इसको लिख सकते हैं डेल F X PLUS G X EQUAL TO G X यह जो कि हम स्ट्रूफ करना था एफ हमारे पास टर्ड के इस था वो था पंडे पास अदर दिवाइद ड्रेफरेंस ओफ लिनेट सम्ट प्टू फंक्शन इस दर लीजिर सूम इस डाली डिफेंसे यह निकाला है तो वो हमारे पास divided difference का लिएर सम आ गया यह निकाल प्रूब करना है तो इसको प्रूब करने के लिए फिरेंट हम क्या कर सकते हैं थर्ड थर्ड प्रूब कर रहे हैं तो let capital fx वराबर जमर पास function दिया हो इसको मान लेते हैं c1 fx प्रस c2 gx then by definition by definition by definition by definition by definition by definition del b fa हम यहाँ पर del भी लिखने रहे हैं क्यों क्यों लिखने की importance नहीं होती है मारे पास यह होगा यह fx ब्राबर fb minus f upon b minus a हो गया अफ्रेंस fb और fb की value output कर देने हैं तो fb की value क्या जाएगी यहाँ पर अब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर रखेंगे हम तो यहाँ आ जाएगी हमारे पास अब यहाँ से अगर हम c1 common ले लाएं और c1 common ले लिए यहाँ से तो यह हो जाएगा fb minus f a upon b minus a प्लस यहाँ से c2 common ले लाएं दोनों वे से तो यहाँ से c2 common ले लिए तो यह हो गया हो जी बी माइनस जी ए अपोन b minus a जो कि फिर्ट क्या है मारे पास यह divided difference of f a ए डिवाइड difference of f a प्लस c2 divided difference of f b यह किसी arbitrary के लिए हम कह सकते है अगर एक्स कर पूट करते हैं इसको यह हो जाएगा मारे पास जो कि फिर्प करना था वह हो जाएगा अगर यहां पर हमने निकाल लिया था कि f a के लिए हमें निकाल लिया था अब एक ही जगह एक्स रखेंगा तो हमारे पास यह एक यहां पेफ़ यहां पर रेयgebी यहां पर पर प्रूर्व करना था यह आ जाए । हेलो फ्रेंड्स आपका मारे चैनल में स्वागत है अब तो देमारे डिपरेंस के फोर्मूले कैसे केलकुल क्या का लिए जाते हैं और उनके कुछ यूज पढ़े थे उनकी कुछ प्रोपर्टी जमने पढ़े थी आज हम पढ़ रहे हैं तो उस उसे एक्जाम्पल पढ़ेंगे इस व्यूडियो में तो पहला एक्जाम्पल है वाइ मीन ओफ न्यूटर डिफरेंस फोर्मूला फंट वैल्य टेबिल अब टेबिल हमंता कि वोगंगे हूए एक सब्सक्राइब उनके यह थान फीलाँचीय पास अब हम इसको सॉल करते हैं की आशका होता है मारे पास शिकला लेटेंगा है इसको एक्ष उनके मालेट यसद्क ऐस परमालेटा लेटेय오 x3 x4 x5 तो यह मारे पास divided difference formula जो होता था वो होता था मारे पर fx ब्राबर fx0 plus x-x0 divided difference of divided difference of fx0 x-x0 x-x1 divided difference of double divided difference होता था fx0 का इसी उसी formula हमने यह बहर रिपूट कर दे तो fx ब्राबर हो गया f4 x-x4 divided difference of 5 f4 plus x-4 x-5 divided difference का square double divided difference हो जाएगा यह और f4 फिर x-4 x-5 x-6 उसके पास triple divided difference हो जाएगा वो जाएगा f4 इसका और इसी तरह से formula आगा है हमारे पास हम इसके लिए पहले टेबल बनाते हैं क्योंकि टेबल बनारने पर हम इनमें डेवाड़े डिफरेंस f4 की डेवाड़े डिफरेंस का square f4 divided difference का cube f4 इनकाल पाएंगे तो इसके टेबल बनार के लिए यह लिए लिए हमने यहां पर divided difference of fx divided difference of double divided difference of fx ट्रिपल divided difference of fx एंड फूर्थ डिफरेंस ओफ fx यह निकाल ले हैं अफ्रेंस मेरे पास जो एक्स की बेली लिए है 4 5 7 10 11 13 तो उनको यहां फूट कर लेते हैं 4 5 7 10 11 13 यह हो गया अफ्रेंस इस पर जो एक्स की बेली हुए हुए है 48 100 294 900 और यह सारे बेल्यू हम यह पूट कर लेते हैं यह हो जाए हमारे पास fx यहाँ पे ती अपने पास 48 यह थी हंडर्ड यह थी हंडर्ड यह थी अपने पास 294 यह थी नैन हंडर्ड यह 1210 और 2028 यह बेल्यू थे फिस्ट निकालते हैं निकालती हैं सिएली खाहना होगा हन्डेड माइनस ऊर्ट एट तो यह होजाएगा 52 यह होजाएगा यहां से 112 देबाईड़ेड वैं फी फैट गीएट माइनस फॉर टो यहां पे फिटी टो इसितरлаह यहां तो जाएगा मारे पास 202 तो यहां से क्या तो यहां पर हो जाएगा 310 और यहां पर क्या तो यह जाएगा मारे पास 409 सयार सेग्ड ड्यश्युक्त डाइद हम होता है हमें 97-52 97-52 divided by 7-4 यानि कि हमें इस वार दो कांतर लेकर चलना है इसको बीच वाले खोटा देना है नेश्टर में 10-5 कर देंगे यहां पर किया 97-52 97-52 divided by 7-4 equal to यह हो जाएगा 15 इस तरह यहां पर किया हमें तो 202-97 divided by 10-5 तो फ्रेंट्स यह हो जाएगा मारे पास 21 इस तरह 310-202 divided by 11 upon 7 तो यह हो जाएगा मारे पास 27 और यह हो जाएगा पर इस तरह 33 अब डेल की एफेक्स निकालते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास 21-15 divided by 10 upon 4 तो यह हो जाएगा अपने पास फिर्स वन यह हो मैं यह खास यह जाएगा बाइक्स उसमें से इसको माइनश करते रवाइन फॉर करते यह जाएगा और यह भी जीरो अब फिर्ट यहां पर यह जो फॉर्मूले आ चुके हैं यह फॉर्मूले हमें इस जो वैल्यू आ चुकी है यह हमें इस वैल्यू इसमें पुट कर देनी है तो यह हो जाएगा fx equal to 48 f4 equal to 48 plus x minus 4 divided difference of f4 plus x minus 4 divided difference of f4 52 plus is there x minus 4 x minus 5 x minus 4 x minus 5 double double divided difference of f4 तो यह हो जाएगा 15 15 plus x minus 4 x minus 5 x minus 7 and multiply by 1 यह 1 हो जाएगा तो फिर्ट यह fx ब्राबर आगए हमारे पास अब हम इसको और solve करें तो यह हो जाएगा हमारे पास इसको solve करने पर फिर्ट हम देखते हैं यह जाएगा हमारे पास value जो आएगी x cube में आएगी तो यह हो जाएगा x square इसको solve आप कर सकते हो मैं सीधा value लिख रहा हूँ x square x minus 1 यह solve करने पर जाएगी अब हमारे पास पूछा क्या f2 पूछा है तो f2 इसमें x square 2 रख देने पर फूर हो जाएगा f8 पूछा है तो f8 हो जाएगा 448 एग 15 पूछा है तो वह जाएगा 3150 यह value आप यहाँ पट करके check भी कर सकते हो friends अब कामरे चल्ण में स्वागत है आज जो पढ़ने वाले हैं वह है सम सम् प्रोपर्टी और डिवाडे डिफ्रेंस डिवाइद डिवाइडे डिफ्रेंस क्या होता है और उसकी कुछ एल्जेब्रच प्रोपर्टी जम्पढ़ चुके हैं प्रेंट्स जो प्राणी व्योडियो में आपको दिखने को मिल जाएगी अब हम पढ़ते हैं प्रोपर्टिजी चो चोंब करते हैं इसको प्रोपरेंट यानि राइन पास को तब debakter है इसको प्रोपर्टिवर्टे में गांगा होगा उसके इसे इंडिपेंडेंट होगा उसके हमारे पास dependent नहीं होगा देशने फ्रेंच प्रूफ करते हैं इसको फ्रूफ करते हैं तो लेट कि ऐफ एफ एक्स ऐफ एफ एक्स का जो डिवाइड डिफरेंस है एफ एक्स लेट एफ एफ एफटेश इजा फंक्शन and divided difference difference of fx first divided difference of fx निकालते हैं तो यह जो divided difference होगा x0 and x1 यह निकालते हैं यह हमार पास क्या होता है fx1 minus fx0 upon x1 minus x0 यह इसमें दोने तरफ से minus common लेलें उपर से minus common लेलें नीचे से minus common लेलें तो इसको लिख सकते हैं fx0 minus fx1 upon x0 minus x1 तो फ्रेंट इसको क्या लिख सकते हैं fx1 x0 यह लिख सकते हैं तो यह हो गया हमारे पास यहां से और फ्रेंट यहां पर हमने देगा कि इसको भी बेरिय वाल है उसको कुछ भी हो हम उसको लिख सकते हैं यह इसको हम क्या लिख सकते हैं इसी को अगर हम लिखना चाहें तो यह हो जाएगा यहां इसको लिखना चाहें तो fx1 upon x1 minus x0 minus अगर यहां से इसमें से minus common ले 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 तो यह हो जाएगा फ्रेंस इसको हम क्या लिख सकते हैं यह तो हमने इसकी help से लिखा है और इसके help से लिखना चाहें तो यह हो जाएगा fx0 upon x0 minus x1 plus fx1 upon fx1 upon x1 minus x0 x1 minus x0 अब फ्रेंस यहां पर हमने से क्रम चैंज हो गया लेकिन जो हमार पास value थी वो सेम रहेगी यह हो गया अब फ्रेंस नाव फूर x equal to x1 x2 and x3 यहां 3 के लिए लेने तो हम यहां पर x0 ले देते हैं यहां इसके लिए देखते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास fx0 x1 x2 equal to यह क्या होता है फ्रेंस यह होता है मारे पास fx2 x1 minus fx1 x0 यहां इसको हम यह भी लिख सकते हैं क्रम चैंज नहीं होता इससे तो क्रम चैंज करते हैं x1 x2 लिख सकते हैं इसको और इसको 0 1 कोई फरक नहीं परता क्योंकि हम किसका हमते पहले देख चुगा है क्रम चैंज करने इसको कोई फरक नहीं परता अपॉन यह हो जाएगा x2 minus x0 यह हो गया तो इसको हम लिख सकते हैं फx1 x2 upon x2 minus x0 minus fx0 x1 upon x2 minus x0 और यहां से हम बना पॉन x2 minus x0 कोमन ले लिए हमने और कोमन लेकर हमने fx1 and x2 की value पूट करते हैं तो fx1 x2 value क्या आएगी जैसे इसके according आएगी जो आज आएगा हमारे पास यहां से अगर value पूट करते हम तो यह हो जाएगा fx2 minus fx1 upon x2 minus x1 minus fx1 minus fx0 divided by x1 minus x0 यह हो जाएगा अब फ्रेंड यहां से हम क्या कर सकते हैं इसका हम lcm ले रहे हैं तो lcm आजाएगा यहां पे इसका lcm ले रहे हैं तो यह तो बन अपॉन x2 minus x0 रहे गाए बार जो अंदर का जो lcm आया वो x2 minus x1 and x1 minus x0 अगया तो x2 minus x1 के डिवाड़ किया तो यह हो गया x1 minus x0 multiply by fx2 minus fx1 तो इसे multiply किया तो यह हो जागा मारे पास x1 fx2 minus x1 fx1 यह हो जाएगा फ्रेंड अब इस पर x0 से multiply किया तो minus का मां यहाप यहापर minus का सायन से multiply गते हो माइनस fx2 यहाँ minus माइनस का माइनस multiply हो रहे हैं तो यह हो जाएगा plus साथ में यहाँ यह पर x0 आएगा यहाँ यहाँ भी x0 fx1 अब इदर हमने multiply किया यह यहांस यह कट जायगा इसके multiply किया तो यह हो जाएगा मारे पास प्लस तो माइनस सब्सकत कर सावर यहां पर तो यह X2 का पहले multiply करें। तो X2 Fx1 और आगे झुटार्माइंगे वह आजाएंगे मारे पास यह पे हम उपर लिखने हो टर्म्स को तो X2 यह मिल्टिप्लाई की यह गारेगा यह हो जाएगा यह हो जाएगा हमारे पास friends अप्रेंट हम यहां पर देखते हैं fx0 काँ कहा पर है ? fx0 यहां पर है last में अपने पास यहां पर आ रहा है x0 x0 यहां पर आ रहा है तो हमने fx0 common ले लिया तो हो जाएगा 1 upon x2 minus x1 डिवाइडर यहां हो जाएगा पहले fx0 common ले लिया तो fx0 तो उसके साथ बच गया हमारे पास x2-x1 x2-x1 and divided by x2-x1 यह x2-x1 यह और यह x1-x0 फिर यह यह x0 है यह हो जाएगा अब प्लस अब इस वार हमने एक्सटो तर्म को गामन ले गारे तो fx1 वाीटर्म कामन ले jadi तो मारे पास क्या बच गया ऐए fx1 अबर पास अंदर कि यहाँ पर x1-x0 म्हाइन यह तो x0-x1 और हमातर महीं यह आ आग divers यह X2 प्लस है लेकिन यहां पर दिख दें X1 माइनस है प्लस X1 माइनस X2 यह 1 है यह आ गया फ्रेंट्स हमारे पास हो डिवाइड वाई X2 माइनस X1 and X1 माइनस X0 प्लस इस वार हम लिए Fx2 वाइल टर्म कोमन ली तो यह बच गए हमारे पास और ज़या यहां से यहां से ढमारे पास === x0 डिवाइड य दुन माइनस x1 जीरो य यह आ गए हमारे पास अब उसको क्या लेख सकते हैं यहां पर देखते हैं Is2 निस x100 कट जाएगा तो यह जाएगा और एप एक्स 0 डिएड़ेड़ यहां पे रहे कर सकते हैं यहां से माइनस को मूले और यहु 125 पास X0-X1 and X1-X2 यह हो जाएगा इसको फ्रेंट हम यहां पर लिख रहे हैं तो यह हो जाएगा मारे पास अपर यहां पर यहां पर यहां पर fx1 वाले में महरे पास कटेगा तो कुछ नहीं लेकिन अगर जैसे हम यह करते हैं fx1 and x0-x1 तो यह कट जाएगा हमारे पास इसको अलगर टर्म में डवाइड कर लेते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास प्लस इसका तो अंदर multiply होगा यह हो जाए 1 upon x2 minus x0 and divided by इससे होगा पूरी टर्म से और यहाँ पर होगा fx1 और फिर अब पहले हम इससे कर रहे हैं तो x0 minus x1 से multiply किया इसका और इसका तो यह हो जाएगा हमारे पास x0 minus x1 कर जाएगी यह और यह हो गया x2 minus x1 और यह हो गया हमारे पास हाँ यह हो गया और प्लस fx1 यहाँ पर इसके इससे multiply किया हमने तो यहाँ पर x1 minus x2 यान कि यह कट जाएगी x1 minus x2 तो minus x1 minus x0 काटना है तो minus x1 common लेना पड़ेगा यह हो जाएगा minus और यह हो जाएगा और यह हो जाएगा x2 minus x0 यह हो जाएगा यहां से x1 x2 minus x1 गया है कि मैनस common लिए हमने तो यह हो जाएगा x1 minus x0 अब फ्रेंस last while term में है वह हमने पास fx2 तो इसमें यह x1 minus x0 से x1 minus x0 कट गया है तो यह बच गया x2 minus x0 x2 minus x1 यह बच गया है मारे पास अब फ्रेंस इसको तुम यह ही लिख देते हैं fx0 को यह रखते हैं तो यह बचाएगा x0 minus x1 and x1 minus x2 और फिर सब यहां फिर माइनस माइनस sign common लेके और fx1 common लेके और fx1 के साथ क्या common ले सकते हैं x2 minus x0 common ले सकते हैं इन दोनों term से और अंदर जो बच गया है वह हमारे पास यहां से x2 minus x0 common लेके दो x2 minus x1 plus बच गया प्लस और यह हमारे पास fx2 यह हमारे पास यह यह x2 minus x0 x2 minus x1 यह हो गया तो फिर इसको क्या लिख सकते हैं यह तो हमारे पास fx0 रहेगा अपन इसको तो कोई चैंज ही नहीं करना हमें x1 minus x2 minus अब इसमें चैंज करना हमें तो इसमें चैंज करने के लिए फिर इसका LCM लेते हैं LCM लेते हैं तो इसका LCM क्या जाएगा x2 minus x1 x1 minus x3 multiply हो जाएगा उपर जाके हो जाएगा मारे पास fx1 upon x2 minus x0 और इसका LCM लेते हैं तो वह गया मारे पास x2 minus x1 x1 minus x0 और इसका multiply हो जाएगा मारे पास x2 minus x1 divided किया तो x1 minus x0 plus x2 minus x1 फिर यहां से देखते हम x1 से x1 कट जाएगा और last time जो आएगा हमारे पास वह हो है x2 fx2 upon x2 minus x0 x2 minus x1 यह हो गया तो इसको लिख सकते हम fx0 upon x0 minus x1 x1 minus x2 यहां से हमारे यह कट गया हमारे पास क्यों x1 से x1 कट गया अब x2 minus x0 बच गया तो यह भी x2 minus x0 है तो यह हो जाएगा हमारे पास x2 minus x0 x2 minus x0 दोने जगे हैं हमारे पास तो यह कट जाएगा फ्रेंड्स और हम क्या कर सकते हैं साथी अब यहां से minus common ले लें x1 से यहां से minus common ले तो यह हो जाएगा हमारे पास fx1 divided by यहां से minus common ले ले तो प्लस हो जाएगा यह हो जाएगा x1 minus x2 यह हो जाएगा हमारे पास x1 minus x2 और यह तो है हमारे पास x1 minus x0 यह हो गया प्लस fx2 divided by x2 minus x0 x2 minus x1 x2 minus x1 अफर यह से यह हो गया कि जो हमारे पास function था वो fx0 x1 और x2 के लिए भी हमारे पास सम्मेत है यानि कि यह symmetric function है अब हम यहां पर माल लेते हैं कि function किसी n के लिए हमारे पास symmetric है हम यहां पर माल लेंगे कि n के लिए symmetric के function तो उस condition में कि n के लिए हम क्या कर सकते हैं friends n के लिए अब n के लिए प्रूब करेंगे इसको तो वह हो जाएगा fx0 x1 dot dot xn वराबर तो mathematical index method से हम इसको लिख सकते हैं fx0 upon x0-x1 x0-x2 dot dot x0-xn प्लस fx1 upon x1-x0 x1-x2 dot dot x1-xn प्लस इसी तरह अग्ली तर्म चलते हुए है जब्री एंट n भी टर्म होगी fxn अब बराबर होगा वह होगा fxn-x0 xn-x1 xn-xn-1 यह होगा जो कि हमें प्रूब करना था क्योंकि हमार पास n बराबर टर्म के लिए हर्फ मेनिटिक से आ जाएगा जो कि हमें प्रूब करना हैंस प्रूब केरी हैं हलो हएलो फ्रेंट्स आपका मारी चलम स्वाह बढ़िता हैं आज जो पंडने बाले हैं वह हमारे पास इसेंट्रीन कोobed incapacety अमन क्या पृँगे पहले चंट्रीवित ऑपेटर एंड रिलेशन्स क्या होता है कोई डेल को फंक्षन है fx इसको इसको करते हैं तो इसको हम यहां पर डेल लिख सकते हैं तो इस पर हमने fx पर अप्लाइ कर दिया तो यह हो जाएगा fx प्लस बनवाइट टू इसको हम और क्या लिख सकते हैं इसको अगर इसको लिखना चाहिए तो इसको लिखना चाहिए तो इसको इसको मतलब जो फंक्षन होगा वह fx प्लस बनवाइट टू h fx प्लस बनवाइट टू h हो जाएगा इससे माइनस यहां पर जाएगा e-1 बाइट टू fx अगर 1 बाइट टू fx लिखना जाए तो यह जाएगा e-1 बाइट टू डेल बाइट टू fx यह हो जाएगा फ्लस अब हम आपके कह सकते हैं डेल इकलि निकालते हैं यह निकालते हैं तो इसके लिए हमने क्या करना होगा डेल टेल fx यह निकालना होगा तो del fx क्या है अपने पास friends del fx यह है अपने पास तो यह हो जाएगा del of fx plus 1 by 2h minus fx minus 1 by 2h यह हो जाएगा friends अब हमने इसी definition के according इसका हमें डिफ्रेंस निकालना है इसको apply करना है तो यह हो जाएगा हमारे पास इसमें पहले क्या दल जड़ेगा तो यह होजाएगा fx plus h minus f इसमें przy 2h जड़ेगा तो यह x रह जाएगा अब przy 2h माइनस होगा माइनस का शाइन लगके यह माइनस होगे तो यह हो जाएगा best और यहाँ पर मी middle x माइनस है घटर ऑय फकी यह हो जाएगा माइनस यहां पर 2 और fx प्लस e inverse fx यह यह इसको लिख सकते हैं फ्रेंस e-2 प्लस e inverse fx यह इसको कर सकते हैं फ्रेंस को यह इसको आगे हम लिख रहे हैं तो e- e की पर बनवाए 2-e बनवाए 2 का whole square of fx यह लिख सकते हैं फ्रेंस को खोल के हम चेक कर सकते हैं क्योंकि e का square होगा तो 1 हो जाएगा minus 2 e बनवाए 2 e की पर minus 1 बनवाए 2 तो e की पर 0 हो जाएगा तो 2 रह जाएगा पिलस e inverse का e की पर minus 1 बनवाए 2 का whole square तो e की पर minus 1 रह जाएगा यह हो गए फ्रेंस यह आजाएगा मारे पास अब इसके दर हम डेल n निकालें डेल n fx निकालें तो उसको क्या लिख सकते हैं फ्रेंस हैं डेल n-1 fx पिलस hy2 माइनस डेल n-1 fx-hy2 यह लिखा हैं तो यह हो जाएगा फ्रेंस यहां र बर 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 0 टू इंफिनिटी र बर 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 0 टू एन-1 की पावर र n फैक्टोरियल r फैक्टोरियल n-r फैक्टोरियल fx-hy2-rh यह हो जाएगा यह बेल्यू आजाएगा फ्रेंस अब हैप तेल हम टेबल मनाते हैं तो इसके लिए हमें क्या चाहिए एक्से कुछ बैल्यू यूज होगी यहां टू रही होगी यहां से यह भाई-1 ले लेते हैं यह सेंटर में क्या है जो होगा हमारे पास जीरो होगा अब हमारे पास डैल निकालना है इसके लिए फर्स डैल निकालते हैं तो डैल यह होजाएगा डैल यह दोनों के बीच का तो माइनस बन वाई टू डेल वाई बन वाई टू डेल वाई थ्री वाई टू और यहाँ पर डेल वाई अब इस तरह डेल स्क्वेर वाई निकालते हैं डेल स्क्वेर निकालते हैं तो फ्रेंट डेल स्क्वेर वाई हो जाएगा पने पास del square y minus 1 del square y यहाँ पे निकालते है del square y 0 del square y 1 अब यहाँ पे del q निकालते है del q तो हो जाएगा पने पास del q y minus 1 by 2 इन दोनों के भीफ़ित का येद़ del q y 1 by 2 del 4 निकालते है तो हो जाएगा पने पास del dx4 y 0 यह जाएगा और में डेल के लिए मर पार 2 माइनस ऐ होता है अब डेल निकालते हैं उसके लिए बनारwir लगा देना है वहारे ऐसे ड्रोल कर यह फार्मूल किन के लिए जो और ब्रॉल होगे वह हमें सब कर देने हैं और जो वेल्यू आजा है वो हमारे पास रग देंगे अब फिर्स हम परते हैं Average Operator Average Operator क्या होता है Average Operator को हम New से सूख करते है New equal to होता है मारे पास 1y2 fx plus hy2 plus fx minus hy2 यह होता है हमारे पास यहां इसको हम क्या कर सकते हैं New fx equal to होता है 1y2 1y2 plus 1y2 of fx यह इसको कर सकते हैं and new fx तो यह हो जाएगा मारे पास new पराबर हो जाएगा 1y2 1y2 plus 1y2 यह होता है है यह हमार पास average operator होता है अब यह और operator आता है थर्ड operator जो होता है वह होता है हमारे पास Central Sum Operator Central Sum Operator Central Sum Operator Central Sum Operator क्या होता है fx plus hy2 minus fx minus hy2 अर्थात ऐसे कोई operator इसमें सिग्मा एंड डेल इक्वल टू बन हो सिग्मा एंड डेल इक्वल टू बन होता है फ्रेंड से यह जो operator होता है सिग्मा इसको हम यह सिग्मा उप्रेटर इसको सब्सक्राइब करते हैं हम कुछ रिलेशन पढ़ते हैं इनके बीत में है फ्रेंड हम यह पढ़ते हैं रिलेशन बिट्विन operator ई डेल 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 यह दो यह operator जो अपने पास है यह यह सेंट्र डेफरेटर बाला डेल है इसे हैं म्यू एंड सिग्मा से सबसे पहले पर थे फॉंच बढ़ते हैं रिलेशन बिक्विन रिलेशन बिविंग सिग्मा सो डेल एंड इस डेल यह इन दोनों के बीच में हमें डिलेशन पढ़ना है अपने डेल एफ एक्स ब्राबर क्या होता है यह सेंटल डिफरेंस ओपरेटर जो होता है यह होता है हमारे पास f x plus 1 by 2 h minus f x minus 1 by 2 h यह होता है तो इसको क्या लग सेकते हैं फ्रेंस e 1 by 2 h sorry e 1 by 2 f x minus e minus 1 by 2 f x कर दो अब अम्हें से मुखेंग क्या करना होगा हमें यह ब्राबर ने क्लिए क्या होता है ऐगल उसके लिए हमें यहां पर ई लाना है यह बीट क्वाइब लेना होगा ही इक बार माइनस वन पर ट्रू कॉमन ले लिए तो जाएगा e fx minus 1 fx यह इसको लिख सकते है e minus 1 by 2 e minus 1 fx e minus 1 by 2 गोराब fx होता है friends तो यह जाएगा e minus 1 by 2 तो यह जाएगा delta delta equal to e minus 1 by 2 delta यह हो गया हमारे पास अब हम second जो पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं relation between del and nevla अब यह पढ़ते हैं तो del fx पराबर क्या होता है हमारे पास यह होता है हमारे पास del fx पराबर जो हमने पहले इसको यहां तक लिख लेते हैं उसको तो यह हो जाएगा यहां पर लिख लेते हैं e power 1 by 2 fx minus e power minus 1 by 2 fx यह इसको लिख सकते हैं e power 1 by 2 minus e power minus 1 by 2 fx अफराबर नेvla बड़ाबर क्या होता है हमारे पास नेvla बड़ाबर होता है 1 minus e inverse यह नेvla बड़ाबर होता है यह हम पहले पढ़ चुके हैं यह फोर्मूले तो नेvla बड़ाबर होता है यह बन माइनस e inverse बड़ाबर क्या होता है नेvla नेvla e power 1 by 2 fx सो फ्रेंस डेल बड़ाबर हो गया नेvla e minus 1 by 2 यह हो गया हमारे पास नेक्स्ट ग्लेशन है वह ग्लेशन बिट्वेन यू डेल्टा एंड e यह यह ग्लेशन पढ़ना है हमें तो इसके लिए हमें नेvla mu बड़ाबर क्या होता है फिर्श मिव बड़ाबर होता है 1 by 2 हम पहले यह पढ़ चुके हैं e पर 1 by 2 plus e minus 1 by 2 यह होता है तो mu square क्या तो इसका square कर देंगे हम तो यह हो जाएगा 1 by 4 और square square करने पर यह हो जाएगा हमारे पास e क्योंकि इसका square क्या तो 1 हो जाएगा plus 2 plus e minus 1 यह हो जाएगा हमारे पास अब फिर्श इसको हम क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं 1 by 4 तो बाहर यह e minus 2 plus e inverse plus 4 यह लिख सकते हैं तो यह हम यहाँ पर हमने 2 को add किया है और 2 ही minus किया है अब फ्रेंस यहाँ से हमने पहले पहले पढ़ा था अब थोड़ी देर पहले पढ़ा है हमने यह पढ़ा था e minus 1 by 2 minus e 1 by 2 so e 1 by 2 minus e 1 by 2 का whole square equal to e minus 2 plus e inverse यह होता है यह हम पढ़ चुके हैं तो यह हो जाएगा हमारे पास 1 by 4 यह हो गए e 1 by 2 minus e minus 1 by 2 का whole square plus 4 पर यह क्या होता है फ्रेंस यह हमारे पास del operator होता है यह जो operator होता है वो हमारे पास central difference operator होता है फिर central difference operator की definition क्याती यह थी अपने पास तो हो जाएगा 1 by 4 यह हो जाएगा del square और 4 का multiply के अंदर तो plus 1 तो फिर फिर से हमारे पास आ गया एक relation आ गया हमारे पास new square by our 1 by 4 del square plus 1 यह relation आ गया हमारे पास अब friends अगर यह mu है हमारे पास mu में 2 का multiply करें तो mu में 2 mu बराबर हो जाएगा मारे पास e 1 by 2 plus e minus 1 by 2 यह हो जाएगा और del बराबर क्या होता है हमने पहले पड़ चुके हैं यह होता है e 1 by 2 minus e minus 1 by 2 यह होता है अब हम दोनों को add कर दें दोनों को sum कर दें तो यह हमारे पास कट जाएगा उनली क्या बच जाएगा हमारे पास हम दें 2 nu plus del equal to e 1 by 2 2 times यह बच गया हमारे पास है तो यह वो गया हमारे पास है new plus del by 2 equal to e 1 by 2 यह आ गया यह भी हमारे पास से इनके बीच में रिलेशन आ गया है plus 1 by 2 del यह भी हमारे पास अब यहां पर हमारे पास new है new and del दोनों को multiply कर दें तो यह हो जाएगा मारे पास new क्या होता है 1 by 2 e 1 by 2 plus 1 by 2 और del क्या होता है friends होता है e की पावर 1 by 2 minus e की पावर minus 1 by 2 यह होता है कि अब दोनों multiply कर दिया तो यह हो जाएगा मारे पास 1 by 2 कि इसका multiply किया तो यह हो जाएगा हमारे पास e की पावर 1 by 2 और यह प्लस है तो यह हो जाएगा e यह माइनस b का होल यह माइनस b प्लस b a माइनस b है तो e square minus b square हो जाएगा तो यह हो जाएगा e and यह हो जाएगा मारे पास e inverse यह हो जाएगा अगर फिर से यह हमें से e inverse common ले ले तो उसके लिए हमारे पास 1 by 2 यह यह बारा जाएगा यह हो जाएगा e square minus 1 यह हो जाएगा यह को क्या लिख सकते है फिर से यह पर e common ना लेकर e inverse को 1 by e लिखें तो सीधा ही हो जाएगा 1 by 2 यह e को जो हमने common लिया है यह e inverse common ले लिया हमने तो e inverse को मिझे लिख रहे हैं तो e square minus 1 upon e यह हो जाएगा तो इसको क्या लिख सकते है e plus 1 e minus 1 लिख सकते है तो 1 by 2 e plus 1 e minus 1 upon e यह हो जाएगा हमारे पास है तो फिरस यह हमारे पास e minus 1 तो डेल हो तो यह रह जाएगा तो इसको आगे लिख लेते हैं तो यह रह जाएगा अब ए प्लस वन अपोन ए रह गया तो उसको क्या लिख सकते हम वन प्लस यहां पर डिवाइड किया तो यह इंबर्स हो जाएगा यह हो गया Talealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealealeale अब बंवाय टू, डेल प्लस, डेल एंवर्स, यह relation आग है फ्रेंट्स, मारे पास, अब फ्रेंट्स हम अब पढ़ते हैं, relation between। सिग्मा एंड ई, यह पढ़ते हैं, relation between। इस Anlar हम सिग्मा एंड ए पढ़ते हैं, तो वह हो जांगा मारे पास, sigma fx बराबर क्या होता था szigma हम apply करते हैं szigma fxzens fx by 2 h यह होता था तो इसको क्या लग सकते हैna sigma कुछ तक यह हो जाएगा e- fx मैनेस E1-1Y2 Fx यह हो जाएगा अगर फिर सिंदें यहां पर हम E1-1Y2 multiply कर ले हैं 1Y2 Fx तो यह हो जाएगा हमारे पास sigma और यह अंदर multiply हो जाएगा इसका तो यह multiply लिए community tool होते हैं यह हम जानते हैं तो यह हो जाएगा Fx minus E1-1 माइनस बन हो जाएगा यह fx या इसको कर सकते हैं e-1 1 by 2 fx equal to sigma 1 minus e inverse of fx या इसको क्या लिख या यह हो गया हमारे पास तो यह हो गया हमारे पास e-1 by 2 equal to sigma 1 minus e inverse यह हो गया या इससे हम लिख सकते हैं sigma बराबर एक बार minus 1 by 2 divided by divided by यह हो जाएगा 1 minus e inverse यह हो जाएगा अगर हम e inverse की value e inverse बराबर 1 by e रख लें तो यह हो जाएगा मारे पास फ्रेंट्स एक बार minus 1 by 2 1 minus 1 upon e lcm लेकर हो जाएगा हमारे पास e का अंदर में उपर multiply हो जाएगा तो e की पार 1 by 2 बच जाएगा और हो जाएगा e minus 1 यह जाएगा यह फ्रेंट्स रिलेशन आ गया हमारे पास सिग्मा और e की बीट में आपका हमेरे चनल में स्वागत हैं आज जो हम पढ़ने वाले हैं वह हमारे पास कुछ कुछ थियोरम से हैं जो कि हमारे पास convex function even feasible region से रिलेक्टेड होंगी पहरी जो थियोरम में वह अपने पास the maximum of objective function region of ILPP is occurs at least at one vertex of s और जो कंडिशन हमें पास the feasible region of ILPP provided bounded यानि अगर feasible region bounded है तो उस condition में जो maximum value होगी objective function की वह किसी ने किसी एक vertex पर मिलीगी यह हमें सो करना है अपर इसको सो करने के लिए लिए लेट एक जिरो व्लॉंग्स टू एस बीदा पॉंट सच एट fx अकर्स maximum value on x0 वह हमने एक 0 पॉंट ले लिया उस पे हमारे पास वह वैल्यू है वह maximum है तो हमने पर दैन fx 0 is less than equal to fx fx 0 पर हमारे पास value लिये हमने पर maximum लिये तो बाकि और पॉंटों के लिए function की value जो होगी object function की या तो उससे कम होगी या उससे एककल होगी आउन्ट सिंस एसंट एंदिक यह तो यह निंट ऑपคणिस दिया होता कंजिछन की फस्किल दीदेर भांडा यह यह लोगल इस एश्लाम्ण जैन फूर लैत इंफूर अन् Eating म्योटश마 एंड है ठेल क्योंकि यह जो number होगा वह bound finite होगा let x1 x2 dot dot xn be the vertex of s यह हमने मान लिया जिए x1 x2 और xn है इसके n vertex है on s और xi बिलोंगs to s, i ब्लाबर 1 to n then fx0 is less than or equal to fxi क्योंकि fx0 जो point सा हमारे पास उस पर हमारे फिस maximum value attend कर रहा था function objective function है तो बाकी और point पर या तो less than less than equal to हो गई है यह condition हो गई now now feasible set of our LPP always convex set क्योंकि हम पहले पहली जो थोरम थी व्यूडियो थी उसमें हमने पढ़ा दा कि जो feasible set होता है LPP का वह हमेंसे convex होता है तो उस condition के according हम x0 को हम इसके x1 x2 dot xn के multiplication के रूप में लिख सकते हैं तो alpha 1 x1 plus alpha 2 x2 plus dot dot alpha n xn जहां पर alpha 1 plus alpha 2 dot alpha n equal to 1 यह alpha i greater than equal to 0 for all i equal to 1 to n यहां जो alpha के जितने भी है उनका sum होगा n के इक्कुल होगा और चुकि है LPP problem है तो function के हमने function इस पर लगा रहे है function fx0 equal to function of alpha x1 alpha 1 x1 plus alpha 2 x2 plus dot dot alpha n xn अब जो कि यह linear function है तो function को हम इस तरह से लिख सकते हैं f alpha x1 plus beta x2 equal to alpha fx1 plus beta fx2 तो इस formula लिखने पहले हमें function को अलग अलग लिख सकते हैं alpha 1 fx1 plus alpha 2 fx2 plus dot dot alpha n fxn अब हमने इस में से कोई पॉंट ले लिया इन सारे पॉंटों में से fx1 fx2 fx में से कोई हमने पॉंट ले लिया जो की maximum value रख रहा है तो maximum value रख रहा है तो हमने माल लिया fxp वराबर maximum of fxi अब चुकि यह function में हमने maximum लिया है तो यहां पर बड़ी नंबर से change हो गए यहां पर बड़ी नंबर से change हो गए इस तरह सभी बड़ी नंबर हो चेंज हो गए तो यह हो जागा हमार पर fx0 is less than equal to alpha 1 fxp plus alpha 2 fxp plus dot dot fxp तो fxp उसको पाद हम common ले लिया तो हमारे पास यह हो गया fx0 less than equal to fxp क्योंकि alpha 1 plus alpha 2 2 plus dot dot alpha n था वो हमारे पास इस तरह सम्था वह 1 था तो यह हो गया fx0 less than equal to fxp बट जो हमने पहले condition ली थी वह क्या ली थी fx0 is greater than equal to fx fx क्याते हैं जो भी हमारे पास feasible region में जो भी point थे feasible region में यह भी point है x1 x2 dot xp जो कि हमारे पास vertex हैं उनसे बड़ा आ गया तो उनसे भी बड़ा होगा क्योंकि feasible region के सारे point के लिए condition satisfy कर रहा है तो इस point के लिए condition satisfy होगी तो इन दोनों की help से हम लिख सकते हैं जो चोटा है चोटा है बराबर है तो यह तो दोनों condition में सर्फ एकी condition satisfy होगी वह होगी fx0 equal to fxp अब फ्रेंट समने पास जो second थ्वरा में वह है in the LPP of object function fx attends its maximum value at an interior point of s s is the feasible region of LPP then f is constant provided s is bounded फ्रेंट यह हमार पास थ्वरा में वह कह रही है कि अगर को हमार पास LPP है और उसका objective function fx है उसकी value अगर maximum value कोई interior point याने की region के अंदर वाले point पे जाएंगा यान पे अटरेंस करते हैं region जैसे कोई region इस तरह से region है कोई और वह अंदर इस point पे maximum value maximum value है उसकी तो यह कह रहा है कि अगर अंदर के हमें maximum value मिल जाती है तो वो कहता है कि then f is constant जो function था objective function वो constant होगा provided s is bounded मतलब यह condition है कि s हमारे पास bounded होना चाहिए अब फिर इसको प्रूब करते हैं let x0 belongs to interior of s हमने x0 को ले लिए कोई भी जो की s का जो region था उसके कोई interior point है then x attends its maximum value at x0 क्योंकि हमने x0 एक interior point लिया है और ले लिया कि मान लिया कि हम जो x0 पर है वो maximum value attend कर रहा है then fx0 greater than equal to fxi for all i belongs to s less क्योंकि fx0 highest value attend कर रहा है तो बागी और points के लिए हमारे पास या थो less छोटा होगा या उसके उक्कल होगा यह ले लिया हमने now suppose that fx is not constant हमने एक लिए suppose कर लिया कि function है वो constant नहीं है then we can find two points x1 and x2 as such that fx0 is less than fx1 strictly less than यह बात जहाना रखने हमां friends fx0 is strictly less than fx1 and fx0 is strictly x2 fx2 क्योंकि हमारे पास जो f वो constant नहीं है constant नहीं तो definitely उनसे छोटे हम दो पॉंट हम इंबल जाएंगे now x0 can be written as the clc of x1 and x2 क्योंकि कोई भी उसके feasible region है तो उसके कोई किसी पॉंट को हम दो पॉंट हों के clc के रूप में हम लिख सकते हैं तो हमने लिख दिया x0 बरावर lambda x1 plus 1 minus lambda x2 यहां पर इसको हम ऐसे भी ले सकते हैं जैसे यह feasible region था है यहां हमने पॉंट ले लिया यहां पर हमने x1 ले लिया यहां हमने पास x0 तो इस पॉंट के clc के रूप में x0 को लिख दिया हमने और यहां पर दोनों जगह पर जो x1 है और x2 है fx1 less than fx2 and fx sorry fx0 and fx2 less than fx0 यह condition वाले पॉंट हमने ले लिया है यहां पर then fx0 is less than equal to f lambda x1 plus 1 minus lambda x2 but जो यह function है यह linear है तो यह उजाएगा f lambda x1 plus 1 minus lambda x2 function fx0 बराबर lambda fx1 plus 1 minus lambda fx2 तो फ्रेंसे यहां पर हमने यहां पर क्या क्या है हमने हमने माल लिया कि जो function था यह fx1 जो था fx1 equal note fx2 and हमने साथ ही माल लिया fx1 जो है fx2 से बढ़ा है क्योंकि यह function constant नहीं है यह function नहीं तो ऐसी condition हम ऐसे point निकाल सकते हैं कि बड़े और छोटे हो उनसे बहले हम fx2 को बढ़ा माल ले किसी को equal point नहीं हो ऐसे value निकाल सकते हैं यह हमने value निकाल लिया तो यह हो गया fx0 is less than lambda fx1 plus 1 minus lambda fx2 यह हमने condition लेगे चले हैं then fx0 is less than equal to lambda plus 1 minus lambda fx1 और यह हमने पर संप्लाई कर देता fx0 is less than fx1 यानि कि fx1 से छोटा है fx0 यानि fx1 जो है वो बड़ी value है बट हमने fx1 को क्या माना था छोटी value माना था और fx0 को हमने highest value माना था यह contradiction आ गया so fx is constant यह हमारे पास हम कह सकते हैं कि हमने यह सब जोल हुआ था यह तब ही वादा हमने function को constant माना था constant नहीं माना था तो हम कह सकते हैं कि f is constant है अब फिर हम next theorem पड़ते हैं वह theorem में बड़ते हैं the set of all optimal solution of a LPP is always a convex set हमने यहां पर theorem लिए कि कोई यह कमर पास है so LPP दी हुई है उसके optimal solution है जो optimal solution का में एक set बनाए तो हमें से convex set होगा यह सो करना है हमने यह कि इसके लिए कि हमने LPP ले लिए वह हमारे पास जो वह point है जो हमारे पास value है वह optimal solution दे रहा है इस the set of our optimal solution so CT x1 वराबर CT x2 वराबर CT xn equal to m क्योंकि optimal solution यहां पर सभी equal है यह इसलिए है क्योंकि optimal solution होगा वो एक ही होता है यूनिक होता है तो यूनिक जो maximum होता है वो CT x1 पर भी दे रहा है now we want to show that कि इसके जो point होंगे उसो linear combination के रूप में लिखा जा सकता है तो उसके लिखने के लिए हमें क्या x वराबर कोई point माल लिया जो कि इस तरह से इस फॉर्म है lambda x1 plus 1-lambda x2 और हमें यह सो करना कि यह है वह s का ही set है यह जो point है है इस से पॉंट सो होंगे lambda की अलगलग value के लिए वह सारे पॉंट s न होंगे हमें यह सो करना है कि अपरेंज यह सो करने के लिए हमें हमें दोनों तरफ हमने CT जो कि हमार पास constant है constant CT के हमार पास है constant matrix है constant है और CT यह एक column matrix है बस CT यहां transpose हो कि यह row matrix हो गया तो यह row matrix sorry column matrix है यह CT CT row matrix है CT row matrix का हमने multiply कर दिए दोनों तरफ तो चुंकि lambda constant है तो lambda 12 जाएगा lambda CT x1 plus 1-lambda CT x2 चुंकि दोनों जगे पर हमारे पास यह value क्या है m है तो यह हो गया lambda m plus 1-lambda m तो m को common ले लिए यहां पर तो यह हो गया lambda plus 1-lambda m तो CT x बराबर भी हमार पास m आ गया मतलब जो x के लिए था वह उसके लिए हमार पास जो value थी वह m यह आ चुकी है सो हम कह सकते हैं x है वो भी s से विलोंग करता है सो s is convex set italian करत से विलोंग अब फ्रेंट्स हमारे पास आता है अगे लिए कंडिशन फेजिबल डिजन ओफा LPP is always convex है यह हमारे पास नई दोरम है इसको प्रूब करते हैं यह फेजिबल डिजन ओफा LPP कोई भी लिने प्रोग्राम प्रॉब्लम होगी और फेजिबल डिजन होगा वह convex होगा यह प्रूब करने के लिए let maximum z equal to ctx जो हमने एक LPP मान रहे हैं कि maximum z equal to ctx subjective condition है यह x less than equal to v and x greater than equal to 0 यह हमारे पास एक condition है अब इसमें हमें feasible region क्या होगे फ्रेंट्स जो feasible region होगे जो कि सारे conditions को satisfy करिंग या नहीं कि यह से पॉंट जिनके लिए यह x less than equal to v यह होंगे let s be the set of all s with the feasible region then let x1 and x2 belongs to s को भी हमने एक से दो पॉंट ले लिए तो उनके लिए feasible region होने के लिए इस condition को satisfy करना पड़े हो तो यह x1 is less than equal to v यह x2 is less than equal to v नाव हमने कोई x एक अलग से पॉंट लिया है जिसको हम lambda x1 plus 1 minus lambda x2 के रूप में लिख सकते हैं यानि कि यानि कि हमने लिया है lambda x1 plus 1 minus lambda x2 जो भी दो पॉंट होंगे इनका segment पर जो भी पॉंट होंगे उनके लिए यह लिया है यानि कि lambda x1 plus 1 minus lambda x2 is less than equal to अगर यह कर से multiply कर देता यह lambda x1 plus 1 minus lambda x2 is less than equal to b यह यह हो गया यह x परापर lambda x1 plus 1 minus lambda x2 अगर दोने तरह हमने matrix यह multiply कर दिया तो यह x equal to lambda constant तो बार जाएगा तो यह lambda x1 plus 1 minus lambda x2 तो यह x1 equal to यहाँ पर हमने बड़ी हो है value यह x1 से सभी value जो बड़ी value है बी है तो हमने वह x1 की जागे बी पूट कर लिया यह x2 की जागे बी पूट कर लिया तो यह less than greater than sorry less than equal to sign जाएगा तो यह less than equal to b common ले तो lambda plus 1 minus lambda और यह x is less than equal to b जो कि हमारे पास feasible region के लिए क्या है condition है कि a x is less than equal to b so हमारे पास so s is a convex set अफ्रेट हमारे पास नई त्योरम में वो ले रहे है कि आड़े डीपी इस और फ्रेजिबल रीजिव जिए बांड़ेड रीजिन एक बांड़ेड तीया हुआ है जै ओप्रेड सौलीव बांड़ेड रेजिबल बांड़ेड रहे कि जो हुआ बांड़ेड रहे है तो अगर सॉलुषन जो तो रीजन अगर solution bounded है तो इसका मतलब यह नहीं है कि जो region हो वो भी bounded हो यह हमें सो करना है तो इसके लिए हमें पहले सो करने के लिए कि if LPP का feasible region bounded है then optimal solution bounded होगा यह सो करने के लिए हमने LPP ले लिया है left maximum j equal to ctx subject to ax less than equal to b x greater than x greater than equal to 0 given that feasible region is bounded यानि कि यह x less than equal to b है जो इससे reason मतरा feasible region वो bounded है so x is finite या fixed value क्यों x जो होंगी उसके value होंगी यह finite होंगी या fix होंगी यानि ज्यादा value नहीं होंगी तो c and c is constant क्योंकि c जो है यह constant constant है so ctx is also finite क्योंकि जो reason है वो हमारे पास bounded था तो x की value होगी वो हमारे पास सारकॉंट तो यह भी value होंगी यह bounded होंगी तो ctx जो होगा वो भी finite होगा हमारे पास so solution is also bounded but converse प्रोव करने के लिए let but for converse let maximum z equal to minus x1 subject to x1 greater than equal to 0 इस condition में फ्रेंस maximum z निकलना हम है और objective function है minus x1 then the maximum value of z equal to 0 क्योंकि x पर के कुछ और value होंगी जो negative minus में चलता जाएगा क्योंकि x जो है वो हमें सक positive है but reason is unbounded क्योंकि x की value positive में कितनी भी जा सकती है one two three infinity जा सकती है तो जो reason होगा है वो unbounded होगा है बट जो value होगा है वो इसकी bounded हो चुकी है हमारे पास नई problem है वो नई थोरम है वह दा minimum of a LPP occurs on some extremum point यह का है फ्रेंस को भी LPP होगा उसे जो extremum minimum होगा वो किसी extremum point पर ही होगा और यह prove करने के लिए हम let minimum z equal to ct x subject to a x equal to b हमने यह LPP मानती है और जहां पर b है वो greater than equal to zero होंगे let x zero is the point which is optimal solution of LPP हमने x zero point को कि इस तरह से ले लिया है कि वो कि optimal solution है LPP का then ct x zero is minimum value of fx क्योंकि x zero point को हमने इस तरह से माना है कि वो optimal solution optimal solution problem किस तरह के minimum प्रकार की तो minimum प्रकार की optimal solution बार प्रकार होगा उस पर value होगी minimum होगी and let x zero is interior point हमने exterior point की जगे x zero को interior point मान लिया हमने कोई भी अंदर का point मान लिया है हमने let ct x zero equal to m यानि कि हमने ct x zero को m जो मान लिया minimum है यह value ct x zero पर और यह interior point मानना है हमने इसको क्योंकि s is convex so x zero can be written है चुकि s जो है वो convex है इसलिए हम x zero को इस form में लिख सकते हैं मान लिया यह x1 और x2 यह अंदर ही point इसके तो इस तरह से यह मान लिया हमने दो x zero equal to lambda x1 plus 1 minus lambda x2 तो ct x zero equal to lambda constant यह बारा दाएगा ct x1 plus 1 minus lambda ct x2 but ct x0 बराबर m जो कि minimum value है so ct x1 जो होगा वो m इससे बड़ा होगा ct x2 दोनों जो value होंगी इससे बड़ी होंगी तो हमने value यहां पर जो बड़ी value है ct x1 and c2 xt इसके लिए हमने इन दोनों से बढ़ी होंगी एक छोटा number आजाएगा m1 जो सबसे छोटा number है ct x1 औ ct x2 से छोटा m है तो हमने यहां पर छोटा number m पूट किया तो यह माज़ बढ़ा हो जाएगा है क्योंकि यहां पर हम छोटा number पूट कर रहे हैं तो यह होजाएगा ct x0 greater than greater than greater than to m बट ct x0 क्या था हमार पास minimum था ct x0 माना था जो कि minimum था लेकिन हमने दिखा दिए कि जो ct x0 m से बड़ा है वर m सो minimum है और ct x0 को एक्वल माना था है यह हमरे पास एक contradiction है गया तो x0 is not an interior point क्योंकि हमने जो जो भी क्याता है x0 को interior point मानके क्याता है तो हम कह सकते हैं x0 is exterior point क्योंकि interior point और नहीं है क्योंकि contradiction आ गया तो यह exterior point हो गया अब फिर अगली थिख्योरम में कि अब्री लोकल ऑप्टिमल सोलीशन इस आज सो एक ग्लोबल ऑप्टिमल सोलीशन अब यह प्रूब करते हैं यानि कोई भी हमार पास प्रोव्लम होगी उसमें सबसे पहले यह समझना होगा मार पास लौकल ऑप्टिमल और इसका पासंता है तो इसके जो नेबर बनेगा एक इसके जो नेबर बनेगा nx0 डेल इसमें जो वैल्यू होगी फंक्षन की fx0 वह होगी जैसे अगर प्रॉब्लम मैक्सिमम की है तो यह fx0 सबसे बड़ी होगी fx for all x belongs to neighborhood of x0 यह होगी यह हमारे पास local optimal हो गया और global optimal का मतलब है फ्रेंट्स जो पूरे इसमें optimal हो यानि कि इसके लिए तो होई और बाकि इसके लिए भी हो तो वह global optimal हो जाएगा जो हमें यह सो करना है every local optimal solution हमें को लोकल optimal solution लेकर चलना है उसको हमें global optimal solution सो कर देना है इसके लिए फ्रेंट्स हमें एक LPP मान लिया हमने let LPP maximum z equal to ctx यह हमने LPP मान लिया maximum z equal to ctx और subject to ax less than b let x0 be the local optimal solution हमने x0 को local optimal solution मान लिया belongs to neighborhood of x0 neighborhood of x0 intersection x याने कि यह जो point है इसमें सारे point के लिए ctx0 बढ़ा है ctx से now take x2 is any another point which is outside from neighborhood of x0 इस neighborhood of x0 से इस region से हमने एक दूसर point ले लिया बाहर इससे x2 यह हमने point ले लिया इन दोन पॉंटों को मिला दिया x2 को और x0 को then we can find a point on line segment x0 x2 यानि x2 और x0 इस line पे हम एक point इस तरह से निकाल सकते हैं क्योंकि यह neighborhood यह neighborhood हमें से open होता है तो यहाँ पे कोई निकाल सकते हैं we can find a point of line segment x0 x2 for some value of lambda lambda कि किसी value के लिए such that x i is a point of neighborhood of x0 neighborhood के लिए lambda कि किसी value के लिए इस पे यहाँ पे value point अमारे पास मिल जाए क्योंकि जो lambda जो होता है lambda x0 q1-lambda x2 किसी लेमड़ा की एक value के लिए x1 बराबर x1 इस तरह से मिल जाएगा कि lambda को fix value होगी की value होगी यह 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 point यह land होती है क्या सो करता है हमारे पास land segment को गता है इस land segment को तो land segment पे किसी ना किसी lambda की value के लिए यहाँ पे x value अंदर मिल जाएगी वहाला कौन हमने ले लिया है then ct x1 is strictly less than equal to strictly less than ct x0 क्योंकि function constant नहीं है तो strictly less than माल लिया क्योंकि यहां पर हमने ct x1 को और ct x0 से strictly less than माल लिया now x1 equal to lambda x0 plus 1 minus lambda x2 क्योंकि उसको linear combination के रूप में लखा है हमने x1 को कि लेम्डा को fix value के लिए for some fix lambda now ct x1 हमें ct यहां से ct था इसका हमने multiply कर दिया दोनों तरफ पे लेम्डा constant तो बारा जाएगा तो यह हो जाएगा lambda ct x0 या इसको इस तरह लिख सकते है ct lambda x0 plus 1 minus lambda ct x2 अब हमें क्या चाहिए फिर्स यहां पर चाहिए हमें x2 के लिए भी हमें fix करना है कि x2 के लिए भी global है तो इसके लिए में x2 वाले टर्म को एक तरह परका है और दूसरी टर्म को इस तरह ले गए तो 1 minus lambda ct x2 को यहां लिख दिया है बाई बन जो equation 1 थी उसके according क्या थी अपने पास तो ct x यह equation थी ct x1 less than equal to ct x0 इस equation से हमने बड़ी बड़ा नंबर है क्या है ct x0 तो ct x0 यहां पूट कर लेंगे हम यहां बड़ा नंबर पूट किया चुकि अब यहां पर हम देखते हैं जो नंबर है ct x0 और यहां पर हम बड़ी बड़ा नंबर पूट कर रहे हैं ct x1 की जगे तो बड़ा नंबर पूट कर रहे हैं तो यह बड़ा नंबर पूट कर रहे हैं तो यह बड़ा नंबर CT X0 से common लेकिक तो यह हो गया है 1-less lambda CTX2 less than equal to 1-less lambda CTX1 अब तो कि 1-less lambda 2-less lambda यो लेमडा की value क्या होती है 0 और 1 की बीट में होती है हमेसे तो बन मैंडस से 1-less lambda cut जाएगा और स्क्तम्री नहीं होगा तो इसलिए लिकांगे 1-less lambda is positive चो सुट यह कहाँ हैं C2 X2 less than equal to CTX0 पॉंट था जो कि हमारे पास नेवरोर से बाहर था उस पॉंट के लिए हमने प्रूब करते हैं कि वह X0 होगा वह मिनिमम होगा तो यह हो गाए हमारे पास तो किसके हम X0 is also minimum value point of X2 so every local every local maximum of LBP is a global maximum और फिर्स यहां पर प्रोलम में एक बात सुचने वाली बात है जब हम यहां पर पॉंट लिया था हमने तो X1 को अंदर ही क्यों लिया था X1 को बाहर भी तो ले सकते थे लिए नहीं लिया था क्योंकि हमने पहले पढ़िया है अपने पास कि जो वैलू होती है उसकी यह तो इंटीर पॉंट पर होती है यह फिर बाउंडरी पर होती है यह तो इंटीर पॉंट या बाउंडरी तो इंटीर पॉंट भी बाउंडरी पर होता है जैसे यहां लेते तो हम यहां से पॉंट वाली यहां वाले पॉंट के लिए के कंडिशन सेटिस्पाइड नहीं होती यह बाले पॉंट के लिए फेजिबल नहीं रहता है इसलिए हमने पॉंट को अंदर की तरफ लिया हूँ है इस पॉंट को तब हमने प्रूब किया है Thank You Friends हेलो फ्रेंड्स आपका अमने चनल में स्वागत है आज जूम पढ़ने वाले हैं वह अपने पास ग्राफिकल मेथड टू सॉल्व और तू सॉल्व और फाल पीपी वह हमारे पास लिंडे प्रोग्राम प्रोल्म दियुए होगी उसको हम ग्राफिकल मेथड से कैसे सॉल्व करते हैं वह पढ़ना है हमें जैसे के एक्जामपल के लिए एक हमारे पास प्रोल्म दियुए है सॉल्व करते हैं तो ग्राफिकल सॉल्व करते हैं तो ग्राफिकल सॉल्व करते हैं तो ग्राफिकल सॉल्विशन में पहले हम जैनल मेथड देखते हैं जैनल मेथड और फैजिबल रिजन जो होता है किसी भी ग्राफिकल सॉल्व करते हैं तो ग्राफिकल सॉल्विशन में प सोत靂ंज के लिए जो उसको निकालने के लिए मिए जनल मेतर देखते हैं फिच्ट फिच्ट पूट दा ऊफ एपीवरण वैर्फ का आप के निगए छहां फिच्ट मेतर कह रहा है पूट दा लैंने गराफ जो लैंटoop हुई है minus x plus y less than equal to 1 एक लैन में change करते हैं तो इसके लिए inequality को equality में change करना होगा तो minus x plus y equal to 1 ये एक line है इसको में graph पूट करना है तो इसके लिए हम देखते हैं y equal to 0 put करें y equal to 0 put कर देते हैं तो हमारे पास आज़ाता x is equal to minus 1 यानि कि एक तो यह point होगा हमारे पास जहां से जा रहा होगा और दूसरा अगर हम x 0 put करें तो y equal आता हमारे पास 1 यह इस line के फिर स्थ दो पॉण्ट होगए is line के minus x plus y is line के दो पॉण्ट होगए तो इन से जा रहा है तो y 0 x minus 1 एक तो यह हो गया इस यह हो गया तो इन दोनों को मिलाने बाए जो लाइन होगी यह हमाय हमने फ़र्च दे दिया इसको और यह वाद लाइन हो गई और सेकिंड अपने पास टू एक्स प्लस वाई लेस दन इकल टू पहले इसको लैन में चैंज करने के लिए टू एक्स प्लस वाई इकल टू अब इस प्लस वाई अब इस इस कुछिसं वाधर नह장이 पूट एक्स वाजाँ तो यह प् 너 हो गया है तक बाइट आप बाऊन देछाए क्ईर लेक्स प्लस फेश हो गया है मिधिंण अर वर्द Maar time पूट कर है वाइं यह ब्राबर जिरो तो एक्स प्राबर वन हो स्ины यह प्नल वहाई व रहवर टू होगा यहां पर यह यह रहए इस फ़रावर क्या वाई ब्रावर जीरो हो तो वाई एक्स प्रावर बन यहां पर पोंट मन लेते हैं इस तरह से तो यह फ्रेंट्स यह जो हमारे पास graph बना दोनों को यह graph बन चुका है अब इन दोनों पॉइंटों के help से हम इस पॉइंट के निर्देशांग निकालेंगे हम इस पॉइंट के निर्देशांग निकालने लिए हमें क्या करना होगा इसमें 2 का multiply करें और add कर दें इसमें 2 का multiply कर दें और इसमें हम एड कर दें तो यह जाएगा 2y-2x प्लस 2y एकुल टू 2 and 2x प्लस y एकुल टू 2 दो लोग एड कर दें तो माइनस से माइनस कर जाएगा 3y एकुल टू 4 यानि कि हमारे पास आ गया y एकुल टू 4 अपॉन 3 यहां पर पूट करते हैं इस question में तो 4 अपॉन 3 हो जाएगा इदर जाएगा तो 4 अपॉन 3-1 यह हो जाएगा मारे पास 4 अपॉन 3-1 यानि-1 अपॉन 3 तो एक ब्रावर आगए 1 अपॉन 3 तो वह गया है चेक हमें चेक करना है तो यह दो तरीके हैं हमारे पास फैस्ट जो कंडिशन है इस पास फ्रूम और जो पहली कंडिशन होती है वह है कि हमारे पास जो लाइन है जो ओरिजन से पास होती है नहीं पर यह अगर पास होती है तो यह कंडिशन और नहीं होती है तो दूसरी कं आप लेके चलते हैं जहां पर जिस तरह x is less than equal to 2y यह हमारे पास कोई condition दिए हुई यह हमें example में ले रहे हैं इस example में इस example से इसका कोई connection नहीं है तो यह हमने सर्फ एक समझने के लिए ले रहे हैं x less than equal to 2y यानि x equal to 2y तो हम देखते हैं जैसे हम y की value रखते हैं तो x दुगना हो जाता है जैसे y की value हमने जीरो रखें दोनों पर जीरो जीरो आएगी origin से जाएगी और y की value 1 आएगी तो x equal to 2 आएगा यह यहां से इस तरह से लेंज जाएगी यह फिर इस लेंज जाएगी अगर ऐसा के सो कि अगर और जा रही हो तो उसके समें देखते हैं x less than equal to 2y अभी इस यह जा रही तो उस पर अब यहां पर भी ले सकते हो यहां पर कहीं भी ले सकते हो एक्सेश पर ले लो तो हमने यह ले लिया यह इस पॉंट के लिदेशन क्या है minus 1 and 0 अब फिर इस पॉंट पर हम देखते हैं यह conditions को satisfy करता है यह इसको satisfy see that it satisfy the given condition or not हमने यह देखना है तो यह हम देखते है minus 1 less than equal to 0 condition satisfy कर रहा है क्योंकि by ब्रावर 0 है तो यह condition को satisfy कर रहा है अब यहां पर if it satisfy the condition then feasible reason is the reason which is the side and point अगर यह condition को satisfy कर रहा है तो जो feasible reason होगा वो reason होगा जो की point की side में होगा मतलब की reason होगा यह reason होगा और अगर second condition if it is not satisfy the condition then feasible reason is outside of the point अगर इस condition को satisfy नहीं करता जैसे अगर हम point यहां पर लेते हैं यहां पर क्या होता है वार बास point 1 0 लेते हैं हम जैसे यहां पर तो इस condition में हम देखते है कि रहा 1 less than equal to 0 condition को satisfy नहीं करता तो जो reason होगा वह point की दूसरी तरफ होगा हमने यह point लेके चले तो इधर आजाएगा reason तो यह reason हो जाएगा इस तरह friends second case है if land does not pass from origin जो के हमारी problem थी main problem थी उसमें यह condition बन रही है if land does not from origin अगर जो land है वो origins नहीं जा रही है then take origin 00 and put in the condition हमें 00 origin जो है उसको लेना है और conditions पर apply कर देना है condition क्या थी हमारे पास friends condition थी हमारे पास minus x plus y less than equal to 0 अगर यहां पर हम 0 हो रही है तो 0 & 0 यह satisfy हो रही है हमने पास पहली condition satisfy है यहां पर 00 करना 0 is less than equal to satisfy है दोनों condition फिरस ध्यान रही है दोनों condition satisfy हो रही है हमारे पास तो उस condition हमारे पास क्या करते है if land does not pass from origin then take origin हम 00 ले लिया है if condition satisfy then feasible region is in the side of the origin condition satisfy कर रही है हमारे पास दोनों the privilege country तो जो उर्ची रिजल होगा वो origin की तरफ होगा है यह रिजन जो होगा origin की तरफ होगा कि यह कि अहलक कि तरफ हो ग settlements यह दो इस का जो रिजन है वह origin की तरफ हो गया इस लेंडान की तरफ हो गया अर्शाथ में हमारे पास दो condition और ए기에 to x & y about 0 यह 0 तो हमार पास ऐसा this region जिए सिर्म सारे point को satisfy कर रहें हैं वह कौँशा region यह reason यह बना है आपस इस region में सारे point सिर्ट को satisfy कर रहे है इस region के point तो यह हो गा है हमारे पास इसका का फेजीबु रिजिछन उस इस ग्राप को हमने यहां पे ढलिया है यही ग्राप आप्या यह आपर तो आप फांद हिंक निखन और 93 कैसे आजाया है Ale closed सम्सक्राइब दो त्रेशंदमें ऑंर पडला सबने कौने विर और हम प्रोपर्पर्टी पढ़ेंगे यूद में दिया होगा उज्त प्रोपर्जिपल रीजन уже بين जो बाउंडरी लाइन होंगी उन्हीं पर से होगा और बाउंडरी लाइन पर भी वहीं होगा जाकि यह वर्टेक्स होंगी यह पॉंट होंगे वहीं पर फेजिबल रिजन के जो ऑप्टिमल सोरिशन होगा वह उन्हीं पॉंटों पर होगा तो उन पॉंटों पर हम देखते है लिए इसपॉंट के नहींच क्नाहिसरं क्या था जी रो जीरो है इसीडीस नहीं पर देखते हैं सुभुए 4पर देखते हैं ऑपॉन 3 and optimal point optimal solution जो रहा है वो रहा है मेरे पास x बन वराबर x बराबर बन अपउन 3 and y वराबर 4 अपउन 3 यह जो solution रहा है यह हमारे पास इसका जो optimal solution आ चुका यह और एकर इसमें minimum पूछता है तो minimum क्या आज़ता अबने पास 00 तो यह condition में 00 आ जाता है और optimal solution बजाता है 00 हेलो फ्रेंड्स आपका हमारी चैनल में स्वागत है हमने जो प्राणी वीडियों पढ़ा था वो पढ़ा था हमने linear program problem किसे कहते हैं और linear program problem की standard form क्या होती है हम यह पढ़ चुके थे अब हम पढ़ने वाले convex set convex set क्या होता है a set s subset of rn is set to be convex if and only for all x1 x2 belongs to s alpha x1 plus beta x2 belongs to s यानि कोई set होगा हमारे पास s उसमें कोई भी हम दो पॉंट ले लेंगे x1 और x2 कोई भी यानि कि हमें किसी भी अपने arbitrary x1 और x2 ले ले ला हमें तो उसके लिए सभी x1 x2 के लिए alpha x1 plus beta x2 belongs to s करना चाहिए जहां पर alpha plus beta equal to 1 and alpha and beta दोनों ही दोनों ही alpha and beta 0 से बड़े हैं यानिकि जो alpha और beta की जो range है वो 0 and 1 के बीच में है दोनों की अब graphically अगर हम इसको सो करते हैं ग्राफिकली कैसे कैसे कर सकते हैं are set as a carl convex if and only if the land segment between any point मतलब कोई भी आमरे पास graph होगा इस तरह से हम्यार पास कोई graph ले लेते हैं कि अश्ड़े से कोई भी graph होगा यह यह graph है महरे पास इस तरह यह graph है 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 नहीं हम यह से ले लेते हैं यह यह भी हो सकता है ट्रेंगल भी nextLite है यह हो सकता है कोई भी आपकर फिर ग्राफ बनाया हमारे है कि यह जो खॉंच से ऐल आपके पन अनिसरेट टू पॉइंट there निक्रफेट अनिट्व?- यह हुंगे वह फे हमारे पास X1 और X2 को जोड रहा होगा वो S में होगा यानि इसको हम बोल सकते हैं S परावर X alpha X1 plus beta X2 alpha 1 plus beta equal to 1 and alpha beta greater than equal to 0 अपर जैसे यहां पर कोई दो पॉंट ले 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 इसमें तो इसके जो land segment होगा यहां से और यहां से कोई पॉंट ले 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 सकते हैं दो पॉंट को पॉंट मिलाएं गहांगेे और जैसा हम Yuri पर यहां, हम यहां पर देखते हैं। तो लैंड segment में मिलाने वाले pónt इसमीं मैं है तो इसका मतलब यह नहीं हमारे पर हम कोई पॉंट मिल गए तो वह convex हो गयी हमें यहां पर ऐसे पॉंट मिल रहे हैं जो कि लैंग को अजय से इस पॉंट से एस पॉंट को मिला हैं हम यहाँ पे अब यह पॉन्ट को हम देखा हैं इस पॉन्ट में यहांपे X1 देदें नहीं होगा नियम्गहार सम्मिंस थेम्पोर데ट्ट थेह रिए पहले एप एक हए पहले से 1 चोओ कणंगे सेट से रिलिएर्ट्पोर रिल्सेटगर्म है स्सकों सिरेज़्ट थेम्पोर्ट्ट्वर्म्हे प्हेले से 1 चील्पहूत हमें क्वाद्थ आई पैले departed want to show s1 intersection s2 is also convex so we take two points from s1 intersection s2 जो हमें show करना है उसमें से हमने दो पॉंट ले लिए वो x1 and x2 ले लिए इसमें से कोई भी दो पॉंट हमने arbitrary ले लिए then we want to show lambda x1 plus 1 minus lambda x2 belongs to s1 intersection s2 जहाँ 0 less than lambda less than 1 परस यह हमने यहां से लिया है यह से हम पहले पढ़े थे हमने पढ़ा था alpha 1 plus beta equal to 1 तो इससे alpha 1 बराबर क्या हो जाएगा 1 minus beta तो अगर यहां पर हम गामा ले तो 1 minus gamma हम कर सकते हैं इसको तो इस तरह से यह हो जाएगा हमारे पास lambda x1 plus 1 minus lambda x2 belongs to s1 intersection s2 हमें यह सो करना अगर हम यह सो कर पाते हैं तो हमारे पास जो इंट्रसेक्शन s2 होगा वह convex होगा अपने यह सो करने के लिए हमने लिए जो पॉंट है x1 and x2 belongs to s1 intersection s2 से लिया है तो हमारे पास जो intersection से हैं तो इसका मतलब x1 and x2 belongs to s1 भी करेंगे और x1 and x2 belongs to s2 भी करेंगे चूँकि s1 and s2 बोथ are convex then lambda x1 plus 1 minus lambda x2 s1 belongs to s1 करेंगा क्योंकि s1 है वो convex है और x1 and x2 belongs to point है वो अपने पास s1 के हैं तो lambda x1 plus 1 minus lambda x2 belongs to s1 and इसी तरह जो x1 and x2 जो पॉंटर वो s2 के भी है तो lambda x1 plus 1 minus lambda x2 belongs to s2 अब चुकि यह lambda x1 plus 1 minus lambda x2 s1 में भी बिलोंग कर रहा है और lambda x1 plus 1 minus lambda x2 s2 भी बिलोंग कर रहा है तो lambda x1 plus 1 minus lambda x2 belongs to s1 intersection s2 so हम कहें सकते है s1 intersection s2 is also convex now friends हमारे पास अगली जो थोरा में वो है है if s1 and s2 are to convex then s1 union s2 need not be convex इसके लिए हमने friends इसको प्रूव करने के लिए कि convex नहीं होगा उसके लिए एक एक्जम्पल से सो कर रहे है let s1 वराबर x0 x belongs to rn यानि कि जो हमारे पास 2D में हम देखे तो यह हो जाएगा आइक्स जीरो इसके बैल्यू है लेकिन य के बैली जीरो है तो यह x axis हो गया और श2 हूँ है हमारे पास जो एस टू है वह हमारे पास है पूरा पूरा अपना यहां पर कोई भी दो पॉंट ले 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 इसको मिलाने बाले पॉंट हमिएसा इस लाइन पर होंगे यह पॉंट कहीं भी ले सकते हैं तो यहां हमारे पास कोई हैसे सफे में और से कर रहा है लेकिन इस पॉंट को मिलाने वाले पॉंट कोई भी पॉंट हमारे पास ना तो हमारे पास यहां पर मिडल पॉंट लेते हैं तो वह जाएगा हमारे पास ना तो हमारे पास एक हुआ रहा यह ना ही हमके सकते हैं जो यह एस बन यूनियर एसटू है वह आ्यूंग पास नहीं होगा है अप्ञेश पास एक अलिप्ठोर हमें एफ ऐसे कॉनवेक्स एन और अन्य लिंस वह आख बलॉंग स्टु आर रह आर एमकरीज is also a convex in rn यानि हमारे पास दिया हुए s जो है वो convex है और कोई alpha एक number है जो कि r से है तबहुत सो करना है alpha s यानि alpha का multiply s second पर जो हमारे पास आएगा वो भी alpha s convex होगा अब उसको प्रूब करते हैं given that s is convex in s हमारे पास यह दिया हुए convex है let x1 x2 belongs to s क्योंकि convex है तो lambda x1 plus 1 minus lambda x2 हमेशा s में ही s में ही रहेंगे जहां पर lambda 0 से और 1 के बीच में है अब हमने let x पराबर lambda x1 plus 1 minus lambda x2 यहां प्रेंट से x क्या डियोट कर रहा है where x डियोट दा all point of land segment x1 to x2 जो कि x1 जिसे यहां से x1 है और यहां x2 है तो इन पॉंटों को मिलाने बाले इस land के सभी पॉंटों पर lambda की अलग-अलग value रखने पर हमारे पास lambda की कुछ भी value रखेंगे हम जिसे lambda 1 by 2 रखते तो middle point आ जाएगा 1 by 3 रखते तो कुछ इदर का पॉंट आ जाएगा 1 by 4 रखते कुछ इदर का जाएगा इस तरह से यहां पास जो पॉंट होंगे lambda की हर एक value के लिए यह पूरी land segment को सो करेगा तो हमने यह land segment ले लिया land segment x1 to x2 हमने यह ले लिया x पर आपर alpha x1 plus 1 minus lambda x2 अब यहां पर हमने यह भी हमार पास कोई font है उस पर हमने कोई constant का multiply किया तो alpha x इसे तरह alpha lambda x1 plus alpha 1 minus lambda x2 क्यों constant का multiply किया तो अंदर चला जाएगा तो यह lambda बारा जाएगा और यह हो जाए lambda x1 plus 1 minus lambda x2 अपर आपर आप लेंडा s के जो अभी हम होंगे वो किस तरह सक्के होंगे lambda x1 लेंडा x2 इस तरह के अभी होंगे बट लेंडा x बिलोंग्स टू लेंडा s क्योंकि यह lambda का multiply करके हमने एड किया तो लेंडा x सभी जो होंगे alpha s में से बिलोंग करेंगे सो लेंडा alpha x1 plus 1 minus lambda alpha x2 जो यह होगा यह भी बिलोंग्स टू एस करेगा और हमें यह ही सो करना था यह हो गया तो लेंडा s इस आल्सो कॉन्वेक्स सेट सब्सक्राइब करना है इसको कॉन्वेक्स सो करना है इसको कॉन्वेक्स सो करने इगलिफेर्शन चाह सकते हैं लेट x1 y1 बिलोंग्स टू एस एंड x2 y2 बिलोंग्स टू एस हमने x1 x1 y1 क्योंकि जो एस के अभी हो xy के रूप में है तो हमने x1 y1 बिलोंग्स टू एस ले लिया देन xy इकल टू कोई xy लेमडा की हर एक वैलू के लिए कोई x & y मिलते जाएंगे हमारे पास तो लेमडा xy प्लस बन माइनस लेमडा xy x2 y2 यह हमें बिलोंग्स टू करना है तो इसके लिए हमें यह सो करना काफिय होगे x & y जो होगा वो लेमडा की हर एक वैलू के लिए s में बिलोंग करेगा यह सो करना है हम फ्रेंट्स चूब कि x1 y1 and x2 y2 बिलोंग्स टू s so x1 square plus y1 square less than equal to 4 x2 square plus y2 square less than equal to 4 इसको हम start दे देते हैं इसको double start दे देते हैं यह हमार पास दो equation आगे जिनके हमें आगे यूज करना है now x और y क्या है मार पास xy बराबर इसको partition product कर लेते हैं अंदर तो lambda x1 lambda x1 और lambda y1 यह हो जाएगा यहाँ पर multiply करते हैं 1 minus lambda 1 minus lambda x2 1 minus lambda y2 यह हो गया तो इसका हम संब करते हैं तो यह होगा lambda x1 plus 1 minus lambda x2 lambda y1 plus 1 minus lambda y2 यहनी जो x होगा वो इसफ़र में होगा lambda x1 plus 1 minus lambda y2 और y जो होगा वो होगा lambda y1 plus 1 minus lambda y2 इस फार में होगा so for xy belongs to x it is supposed to show that xy belongs to x show करने के लिए क्या show करना होगा x square plus y square is less than equal to 4 यानि कि lambda x1 plus 1 minus lambda x2 का all square plus lambda y1 plus 1 minus lambda y2 का all square is less than equal to 4 so हमने rHS ले लिया इसका अब यह show करने के लिए हमने rHS ले लिया तो यह होगा lambda x1 plus 1 minus lambda x2 का all square plus lambda y1 plus 1 minus lambda y2 का all square अब हमने इस square को खोल दिया तो यह होगा मार पास lambda square x1 square plus 1 minus lambda square x2 square plus 2 lambda 1 minus lambda x1 x2 इस तरह इसको खोला तो यह होगा lambda square y1 square plus 1 minus lambda square y2 square 2 lambda 1 minus lambda y1 y2 यह होगा फ्रेंस अब हमने यहां से x1 square और y1 square वाले में से लेंब्डा क्क्वार कॉममान लेंगे यह वोगा है एक ऐसकडा से प्लेश मुची कॉममान लेंगे यहां लेंगे हैं दोच लेमीदा प्लस y1 डोट y2 यह होगा है फ्राइस हमारे पास हमारे पास हमारे पास x1 प्लस x2 x1 square प्लस y1 square वह क्या है चार सच छोटा है यह दे होगा है x1 square plus y1 square less than equal to 4 तो इसका यूज करके हमने ये बड़ा number ले रहे हैं यहाँ पर इस number के जगे हम बड़ा number यूज कर रहे हैं तो less than equal to sign जाए क्योंकि यहाँ पर हमने बड़ी संक्या रख रहे हैं इस से बड़ी संक्या यहाँ पूट कर रहे हैं तो 4 lambda square इस तरह x2 square plus y2 square is less than equal to 4 तो यहाँ पर भी हमने 4 into 1 minus lambda square यह हो गया यहाँ पर हमने इसके value for put कर दी देन जो बचा मार पास 2 lambda 1 minus lambda x1 x2 plus y1 y2 now x1 plus x1 dot x2 plus y1 dot y2 less than equal to 4 फूर यह 4 है यहाँ r square र होता तो र से कम होता यह x1 dot x2 plus y1 dot y2 less than equal to 4 by language inequality यह फ्रेंस language inequality को हम प्रूव भी कर सकते हैं यहाँ इसको हम सो करेंगे अभी कि x1 dot x2 plus y1 dot y2 less than equal to 4 कैसे आजा है यह सो करने के देखते हैं अब फ्रेंट 2 so that x1 dot x2 plus y1 dot y2 less than equal to 4 अब हम यह सो कर रहे हैं तो x1 minus x2 का hollow square plus y1 minus y2 का hollow square greater than equal to 0 क्योंकि दोनों ही square हैं तो यह तो 0 होंगे यह 0 से बढ़े होंगे 0 छोटा नहीं हो सकता क्योंकि यह negative हो x1 minus x2 यह positive हो कोई effect नहीं पड़ेगा क्योंकि जो square है उसको हमें इसा positive बना देगा तो यह हमें greater than equal to 0 होंगे तो इसका हमें square खुल दे तो यह होगा x1 square plus x2 square और इसका square खुल दो x1 square plus x2 square minus 2x1 x2 यह लिग दिया हमने इसका square खुल दो y1 square plus y2 square minus 2y1 y2 greater than equal to 0 2y1 y2 को हमने एक साल ले गए यह इदर ले गए यह हम कहे रहे हैं तो इदर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा पहले हम इसको लिख रहे है x1 square plus x2 square x1 square plus y1 square यह x1 square plus y1 square plus x2 square y2 square यह आगा हमारे पास तो फ्रेंस यहाँ से 2 common ले लिए हमने यह होए x1 x2 plus y1 y2 अब फ्रेंस यहाँ पे x1 square plus y1 square क्या था हमारे पास वह हमारे पास पहले भी 4 था यहाँ से x1 square plus y1 square less than equal to 4 और x2 square plus y2 square less than equal to 4 तो इसी condition का में यूज करके हमने यहाँ यहाँ पर फूर पूर्पट कर दिया तो यह हो गया y1 plus y2 2 y1 plus y2 plus x1 x2 is less than equal to 8 यह हमारे पास conditions थी तो हमारे पास two का हमने डिवाइट करते हैं तो यह होगा है यह जो कंडिशन है यह भी फोर से छोटी है तो यहां पर हमने फोर पूट कर लिया तो यहां पर फोर पूट करने पर टूल मन माईनिस ले रहा है अब फूर आम प्लेगे से इसे पीकोट घुट चाहिए और खरियो ओना यह सो कर दिया कि यह जो क्विल्टी फूर्ग से छोटी है तो यह हमें सो करना था तो हम कह सकते हैं कि जो S है वो हमारे पास कॉन्वेक्स है सो S is कॉन्वेक्स अब मैं पढ़ना है CLC of two points यह हमारे पास CLC होगा वह होगा X equal to lambda X1 plus 1 minus lambda X2 CLC क्या होता? Convex linear combination तो यह होता है हमारे पास CLC of two points X1 plus X2 के लिए हमारे पास lambda X1 plus 1 minus lambda X2 जहां 0 less than lambda less than equal to 1 यह हमारे पास जो होगा यह land segment होगा हमारे पास जो जोईनिंग X1 and X2 को जो जोईन कर रही होगा यह हमारे पास CLC of two points होगा है now of CLC of M points X बराबर कोई भी हमारे पास points होगा CLC का Convex linear combination के कोई points होगा वो इस तरह से होगा X equal to X1 alpha 1 plus X2 alpha 2 plus dot dot X and alpha n जहां पर where alpha 1 plus alpha 2 plus dot dot alpha m equal to 1 alpha i greater than equal to 0 i equal to 1 to M this gives all optimal all the points inside and on the end dimensional graph कोई भी graph होगा उसके जो अंदर के point होगे और जो graph के boundary भी पॉंट होगे उन सारे point को यह हमारे पास दे देगा लेंकि लेंड़ा 1 alpha 1 alpha 2 जो अलग अलग वह लोंगे उसके लिए देगा अब हम तोरह पढ़ते हैं फ्रेंट यह तोरह में अब प्रूफ करते हैं फ्रेंट फ्रेंट एबरी CLC point of S in S CLC point जो है उसके x1, x2 जो भी point होगे यहां पे यहां पे x जो point होगे वो सभी हमारे पास S में है दो this then this result is true for n equal to 2 then S is also convex क्योंकि हमारे पास यह जो condition है यह condition हमारे पास convexity condition है अगर यह हमारे पास convex point जो होंगे वो हमारे पास S में है तो वो हमारे पास convex हो गई अब only part आता है friends only first we will show this result by mathematics induction इस result में क्या करना है हमेरे पास कोई CLC point होंगे उसको convex proof करना है तो इसके लिए हमें we will show this result by mathematics induction के method लेंगे for k ब्राबर 2 k ब्राबर 2 के लिए क्या होगा x ब्राबर x1 alpha 1 plus x2 alpha 2 यह friends उसी में होंगे जहांपर alpha 1 plus alpha 2 equal to 1 होगा क्योंकि S यह हमारे पास इसलिए होंगे क्योंकि S से वो हमारे पास convex है यह हमारे पास imply करेगा कि S जो है convex है क्योंकि यहीं convex की definition होते है now let us assume that the result true for x ब्राबर k अब हमने यह assume कर लिया है कि जो result है कि जो k ब्राबर mk n ब्राबर k के लिए हमारे पास यह condition true है तो इस condition में हमने मान लिया इस रिजल्ट को ट्रूप सो करना है आई इसका मतलब है हम सो करना चाहते है वो है एक्षप ब्राबर k के लिए इस रिजल्ट को हमने ट्रू मान लिया है तो हमें ब्राबर k प्लस बन के लिए इस रिजल्ट को ट्रूप सो करना है आई इसका मतलब है हम सो करना चाहते है वो है एक्ष ब्राबर एल्फा ब्राबर एक्सण प्लस अलफा ट्रु एक्स टू डॉट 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 एल्फा के एक्स-क свобод प्लस झाड़्वर कब कमाने दूंत यह तो हमार यह अगर हमें क्या टो है प्लेस्ट रखते हैं हमने दूर्ण थैक जो रघते हैं में इसक्षाइन ऐसाफेल पॉम्छ मेंखता कि वकल बघ्यत को अगरिका TW ले ले लिए तो हमारे पास alpha k x से बच जाएगा जो कि x में बिलोंग करेगा then result is true क्योंकि हमने इसके alpha 1 plus alpha 2 dot dot alpha k plus 1 equal to 1 हो गया हमारे पास now let us assume that 0 less than alpha k plus 1 less than 1 हमने assume कर लिया क्योंकि ना तो हमने 0 मान रहे हैं उसके बीच में कोई alpha k plus 1 को assume कर लिया है तो हमने इसके 1 बीच में क्या है तो 1 minus alpha k plus 1 with 0 नहीं होगा क्योंकि यह 0 से छोटा है तो x पराबर हमने 1 minus alpha k plus 1 का multiply कर दिया यहां पर है और alpha 1 x1 plus upon 1 minus alpha k plus 1 क्योंकि प्रक्राइब कर लेंगे तो यह LCM आएगा LCM लेंगे कट जाएगा यह 1 minus alpha k plus 1 dot dot 1 minus alpha k plus 1 और alpha n तक alpha n xn और जो अगली तर्म थी alpha k plus 1 x k plus 1 इसको उमने लिव कर दिया अपरे हमने यहां पर alpha i upon 1 minus alpha k plus 1 इस टर्म को हमने बीटा i मान लिया इस टर्म को बीटा i मान लिया तो हम यह कह सकते हैं इस टर्म को सभी यह alpha i alpha 1 upon alpha k plus 1 1 है से हमने चलते हुए alpha k 1 minus beta k plus 1 और यहां पर x1 और xk तो यह होगा है beta 1 xk 1 beta 1 x1 plus beta 2 x2 dot dot beta k x2 belongs to s यहां पर हमने यह कर लिया नाव यह हमने 1 minus alpha k plus 1 का multiply किया और यहां पर अलग से हमने constant दिखा दिया है तो हो गया x1 minus alpha k plus 1 और इसको हमने एक अलग से y दे दिया है इस फूल ठर्म को हमने एक y अलग से पॉंट दे दिया y तो यह हो गया y plus alpha k plus 1 x k plus 1 यह हो गया अपर अगर हम दोनों को जोड़ना तो sum हो जाए 1 which is the clc of two points यह दो points का linear convex linear combination हो गया so since तो हम कैसे लगते हैं जो कि हमने x और k plus 1 के लिए भी हमें clc प्रूब कर दिया so s is convex यह हमें प्रूब करना था अपरेंस अगली definition आती है वह हमारे पास extremum point अपरेंस extremum point क्या होता है a point x is set to be extremum point यह vertex जो होता है of a feasible set s of a LPP if any two distinct point x can be expressed as x पराबर alpha x1 plus 1 minus lambda 1 minus alpha x2 यहने कि इस condition को जो satisfy कर रहा होगा वह point होगा हमारे पास extremum point होगा Hello friends आपका हमारे तर्म में स्वागत है आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो linear programming problem फ्रेंस सबसे पहले हम देखते है linear programming problem होती क्या है linear program problem कहते हैं इन problem P कोई हमारे पास problem दी होगी problem P if the objective function f and g g हमारे पास constraint है for all g are linear then the problem P is called linear programming problem और अगर यह हमारे पास f and g linear नहीं है तो इस condition में हम कहेंगे वह problem होगी वह non-linear program problem होगी अब फ्रेंस यहां पर हमारे पास दो आहें हैं दो बड़ा है objective function and हमने जो g को वोला वो constraint यह क्या होते हैं अब यह देखते हैं फ्रेंस objective function क्या होता objective function the function which have the maximize or minimize optimize नहीं have . ना हूल रहे पास function optimize किए जाता है is called objective function and कोई भी हमारे पास function दिया होगा जिसको हमिनमум पूचा हो और maximum पूचा होगा वो function होगा हमारे पास objective function कर लाए गा फिस जो भी हमारे conditions दी होंग दी यह हैं जिस तरह हैसको कोई LPP यह मैक्सिमम और मिनिमम दिया होगा हमारे पास CTX यह तो हमारे पास होगा object function और साथ मैं हमारे पास कुछ condition दिए होंगी जी जे X less than equal to 0 जी जे X greater than equal to 0 जी जे X equal to 0 कुछ इस तरह कि हमारे हमारे पास condition दिए होंगी जो वो condition वो condition होंगी वो हमारे पास construct the registration on the variable जो variable जो हमारे पास condition दिए होंगी GI आई बलाव 1 to M is called constraint अब फिर इस हमारे पास आता है feasible region feasible region क्या होता है कोई एक set होता है जिसमें X ऐसे पॉंट को कह सकते हैं या ऐसे set में ऐसे पॉंट होंगे जो कि हमारे पास RN से होंगे और जी जे X less than equal to 0 यानि जो जो भी हमारे पास condition दिए होंगी यह फिर इस हमने एक कुछ के लिए ले लिए कि जी जे X थी वो सारी condition less than equal to 0 थी अगर greater than equal to 0 वाले होंगी तो जी जे X जे greater than equal to 0 जो भी condition होंगी उसको satisfy कर रहा होगा इसका मतलब जो भी हमारे पास जी जे X जे less than equal to 0 अगर हमारे पास constraint जी जे X greater than equal to 0 हो तो वो वाले condition होगी उन condition को satisfy करेंगे points वो point होंगे वो हमारे पास feasible region कहलाएंगे then S is called the feasible region if X not belongs to S if X belongs to if X belongs to S and not equal to 0 which optimize maximize maximize or minimize our objective function is called optimal point और optimal solution friends जानि कोई हमारे पास जो point होगा जो की इसका point होगा S का point होगा और उस function पे है उस point पे हमारे जो function की value होगी fx की value जो objective function है इसकी value maximum होगी या minimum होगी वो point हमारे पास कहलाएगा optimal point और जो हमारे पास जो value आएगी वो होगे optimal value या optimal solution होगा optimal solution अब the problem P is called classified into two parts जो problem P होगी उसको दो बार्टम डिवाइड कर सकते हैं फर्स्ट होगा linear programming problem LPP और सेकंड होगा non-linear programming problem अब linear programming problem की definition पहले ही पड़ चुके इन problem P if the objective function f and g for all g are linear then the problem P is called linear programming problem otherwise non-linear programming problem फिर्स अब आता है हमारे पास standard form of LPP कोई हमारे पास linear programming problem होगी उसकी standard form क्या होगी optimization function may be maximize और minimize जो objective function optimization function होगा हमारे पास या objective function कहीं से वो या तो maximum में दिया होगा या minimum में दिया होगा और RHS of all constant greater than equal to zero यानि फिर्स हमारे पास इस तरह कोई condition होगी अब यह लिए हमें यह एक ब्राव बी तो जो बी में जो भी constant होंगे बी में जो भी constant होंगे वो greater than equal to zero होंगे तो उस condition में हमारे पास यह कर्दिशन हो जाएगी और अगर all variable must be non-negative all variable यानि कि जो x1 x2 जो भी variable होंगे हमारे पास वो greater than equal to zero होने चाहिए all constant are an equation जो हमारे पास equalities होंगी उसको हमें equation में change करना है उसके पास जो form आएगे मारे पास वो आएगे standard form वा LPP अब हम किसी LPP को change करके देखते हैं फ्रेंट्स हमारे पास यह problem है maximum z equal to 2x1 plus x2 और जो constant वो दिवा है हमारे पास x1 plus x2 less than equal to 1 2x1 plus x2 greater than equal to minus 4 x1 greater than equal to 0 x2 less than equal to 0 अब हमारे पास इसको मैं find standard form नकालने हैं इसकी तो इसको solve करते हैं तो हमारे पास पहली condition क्या थी हमारे पास condition थी पहली जो हमारे पास objective optimization function may be maximize or minimize जो optimization function है फ्रेंट्स वह मैक्सिमम होना चाहिए या minimum होना चाहिए तो मैं यह हमारे पास object function है वह maximum है पने पास z equal to 2x1 plus x2 और अगली condition फ्रेंट्स वह हमारे पास rhs of all constant greater than equal to 0 अब हम देखते है rhs of all constant देखते हैं तो यहां पर देखते है minus 4 यह negative है तो इसको मैं positive बनाना होगा तो पहले यह तो positive ही है तो यह होगा x1 plus x2 less than equal to 1 and 2 इसमें minus का multiply करके इसको plus बना लेते हैं तो जाएगा minus 2x1 minus x2 less than equal to क्यों sanction हो जाएगा minus का multiply कर रहे है 4 यह होगा फ्रेंट्स हमारे पास अब अगली जो condition हो हमारे पास all variable must be non-negative all variable must be non-negative अब हमारे पास यहां क्या दिया हुआ है x2 less than equal to 0 यानि कि हमारे पास non-negative नहीं है यह negative आ रहा है तो x2 को हमें negative बनाने के लिए x2 dash हमारे पास define कर देते हैं let x2 dash equal to minus x2 यह है तो हमारे पास यह minus x2 dash ब्राबर minus x2 है तो इस इस condition से हो गए x2 dash क्योंकि यह negative होगा तो x2 क्या है हमारे पास negative minus x2 क्या हुजाएगा पोजेटिव तो x2 dash greater than equal to 0 यह होगा है हमारे पास अब यहां पर यहां पर भी x2 है वहां पर x2 dash minus x2 dash से replace कर देना है तो यह करेंगे maximum z equal to 2x1 minus x2 dash subject to यह constant है वह हो जाएगे 2x1 sorry x1 यह x2 minus x2 dash से हो जाएगा तो minus x2 dash less than equal to 1 और और 2x1 plus x2 तो 2x1 और यह x2 plus x2 जाएगा यह minus x2 dash less than equal to 4 यह होगा है तो और होगा हमारे पास x1 greater than equal to 0 x2 greater than equal to 0 अब यह हमारे पास third condition हमने satisfy करा लिए इसके लिए अब fourth condition है वह हमारे पास all consistent are in equation अब हमें जो consistent है हमें इनको equation में change करना होगा तो equation में change करने के लिए क्या करेंगे हमें यहाँ पर select variable जोडने होंगे अगर फिरस यहाँ पर greater than equal to equal to x1 minus x2 dash अब select variable यहाँ पर s1 जोड़ेंगे यहाँ पर s2 जोड़ेंगे select variable जोड़ेंगे वह s1 and s2 है तो उसके corresponding optimization function होगा वह होगा 0s1 प्लस 0s2 फिरस select variable इस तरह जोड़ेंगे कि उस object function हो उसके value पे कोई भी effect ना पड़े तो इसके लिए हम जीरो से multiply कर देते हैं उसको और subject to condition हो जाएंगे मार पास x1 minus x2 dash plus s1 equal to 1 and x2 x1 minus x2 dash plus s2 equal to 4 and जो भी select variable है वह भी greater than equal to 0 होगे तो यह होगा है मार पास x1 greater than equal to 0 x2 dash greater than equal to 0 s1 and s2 greater than equal to 0 यह होगे यह हमार पास standard form आचके इसकी हेलो फ्रेंड्स आपका हमारे चनल में स्वागत हैं आज जो हम पढ़ने वाले हैं वह अपने पास algebra of divided difference कि अलजब्रा पढ़ चुके हैं कि divided difference क्या होता है अब उसके हम कुछ algebra दो कि उससे पढ़ेंगे अब इसमें पहला रहता है दा divided difference of the product of a constant and a function is equal to the product of a constant and divided difference of the function यानि कि divided difference से constant से multiply होके function का constant और function का divided difference है वह होगा हमारे पास constant divided difference of fx where c is any constant second prove करेंगे हमें the divided difference of the algebraic sum of any two function कोई भी दो function होंगे उनका हम जो sum होगा उसका divided difference लेंगे इस the algebraic sum of the individual divided difference है यानि कि जो अलग-अलग से जो divided difference होगा उनका उनका जो algebraic sum होगा इसका यह हो गया और थर्द जो हम प्रूव करेंगे वह है इस तरह के फंक्षन है वह हमें इससे प्रूव करना है कि वह c1 del fx c1 divided difference of fx plus c2 divided difference of gx यह प्रूव करना है फिर सम इनको प्रूव करते हैं तो सबसे हम थेले प्रूव करते हैं प्रूव फुर्श्ट क्या है हमारे पास यह दा डिवादे difference of a product of the product of a constant and function यारीक हमार पास फंक्सटन और constant है उसका product है यह हमारे पास तो यह हमारे पास dell c.fx equal to c dell डिवादे difference को घर ली बूर रहे बहुत है यह हमारे पास तो इसको सॉल्व करना है हमें तो बाई लेटेस हमें लेटेस क्या है डाइल डॉट सी एफ एक्स यह फ्रेंट्स हमें लेए हमें इस इसको मान लेते हैं लेट एफ एक्स वराबर सी एफ एक्स यह मान लिया और फ्रेंट्स यहां पर हमने एक्स की कोई कोई दो वैल्यू लेंगे हमें अपर यहां पर ले एक्स वराबर एंड एक्स वराबर बी दो वैल्यू है हमारे पास है वहां पर हमें डिवाड़े डिफ्रेंस रिकालना है तो यह हो fb upon b minus a अब यहां पर f a क्या होगा फ्रेंट्स यहां पर fx परावर क्या एगा c small fx तो यह हो जाएगा मारे पास c और यह हो जाएगा fx minus c dot fx upon b minus a अब फ्रेंट्स यहां पर सकते हैं तो होजाएगा c यह होजाएगा f a minus fb upon b minus a यह हो गया फ्रेंट्स हमारे पास अब जब फ्रेंट्स यहां गया तो इसको हम equation number one देते हैं अब हम रहे इस व्रेंट्स करते हैं रहे इसके हमारे पास c dot del fx यह देल fx क्या होता हमारे पास यह फ्रेंट फ्रेंट्स जो होगा वह मारे पास क्या होता है यह fb minus f a point वह है बी माइनस ए और यह वह सी का मुल्टिप्लाई कर दें तो c divided difference of fx equal to c c का मुल्टिप्लाई होगा है यहाँ पर सोरी फ्रेंट्स f यह यहाँ पर हमने यहाँ पर f a b है f a है तो f b f a यह होगा f b minus f upon b minus a यह होगा है है और यह question number two question number first and two दोनों equal है so question number first क्या है हमारे पास से divided difference of capital fx capital fx क्या है divided c fx तो इसको कर सकता है कि divided difference c fx equal to c divided difference of fx hence proved है अब फ्रेंस हम second theorem prove करते है second क्या था हमारे पास second that divided difference of the algebraic sum of any two function is the algebraic sum of their individual divided difference इसका मतलब है divided difference of fx plus gx equal to divided difference fx plus divided difference gx यह prove करना है तो solve solve करते हैं तो by lhs हमने lhs ले लिया डेल कि डिवाड़े डिप्रेंस fx plus gx यह लेट अब हमने यहां पर माल लिया है fx plus gx equal to capital fx जो पहले माले था उसी तरह हमने यह माल लिया है अब फ्रेंस capital fx माल लिया तो इसका divided difference क्या होगा और कोई दो पॉइंट माल लिये लेट x बराबर a and x बराबर b any two point तो पॉइंट और यहां a equal not b difference क्योंकि अगर a equal b होजाएगा तो divided difference नहीं होगा मारे पास तो यह होजाएगा del divided difference of fx बराबर capital f a capital f a minus sorry capital f b minus capital f a upon b minus a difference यह f x बराबर यह है तो अमारे पास हम जासर लिख सकते हैं fb बराबर… इस equation से question number first दे दे तो тов है balls a minus bir a parcel a जी आ यह लिख सकते हैं यह बराबर तो fv minus this b यह लिख सकते हैं और fal bar लिख सकते हैं इसको सिजाए प्रशन इंस इन फच्पलस of ga यह यह दोनू वैस यह हो जाएगा हमारे पास fb की value हो जाएगी तो यह हो जाएगा fb plus gb अब इसकी value रखने हैं हमें हमें रिखने हैं यहां पर gb minus g a यह है यह लिख सकते हैं इसको यह क्या होगा हमारे पास यह क्या दिवादर डिफ्रेंस ओप f डिफ्रेंस ओप fx है यह वहारे पास मिरह में मैं इसको इसको एकुने इए दॉल लेंगे ए बार पास इनुपरस इस स्मॉल फ प्ल स डशाल डिफरेंट और यह तो हमने प्रूब रिफरेंट्स यह तो हमte ex यहां पर यही हो गया तो ुद्ध अब यहां पर एक ज़िए क्या हमारे पास फेब्राबर क्या था हमारे पास इसके अथा पीफ प्लस जीए यह जाएगा अचैंफ फ्लसलिए ऊ bidding कूल टू झाया है कि डैल फ्लसलिख या कि किषीвор सकते हैं रौष को यह पूर्च क्यूंनेद x value इस थी हमारे पास यह arbitrary तो इसको लिख सकते हैं del fx plus gx equal to divided difference of fx plus divided difference of gx यह जो कि मैं प्रूव करना था अप्रेंस मारे पास जो थर्ड के स्था वो था अपने पास that divided difference of a linear sum the divided difference of a linear of the linear sum of two function is the linear sum divided differences यह हमारे पास linear sum का divided difference निकाल आ तो वह यह निकाल लोग करना है तो इस को प्रूव करने के लिफ्रेंस क्या कर सकते हैं अ थर्ड थर्ड प्रूव कर रहे हैं तो लेट के वह एक्पीटल fx ब्राबर जो हमारे पास function दिया उसको माल लेते हैं C1 f x plus c2 G x then by definition definition divided by definition के reference डेल B FA हम यहां पर डेल भी लिखने रहे हैं क्यों लिखने के नहीं होती है मारे पास यह हो गया देल यह ते हो गाया डिफोर्ड बराबर f v माईनिस एफ एपॉन वे मायनस शिए हो गए और फ वन्हें ड कर देने तो अब अचया यह पर आगले देना यह बर न सोटेगे अफаз है यह पर यह बरेलोगन को स्वेमें टो गया है यह पास यह नास और ऑफ वे अ माइनस क्योंकि मैनस का मल्टिप्लाइ होगा तो ही माइनस हो जाएगा C2 GA एपॉन B माइनस ए यह होगाे friends अब यहां से हम C1 कोमन ले लहें और C1 कोमन ले लिए यहां से यह हो जाएगा FB- F A एपॉन B-A प्लस यहां से C2 कोमन ले लाएं दोनों में से तो यह गर होगा इसको प्लस लिए सब्सक्राइब करना था वह हो जायगा मघ पास प्रूब करना था वह सब्सक्राइब अगर जैसे यहां पर हमने निकाल लिया था कि Fx के लिए हमने निकाल लिया था अब एक ही जगे X रखेंगे तो हमारे पास यही फोर्मूल आ जाएगा रिखेंगे तो कि यहीं निकाल ले जाते हैं और उनके कुछ कुछ यूज पढ़े थे उनकी कुछ प्रोपर्टी जमने पढ़े थी आज हम पढ़ रहे हैं तो उसे एक्जांपल पढ़ेंगे इस वीडियो में तो पहला एक्जांपल है वाइं मीन ओफ न्यूटर्स डिवाद डिफ्रेंस फॉर्मुला फैंड वैल्यू अफ्टू एफट अब फ्रेंट यह दी होई है मारे पास अब हम इसको सॉल करते हैं फिर इसको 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 इस x0 x-x0 x-x1 divided difference of double divided difference होता था fx0 का इसी उसी फॉर्मूलिया हमने यह बेर रिपूट कर दे तो fx ब्रावर हो गया f4 x-x4 divided difference of 5 f4 plus x-4 x-5 divided difference का square double divided difference हो जाएगा यह और f4 x-4 x-5 x-6 उसके बाद triple divided difference हो जाएगा वो जाएगा f4 इसका और इसी तरह से formula आगा हमारे पास अब प्रेट्स हमें इसके लिए पहले table बनाते हैं क्योंकि table बनाने पर हमें इनमें divided difference f4 की divided difference का square f4 divided difference का cube f4 की value निकाल पाएगे तो इसके table बनाने के लिए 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 हमने यहां पर divided difference of fx divided difference of double divided difference of fx triple divided difference of fx and fourth difference of fx यह निकाल ले पर आपके लिए फूर फाइब लिए है फूर फाइब टैन इलेवन थर्टिन तो उनको यहां पूट कर लेते हैं 4, 5, 7, 10, 11, 13 यह हो गया अपर इस इस पर एफ एक्सी वैल्यू दिए है 48, 100, 294, 900 और यह सारे वैल्यू हम यहां पूट कर लेते हैं यह हो जाएगा हमारे पास fx वैल्यू यहां पर थिया अपने पास 48, यह थी 100, यह थी अपने पास 294, यह थी 900, यह 1210 और 2028 यह वैल्यू थे फ्रेंस हमारे पास अब हम फिस्ट बाइद दिफरेंस निकलते हैं तो फिस्ट बाइद दिफरेंस यह यह थी क्या करना होगा 100 माइनस 48 तो यह हो जाएगा 52 यह हो जाएगा यहासे 100-48 divided by 5-4 तो यह हो जाएगाँ यहां पर 52 22 इसे तरह यहां पर क्या दो 294-100 तो सब्स kalian इसे इसपर इसमें से को माइनस किया दिवाइदन ना इसटरह इसमें से इसको माइनस किया related तिन माइनस से और थी दो तो इस तरह यहां से किया तो यहां पर हुँड़ाइग Suppose 310 और यहां पर क्या तो यह हो जाएगा हमारे पास 409 अब फिर सेकंड डिवाइड डिफरेंस निकालते हैं तो सेकंड डिवाइड डिफरेंस के लिए क्या करना होता है हमें 97-52 ंने इस फार दो कंता लेकर चलना है इसको बीच वाले को ख़या देना है नेश्टर में 10-5 कर देंगे यहां पर किया 97-52, 97-52 divided by 7-4, equal to यह हो जाएगा 15, इस तरह यहां पर किया हमें तो 202-97 divided by 10-5, तो फ्रेंट्स यह हो जाएगा मारे पास 21, इस तरह 310-202 divided by 11 upon 7, तो यह हो जाएगा मारे पास 27 और यह हो जाएगा फ्रेंट्स इस तरह 33, अब यहां डेल क्यों निकालते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास 21-15 divided by 10 upon 4, तो यह हो जाएगा अपने पास, फ्रेंट्स वन यह भी बन और यह भी बन और डेल फूर जाएगे वह सभी 0 हो जाएगा, अब डेल फूर निकालना उता है वन बन नहीं होते हैं अलग-अलग होते हैं डेफेंट्स होते हैं तो यहां पर जो होता उसमें से इसको माइनस करते हैं डेलड़ वाई 11-4 करते हैं यह हो जाएगा और यह भी 0 है फिर्स यहां पर यह जो फॉर्मूले आ चुके हैं यह इसमें पुट कर देनी है तो यह हो जाएगा fx equal to 48 f4 equal to 48 plus x minus 4 divided difference of f4 plus x minus 4 divided difference of f4 कर दो 52 plus x minus 4 x minus 5 x minus 4 x minus 5 double divided difference of f4 तो यह हो जाएगा 15 15 plus x minus 4 x minus 5 x minus 7 and multiply by 1 यह 1 हो जाएगा तो फ्रेंश यह f x प्राबर आपर आगे हमारे पास अब हम इसको ओर solve करें तो यह हो जाएगा हमारे पास इसको solve करने पर फ्रीते हम देखते हैं यह जाएगे हमारे पास value जो आएगी एक्स क्यूब में आएगी तो यह होजाएगा एक्स स्क्वार इसको सॉल्व आप कर सकते हूं मैंके सीधा वे लिख रहा हूं एक्स स्क्वार एक्स माइनस वन यह सॉल्व करने पर जाएगी अफ्रेंस हमार पास पूछा क्या एफ तो इसमें लेक्स पोचा एफ हो जाएगा एफ एट पूछा है तो वो जाएगा थीओं यह वैल्य आप यहां पूट करके चेक भी कर सकते हुआ हलो फ्रेंट्स आपका हमरे चन्रेल में स्वागत हैं आज जो कि पढ़ने वाले हैं वह संप्रोपरटी और of divided difference divided difference क्या होता है और उसकी कुछ algebraic properties हम पढ़ चुके हैं friends जो प्राणी वीडियो में आपको दिखने को मिल जाएगी अब हम पढ़ते हैं properties of divided difference पहली property यह जो जो हम पढ़ रहें पहली property यह है first property the value of divided difference is independent of the order of the argument IE अथ्वा इसका मतलब यह है divided difference is symmetric function of their arguments यानि कि हमार पास कोई divided difference होगा वो हमारे जो उसका क्रम होगा उसके उसे independent होगा उस पर हमारे पास dependent नहीं होगा जैसे friends प्रूफ करते हैं इसको प्रूफ इसको प्रूफ प्रूफ करते हैं तो लिए लिए लेच यह लिए लिए लेचा मेच अधिए लिए लिए आसफसरगई दूख नदेख Bet Aquac is a function and divided difference so डिफ्रेंस ऑफ fx फ्रेंस दिफ्रेंस निकालते हैं तो यह जो डिफ्रेंस होगा x0 and x1 यह निकालते हैं यह मार पास क्या होता है fx1 – fx0 upon x1 – x0 यह इसमें दोनों तरब से – common ले ले हैं उपर से – common ले हैं नीचे से – common ले ले हैं štosb-, 50-70PS कुल कि यहां पर S 놓 हो है सकते हैं मगलसे की तो सब्सक्राइब टो पर यहां पर आपने कने сумme में देखा लतने इसको उसको कुछ भी हो हम उसको लिख सकते हैं यह इसको हम क्या लिख सकते हैं इसी को कि अगर हम लिखना चाहे तो यह हो जाएगा यहां इससे को लिखना चाहिए तो fx1 upon x1 minus x0 minus अगर यहां से इसमें से minus common ले लें तो यह हो जाएगा fx0 और यह x1 minus x0 आएगा अगर minus common ले तो यह plus हो जाएगा और x0 minus x1 यह हो जाएगा फ्रेंट्स यह फ्रेंट्स इसको हम क्या लिख सकते हैं यह तो हमने इसके help से लिखा है और इसके help से लिखना चाहिए तो यह हो जाएगा fx0 upon x0 minus x1 plus fx1 upon fx1 upon x1 minus x0 x1 minus x0 आफ्रेंट्स यहां पर हमने से करम चेंज हो गया लेकिन जो हमारे पास value थी वो सेम रहेगी यह हो गया अब फ्रेंट्स now 4 x equal to x1 x2 and x3 यहां 3 के लिए लेने तो हम यहां पर x0 ले देते हैं x0 x1 x2 यहां इसके लिए देखते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास fx0 x1 x2 equal to यह क्या होता है फ्रेंट्स यह होता है हमारे पास fx2 x1 minus fx1 x0 यह इसको हम यह भी लिख सकते हैं क्रम चेंज नहीं होता इसके तो क्रम चेंज करते हैं x1 x2 लिख सकते हैं और इसको 0 1 कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि हम एक पहले देख चुका है क्रम चेंज करने से कोई फरक नहीं पड़ता है अपोन यह हो जाएगा x2 minus x0 यह हो गया तो इसको हम लिख सकते हैं fx1 x2 upon x2 minus x0 minus fx0 x1 upon x2 minus x0 अब फ्रेंट्स यहां से हम बन अपोन x2 minus x0 common ले लिए हमने और common लेकर हमने fx1 and x2 value put कर रहे हैं तो fx1 x2 value क्या आएगी जैसे इसके coding आएगी जो आज आएगे हमारे पास यहां से कर value put करते हम तो जो जाएगा fx2 minus fx1 upon x2 minus x1 minus fx1 minus fx0 divided by x1 minus x0 यह हो जाएगा अब फ्रेंट्स यहां से हम क्या कर सकते हैं इसका हम lcm ले रहे हैं तो lcm आ जाएगा यहां पर इसका lcm ले रहे हैं तो यह तो 1 upon x2 minus x0 रहे गाए बार जो अंदर का lcm आया वो x2 minus x1 and x1 minus x0 आ गया तो x2 minus x1 का divided किया तो यह हो गए x1 minus x0 multiply by fx2 minus fx1 तो इसे multiply क्या तो यह हो जाएगा मारे पास x1 fx2 minus x1 fx1 यह हो जाएगा फ्रेंट्स अब इस पर x0 से multiply क्या तो माइनस का माइनस का साइन से multiply करें तो यह हो जाएगा प्लस साथ में यहां पर x0 आएगा यहां पर पहले multiply करें तो x2 x2 fx1 और आगे जो टर्म हैंगी वह आएगे मारे पास फ्रेंट्स यह अपर लिख रहें हो टर्म्स को तो x2 यह minus और minus multiply plus हो जाएगा तो plus x2 sorry x2 fx0 अब x1 का multiply करें तो minus minus plus हो जाएगा यह हो जाएगा plus x1 fx1 and minus minus and minus 3 multiply तो minus रहेगा और यह हो जाएगा x1 fx0 यह हो जाएगा मारे पास फ्रेंट्स अब है फ्रेंट्स हम यहाँ पर देखते है fx0 का का पर है fx0 यहाँ पर रहें लाइस्ट में पर पास यहाँ पर रहा है x0 यहाँ पर रहा है तो हमने fx0 को मएन ले लिए तो जाएगा वन अ पोन x2 minus x1 यहां हो जाएगा पहले fx0 को मनले तो fx0 तो उसके साथ बच गया हमारे पास x2-x1 x2-x1 and divided by x2-x1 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 यह और यह बाएगा यहां है x1-x0 यहां यह यह हो जाएगा अब फ्लस अब इसके हमने fx1 वाली टर्म को मनले तो fx1 वा टर्म को मनली हमने तो हमारे पास क्या बच गयाJe vous तो यह बच गई हमारे पास अंदर यहां पे x1 रोह माइन का है यहां पे हमारे पास x0 यह तो x0 minus x1 और भी हमारे पास term है यह आगया हमारे पास यह x2 plus है लेकिन यहाँ पर दिख दें x1 minus है plus x1 minus x2 यह 1 है यह आगया फ्रेंट्स हमारे पास हो divided by x2 minus x1 and x1 minus x0 प्लस इस वार हमने fx2 while term commonly तो fx2 while term commonly हमने तो यह बच गया हमारे पास x1 minus यहाँ तो x1 बच गया है यहाँ से और यहाँ से हमारे पास minus x0 divided by x2 minus x1 and x1 minus x0 यह आगया हमारे पास अब इसको क्या लिख सकते है फ्रेंट्स यहाँ पर देखते हैं x2 minus x1 से x2 minus x1 कट जाएगा तो यह हो जाएगा fx0 divided by यहाँ पर क्या कर सकते हैं फ्रेंट्स x0 यहाँ से minus common ले और यहाँ से minus common ले तो यह हो जाएगा वारे पास x0 minus x1 and x1 minus x2 यह हो जाएगा इसको फ्रेंट्स हम यहाँ पर लिख रहे हैं तो यह हो जाएगा वारे पास fx0 upon x0 minus x1 and x1 minus x2 यह आ गया अफ्रेंट्स यहाँ पर fx1 वाले में हमें हमारे पास कटेगा तो कुछ नहीं लेकिन अगर जैसे हम यह करते हैं fx1 x0 minus x1 तो यह कट जाएगा हमारे पास इसको अलगा टर्म में डिवाइड कर लेते हैं तो यह हो जाएगा मारे पास प्लस इसका तो अंदर मल्टिप्लाई होगा यह हो जाए बन अपॉन x2 minus x0 and divided by इससे होगा पूरी टर्म से और यहाँ पर होगा fx1 और प्रेंट्स अब पहले हम इससे कर रहे हैं तो x0 minus x1 से मल्टिप्लाई किया इसका और इसका तो यह हो जाएगा मारे पास x0 minus x1 कर जाएगी यह और यह हो गया x2 minus x1 और यह हो गया मारे पास हाँ यह हो गया और प्लस fx1 यहाँ पर इसके इससे मल्टिप्लाई किया हमने तो यहाँ पर x1 minus x2 वाल टर्म यान कि यह कट जाएगी x1 minus x2 वाल टर्म तो minus k así common आजए है और यह हो जाएगा x2 minus x0 और यह हो जाएगा यहां से x1 x2 minus x1 काटना है पर मायने नेहीं हो जाएगा x1 minus x0 यह झाए हम टो यह हो जाएगा यह x1-x0 से x1-x0 कट गया है तो यह बच गया है x2-x0 x2-x1 यह बच गया है मारे पास अब फिर इसको तुम यह इसरी लिख देते हैं fx0 को यह रखते हैं तो यह बच गया है x0-x1 and x1-x2 fx अब यहां फिर माइनस-sin common लेके और fx1 common लेके और fx1 के साथ क्या common ले सकते हैं x2-x0 common ले सकते हैं इन दोनों टर्म्स पे से और अंदर जो बच गया है हमारे पास बन अपॉन यहां से x2-x0 common लेके तो x2-x1 प्लस बन अपॉन x1-x0 यह बच गया प्लस और यह हमारे पास fx2 यह हमारे पास यह है यह x2-x0 x2-x1 यह हो गया तो फ्रेंस इसको क्या लिख सकते हैं यह तो हमारे पास fx0 रहेगा अपॉन इसको तो कोई चैन्ज नहीं करना हमें x1-x2 अब इसमें चैन्ज करना हमें तो इसमें चैन्ज करने के लिए फ्रेंस इसका lcm ले लेते हैं लेते हैं तो इसका lcm क्या जाएगा x2-x1 x1-x3 multiply हो जाएगा उपर जाके हो जाएगा मारे पास fx1 upon x2-x0 इसका lcm लिया तो वह हो गया मारे पास x2-x1 x1-x0 और इसका multiply एक पाद उपर लिख जाएगा वह हो जाएगा हमारे पास x2-x1 divide किया तो x1-x0 plus x2-x1 फ्रेंस यहां से देखते हम x1 से x1 कट जाएगा और लाइस की चर्म जो आएगा हमारे पास वह हो है x2 fx2 upon x2-x0 x2-x1 यह हो गया तो इसको लिख सकते हम fx0 upon x0-x1 x1-x2 यहां से हमारे यह कट गया हमारे पास x1-x1 कट गया अब x2-x0 बच गया तो यह भी x2-x0 है तो यह हो जाएगा हमारे पास x2-x0 x2-x0 दोने जगए है मारे पास तो यह कट जाएगा फ्रेंड्स और हम क्या कर सकते हैं साथी अगर यहां से minus common ले ले हैं x1 से यहां से minus common ले ले तो यह हो जाएगा हमारे पास fx1 divided by यहां से minus common ले ले तो प्लस हो जाएगा है यह हो जाएगा x1-x2 यह हो जाएगा हमारे पास x1-x2 और यह तो है हमारे पास x1-x0 यह हो गया प्लस fx2 divided by x2-x0 x2-x1 x2-x1 अफ्रेट इसे यह हो गया कि जो हमारे पास function था वो fx0 x1 धूक्स्थ क्यों पैसे यह हैं निदिक सब्सक्टम के लिए पास है अब हम यहां पर माल लेदे हैं कि कि पोर्ण से किसी अनके हमकर पास symmetric है हम यहां भी मालड़ेंगे कि अनके लिए symmetric function तो उस condition में एन के लिए हम क्या कर सकते हैं फ्रेंट्स एन के लिए प्रूब करेंगे इसको तो वह दाएगा f x0 x1 dot dot xn वराबर तो mathematical index method से हम इसको लिख सकते हैं f x0 upon x0 minus x1 x0 minus x2 dot dot x0 minus xn plus f x1 upon x1 minus x0 x1 minus x2 dot dot x1 minus xn plus इसी तरह अगली टर्म चलते हुए जोब भी एन भी टर्म होगी f xn बराबर होगा f xn minus x0 xn minus x1 xn minus xn minus 1 यह होगा फ्रेंट्स जो कि हमें प्रूब करना था क्योंकि हमार पास n बराबर टर्म के लिए mathematics index से आ जाएगा जो कि हमें प्रूब करना हैंस प्रूब हलो फ्रेंट्स आपका मारे चल में स्वागते हैं आज जो हम पढ़ने वाले हैं वह हमारे पास central difference interpolation के अंदे अब central difference interpolation में हम क्या पढ़ेंगे पहले central difference operator and relations center difference operator response क्या होता है कोई डेल कोई फंक्शन है f x इसको central difference operator को हम देल से सोब करते हैं तो इसको हम यहां पर डेल लिख सकते हैं तो central difference operator ही होता है डेल अगर इस पर हमने f x पर apply कर दिया तो यह हो जाएगा f x plus 1 y 2 h minus f x minus 1 y 2 h यह प्रेंट्स इस इसको हम और क्या लिख सकते हैं इसको फेंट्स हम लिख सकते हैं e की प्रावर इसको लिखना चाहिए तो e 1 y 2 f x यहां e क्या है यह अपने पास यह प्रेंट्स यह operator होता है वह यह अपने पास अगर यह टर्म को सो करता है जैसे e 1 y 2 h है तो इसका मतलब जो e function होगा और वो f x plus 1 y 2 h हो जाएगा इससे माइनस यहां पर हो जाएगा e minus 1 y 2 f x अगर 1 by 2 f x कॉमन ले लिए जाए तो यह जाएगा e 1 by 2 minus e power minus 1 by 2 f x यह हो जाएगा फ्रेंट्स अब हम आप कह सकते हैं डेल equal to जो होता है वह होता है e 1 by 2 minus operator e minus 1 by 2 यह होता है अब फिर्च डेल स्कॉर f x निकालते हैं जो डिफरेंस होता है वह निकालते हैं शेकन्ड निकालते हैं तो इसके लिए मैं क्या करना होगा डेल देल फ x यह निकालना होगा तो डेल फ x क्या है अपने पास डेल फ X यह अपने पास तो यह जाएगा डेल ओफ fx प्लस बन बाइ 2h माइनस fx माइनस बन बाइ 2h यह हो जाएगा फ्रेंट्स अब हमने इसी definition के according इसका हमें difference निकालना है इसको apply करना है तो यह हो जाएगा मार पास इसमें पहले क्या बन बाइ 2h जुड़ेगा तो यह हो जाएगा fx प्लस h माइनस f इसमें बन बाइ 2h जुड़ेगा तो यह x रह जाएगा अब बन बाइ 2h माइनस होगा माइनस का sign लगके यह माइनस होगे तो यह हो जाएगा f यह तो x रह जाएगा क्यों माइनस बन बाइ 2h हो रहा है और यह हो जाएगा माइनस और यहां पर भी माइनस है तो प्लस हो जाएगा तो फ्लस फ्लस एंवर्स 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 यह दिया सकते हैं फिरस एमाइनस to प्लस ए इंवर्स एंवर्स एफ एपर है यह सो कर सकते है फ्रैस को एफ इसको आगे हम लिखें तो e-e-e, so e की फिपर 1-2-e-1-2 का होल स्क्वार इफ-e यह लिख सकते हैं इसको हम खुल के हम चेक कर सकते हम क्योंकि ऑन की इसका होगा तो 1 हो जाएगा –2 e1जटू e-2 to e-1-2 , e की फिपर 0 हो जाएगा तो 2 रह जाएगा पिलस ए इंवर्स का होलो स्कार तो एक बार माइनस वन रे जाएगा यह हो गया फ्रेंट्स यह आज आएगा हमारे पास अब इस दर हम डेल एन निकाले हैं डेल एन एफ एस निकाले हैं तो उसको क्या लिख सकते हैं फ्रेंट्स है डेल एन माइनस वन एफ एफ एक प्लस एचवाइट टू माइनस डेल एन माइनस वन एफ एक इस माइनस हएट टू यह लिखा तो यह हो जाएगा यहां पर आर बराबर 0 to infinity, so r बराबर 0 to n, minus 1 की पावर r, n factorial, r factorial n minus r factorial, fx plus nh by 2 minus rh, यह हो जाएगा, यह value आजाएगी फिर्स, अब यहां पहले हम table बनाते हैं, central defense table की जो क्या होती है, वो बनाते हैं, अब फिर central defense table बनाते हैं, तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, x की कुछ values होंगी, y, x की कुछ values होंगी, जैसे x value हम ले ले लेते हैं, यहां पर कुछ value चल रही होंगी, यहां से minus 2 होगा, फिर minus 1 होगा, 0 होगा, 1 होगा, 2 होगा, और डोडोडो चलते होगी कुछ values, तो इस पर हमार value लेते हैं, y-2 ले लेते हैं, y-1 ले ले लेते हैं, y-0 ले ले लेते हैं, y-1 ले ले लेते हैं, y-2 ले ले लेते हैं, अब यह center में क्या है, center में जो होगा, वो हमार पास 0 होगा, तो center में y-0 होगा, अब हमार पास del निकालना है, इसके लिए, first del निकालते ह तो डेल यह क्या हो जाएगा डेल y-3y2 हो जाएगा डेल y जो जाएगा इन दोनों के बीच का तो माइनस 1y2 डेल y 1y2 डेल y 3y2 और यहां पर डेल y अब इस तरह डेल square y निकालते हैं और डेल square y हो जाएगा अपने पास डेल square y-1 यहां पर निकालते हैं डेल square y, y0 डेल square y1 अब यहां पर डेल q निकालते हैं तो रि ed decides dal q y-1 है डिन दोनों के बीच्ट का यदा डेल-Qय बन बड़ाइटू और डेल फूर निकालते हैं फ्रेंच थो बड़ाइगा अब फूर-वाइ-0 यह हो जाएगा और हम डेल कर निकाला है डेल के लिए हमार पढ़ाता है यह फोर्मूले डेल का होता है फ्रेंट्स जो किसी एंड के लिए एंड वराबर जो भी वेल्य होगी वह हमें इसमें पूट कर लेनी है और जो वेल्य आजा है वह मारे पास रख देंगे अब फेंटम पर्ते हैं अब फेंट्स हम पर्ते हैं एबरेज अपरेटर क्या होता है एबरेज आपरेटर को पूट से करते हैं निव एकल टू होता है मारे पास 1y2 fx plus hy2 plus fx minus hy2 यह होता है मारे पास यहां इसको हम क्या कर सकते हैं new fx equal to होता है 1y2 1y2 plus 1y2 of fx यह इसको कर सकते हम new fx तो यह हो जाएगा हमारे पास new पराबर हो जाएगा 1 by 2 1 by 1 by 2 plus 1 by 2 यह होता है यह हमारे पास average operator होता है अब एक और operator आता है थर्ड operator जो होता है वो होता है हमारे पास central sum operator central sum operator क्या होता है friends central sum operator होता है fx equal to ऐसा operator होता है जिसमें sigma fx plus hy2 minus fx minus hy2 अर्थात ऐसे कोई operator इसमें sigma and del equal to 1 हो sigma and del equal to 1 होता है यह जो operator होता है sigma इसको हम इसको हम central operator कहते हैं हम कुछ relation पढ़ते हैं इनके बीद में आप फ्रेंड्स हम यह पढ़ते हैं relation between operator E del sorry E nevla del del यह operator जो अपने पास है यह central difference operator बाला del है mu and sigma इनके बीद में हम relation पढ़ते हैं friends सबसे पढ़ते हैं फश्ट पढ़ते हैं relation between relation between sigma so del and this del यहां इन दो 120 में different relation पढ़ना है अप्रेंश डेल fx बराबर क्या होता है यह central difference operator जो होता है यह होता है हमारे पास fx plus 1 by 2h minus fx minus 1 by 2h यह होता है तो इसको क्या लिख सकते है फ्रेंट्स e 1 by 2h sorry 1 by 2fx minus e minus 1 by 2fx ले लिए लिए यहां यहां पर हमारे उपर हम कौन सा common लेना है हमें पर हमें देल बनाना है तो देल बनाने के लिए क्लिए क्लिए हमें देल बराबर क्या होता है कि माइनस बन होता है देल बराबर की माइनस बन होता है तो इसके लिए हमें यहां पर ई लाना है यहां पर माइनस लाना है तो इसके लिए में e inverse common लेना एक बार minus 1 by 2 common लेना होगा एक बार minus 1 by 2 common ले लिया तो जाएगा e fx minus 1 fx या इसको लिख सकते e minus 1 by 2 e minus 1 fx तो जाएगा e minus 1 by 2 बार fx होता है तो जाएगा e minus 1 by 2 दल होता है तो दल fx तो जाएगा दल fx एकोल to e minus 1 by 2 दल fx या उजाएगा delta delta equal to so del equal to e minus 1 by 2 delta यह हो गया हमारे पास अब हम second जो पढ़ते है वो पढ़ते है relation between del and nevla अब यह पढ़ते हैं तो del fx पराबर क्या होता है हमारे पास यह होता है minus e power minus 1 by 2 fx यह इसको लिख सकते है e की power 1 by 2 minus e की power minus 1 by 2 of fx अब फिरए एक पावर नेvla ब्राबर क्या होता है हमारे पास नेvla ब्राबर होता है वन माइनस e inverse यह नेvla ब्राबर होता है हम पहले पढ़ चुके हैं फोर्मूले तो नेवला बरावर यह होता है मेरे पास तो इसके लिए हमें e inverse लाना तो e inverse common लेना हो यहां से हमें e के पार 1y2 common लेना होगा तो 1-e-1 1y2fx या 1-e inverse बरावर क्या होगा नेवला नेवला एक पार 1y2fx तो फ्रेंज डेल एकॉल टू हो गया नेवला e-1y2 यह हो गया हमार पास next relation है वो है relation between new delta and e यह relation पढ़ना है हमें तो इसके लिए हमें new ब्रावर क्या होता है फिर्श म्यू ब्रावर होता है 1y2 हम पहले यह पढ़ चुके है e पार 1y2 plus e-1y2 यह होता है तो new square क्या तो इसका square कर देंगे हम तो यह हो जाएगा 1y4 और square square करने पर यह हो जाएगा हमारे पास e क्योंकि इसका square क्या तो 1 हो जाएगा plus 2 plus e-1 यह हो जाएगा हमारे पास अब फ्रेंस इसको हम क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं 1y4 तो बार यह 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 यहां पर हमने 2 को एड़ किया है और 2 ही माइनस किया है अब फ्रेंस यहां यहां से पहले पहले पढ़ा था थोड़ी देर पढ़ा है हमने यह पढ़ा था यह होता है यह हम पढ़ चुके हैं तो यह हो जाएगा हमारे पास 1y4 यह हो गए यह होल स्कुराइर प्लस 4 पर यह क्या होता है यह हमारे पास डिल ऑपरेटर होता है यह जो ऑपरेटर होता है वह हमारे पास Central Difference Operator होता फिर Central Difference Operator की Definition क्याती यह थी अपने पास तो हुजाएगा 1y4 यह हुजाएगा del square और 4 का multiply के अंदर तो plus 1 तो फिर से हमारे पास आ गया एक relation आ गया हमारे पास new square बहाबर 1y4 del square plus 1 यह relation आ गया हमारे पास अब फ्रेंड्स अगर यह mu है हमारे पास new में 2 का multiply करें तो new में 2 new बराबर हो जाएगा हमारे पास e1 by 2 plus e-1 by 2 यह हो जाएगा और del बराबर क्या होता है हमने पहले पढ़ चुके यह होता है e1 by 2 minus e-1 by 2 यह होता है अब हम दोनों को add कर दें दोनों को sum कर दें तो यह हमारे पास कट जाएगा उनली क्या बच जाएगा हमारे पास हम दें 2 new plus del equal to e-1 by 2 यह बच गया हमारे पास है तो यह हो गया हमारे पास है new plus del by 2 equal to e-1 by 2 यह आ गया यह भी हमारे पास है इसी तरह हम इसमें से इसको minus करें तो यह हो जाएगा 2 new minus del equal to 2 e-1 by 2 यह new वराबर हो जाएगा हमारे पास e new वराबर यह इंदर चला जाएगा तो यह हो जाएगा minus 1 by 2 plus 1 by 2 del यह भी एक रिलेशन आ गया हमारे पास है अब यहाँ पर हमारे पास new है new and del दोनों को multiply कर दें तो यह हो जाएगा मारे पास new क्या होता है 1 by 2 e की पार 1 by 2 plus e की पार minus 1 by 2 और del क्या होता है friends होता है e की पावर 1 by 2 minus e की पावर minus 1 by 2 यह होता है हम दोरों multiply कर दिया तो यह हो जाएगा मारे पास 1 by 2 कि इसका multiply किया तो यह हो जाएगा हमारे पास e की पवार 1 बाय 2 and sorry, ये पिलस रहे तो ये होजाएगा e ये e माइनस b का हॉल a माइनस b a माइनस b है तो a स्कूर माइनस b स्कूर बजाएगा तो ये होजाएगा e and ये होजाएगा हमारे पास e inverse ये होजाएगा, अगर फिर से हमें इसे e inverse common लेले तो उसके लिए हम्हाफबस ben by 2 यह यह 20 यह स्क्वैर – 1 यह हो जाए गा e स्क्वैर – 1 यह ह Multip原因 क्या लिख सकते है पिडियों यह पर e common आहँ त्यटए सीधा ही हो जाएगा za 1 by 2 को यह e को जो हमुने common लिया है जो फेने e universe १ूरे e worldwide मुन लिया है तो तो इंवर्स को मुझे लिख रहे हैं तो यह हो जाएगा इसको क्या लिख सकते हैं इसको क्या लिख सकते हैं इसको क्या लिख सकते हैं तो 1 by 2 इसको क्या लिख सकते हैं तो 1 by 2 e plus 1 e minus 1 upon e यह हो जाएगा हमारे पास तो फ्रस यह तो हमारे पास e-1 तो डेल हो जाएगा simply तो रह जाएगा 1y2 यह तो डेल हो जाएगा और यह रह जाएगा मारे पास इसको हम आगे लिख लेते हैं तो यह तो डेल रह जाएगा अब e plus 1y e plus 1 upon e रह गया तो इसको क्या लिख सकते हैं 1 plus e inverse जो कि यहाँ पर divide किया तो यह e inverse हो जाएगा यह हो गया हमारे पास अब फ्रस डेल का अंदर multiply कर जाएगा हमारे पास 1 by 2 दो बाहर यह डेल प्लस डेल e inverse यह हो जाएगा हमारे पास तो इसके हमारे पास फ्रस्थ एक relation आ गया है और relation जो है वह हमारे पास यहाँ निउग डेल एक्वल टो 1 by 2 डेल प्लस डेल e inverse यहानि कि relation बाहरे पास यहाँ पर लिख 네ए डेल ओक्वल टो 1 by 2 डेल प्लस डेल णिवर्स यह रिलेल आ गया है friends हमारे पास अब परते हैं relation between sigma and e यह परते हैं relation between sigma and e परते हैं तो वो जाएगा मारे पास sigma and e fx बराबर क्या होता था फ्रेंट जब sigma हम एपलाई करते हैं सिग्मा fx फिलस बन बाइड टू एच माइनस fx माइनस बन बाइड टू एच यह होता था तो इसको क्या लेख सकते हैं फ्रेंट इसको लेख सिग्मा कुछ तक यह हो जाएगा e की पावर 1y2 fx माइनस e की पावर 1y2 fx यह हो जाएगा अगर फिर यहां पर हम एक बाइड बाइड टू मल्टिप्लाई कर लें 1y2 fx तो यह हो जाएगा हमारे पास सिग्मा और यह अंदर मल्टिप्लाई हो जाएगा इसका तो यह मल्टिप्लाई की लिए कमेंटी तूल होते हैं यह हम जानते हैं तो यह हो जाएगा fx माइनस e के पावर 1y माइनस 1 हो जाएगा यह fx यह इसको कर सकते हैं e-1 1 by 2 f x equal to sigma 1 minus e inverse of f x यह फ्रेंज इसको क्या लिख यह हो गया मारे पास तो यह हो गया मारे पास e minus 1 by 2 equal to sigma 1 minus e inverse e inverse यह हो गया यह इसे हम लिख सकते हैं sigma पराबर e equal minus 1 by 2 divided by divided by यह हो जाएगा 1 minus e inverse यह हो जाएगा अगर हम e inverse पराबर 1 by e रख लें तो यह हो जाएगा मारे पास फ्रेंट्स एक बार minus 1 by 2 1 minus 1 upon e lcm लेकर हो जाएगा मारे पास e का अंदर में उपर multiply हो जाएगा तो e की बार 1 by 2 बच जाएगा और यह हो जाएगा e minus 1 यह जाएगा यह फ्रेंट्स रिलेशन आगया हमारे पास sigma और e की बीच में हेलो फ्रेंट्स आपका हमारे चनल में स्वागत है आज जो हम सॉल्व करने वाले हैं वह question है अपने पास solve the following transportation problem transportation problem में दी होई है हमारे पास जहाँ f1, f2, f3 कोई source है और m1, m2, m3, m4, m5 यहाँ इनकी supply करनी है availability है f1 के पास 8 है, f2 के पास 12 है, f3 के पास 14 है और m1 को दिमांड है, m1 को 4 है demand requirement, m2 के लिए 4 है, m3 के लिए 6 है, m4 के लिए 8 है, m5 के लिए 8 है फिर्ट सबसे पहले हम देखते हैं क्या यह जो transportation problem है यह balance यह नहीं उसके लिए हम दोनों का sum करते हैं इन दोनों का sum करते हैं तो यह हो जाता है अपने पास 20, 34 है और अब इधर देखते हैं तो यह हो जाता है 16, 16 plus 6, 22, 22 plus 4, 26 plus 4, यह हो गया अपने पास 30 यह 30 है 34 है इसे मतलब यह जो हमारे पास टेबल है जो transportation problem है यह अपने पास balance problem नहीं है अब इसको balance बनाने के लिए हमें क्या करना होगा इसमें हम देखते हैं यहां पर requirement 4 हो अब फ्रेंट्स यह हम इसमें इसका मतलब है M6 एक जनरेट करना होगा वह हमारे पास रिगल में नहीं होगा लेकि हम जनरेट करेंगे कि मान के चलेंगे कि हमारे पास कोई M6 है जिसके requirement 4 है यह मान के चलेंगे हम तो इसके लिए हम बनाते हैं सबसे पहले परश्टेवल बनाते हैं तो कि यहां से फ्रेंट्स M1 M2 M3 M4 M5 M6 यहां पर F1 F2 F3 यह हो गया अब फ्रेंगे इसकी requirement है उसकी requirement यह इसकी 4 M1 की requirement 4 4 6 8 8 इसकी requirement हमने 4 लेकर चले हैं क्योंकि 4 लेने से 34 इसकी requirement हो जाएगी जितने के availability है और availability है इसके पास हुए 8 12 & 14 तो फ्रेंट अब यह 34 34 दोनों तरफ तो यह आपने पास तो ट्रांस्पोर्ट से प्रवलम्ति यह बेलेंस हो चुकी है अब फ्रेंट इसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं जो हमारे पास cost है वह बढ़ देते हैं कोश्ट को हम कॉर्णर पर देखते हैं तो यह है कि फोर टू थ्री टू शिक्स इसके हम जीरो लेकर चलते हैं कोश्ट इसकी जीरो लेकर चलते हैं और फाइव फोर फाइव टू लगा रहें नॉर्थ वेस्ट कॉर्णर रूल रूल वह क्या कहता है पहले जो नॉर्थ कॉर्णर पर रहा रहा है उसकी दिमांड हमारे पास पूरी करेंगे अश्की अवेलिबिल्टी इसके पास पास आठ है और इसके डिमांट 4 है तो यह अपने पास 4 ले ले गा इसके पास 4 एक पूर इसके लेगा प्रेट यहां पर यह दोनों को यह कंप्लिट हो चुका है अब मैं यहां पर लेना है तो यह हो जाएगा 12 और इसको कितनी हैं तरीकी 6 लेगा उसके बाद इसको र्यूकौरमेंट आती है तो इसके आ पास बेज सिक्स नियुन सिक्स तो दे iantes एकाar harvest यहां से ले लेगा उसके पाद यहां पर इसके लिए यहां से ले लेगा एट एट एंड फॉर अब प्रेस्ट हम देखते हैं एम प्लस एंड माइनस वन जो कि बेसिक सोलिशन होता है उसके में बेरेवल उन चाहिए एम प्लस एंड माइनस वन यहां पर हमारे पास कितने वेरेवल वन है 1 2 3 4 5 6 7 लेकिन हम देखते हैं यहां से यह 6 है तो एम 6 प्लस एंड क्या 3 माइनस एक एक एकुल टू 9 माइनस वन एट आ यहां सकते हैं यहां पर माल आगए कर सकते हैं इसको यहां पर माढ़े च Zheng पटा है कि यहां पर बेली नकाल सकते हैं तो हम यहां पास आ चुका है लेकिंद यहसे बेसिस पास डेता है लेकिन नहीं देता अब इसको मिनिमंड करना होता है तो मिनिमम के लिए यू भी में लगाते हैं फेंड स्व्व जी यूंहां U2 U3 यहां पर V1 इसके नीचे इसके नीचे V2 इसके नीचे V3 इसके नीचे V4 V5 and V6 अब पर यहां पर हमें एक को 0 लेके चल रहे हैं एक को हमने अपनी तरफ से किसी को भी ले सकते हैं मैंने इसमें U1 equal to 0 ले लिया तो लेकरना क्या है U1 plus V1 अपनी पास cost value होते हैं उसके एककोल होना चाहिए और वह उसी में लेना है में जिसमें इसके फिल की होग लिए हैं इसतितर यू बन जीरो बराबर यहां बरावर है एकर करणा होगा किया तो प्लस ये अवित्य टू पर जो यू टू लो से इक्वैन यहां यह पर तो हमें यू टू प्लस ब्लस यू छी तरी होगा तो फाइब लो जाए गया है यहां पर V3 आचुका है यहां पर U2 बरावर 2 है यहां पर हमार पास 2 चाहिए तो इसके V4 बरावर 0 आ जाएगा अब यहां पर V4 आचुका है तो V4 यहां से यहां से हमें V4 प्लस U3 एक्टो 7 चाहिए तो U3 एक्टो 7 यहां से यहां से 7 वी 5 प्लस U3 एक्टो 3 चाहिए तो V5 प्लस 7 एक्टो 3 वी 5 एक्टो माइनस 4 आ गया इस तरह V6 एक्टो आ जाएगा अपने पास जीरो चाहिए यहां पर तो V6 एक्टो 4 प्लस 20-7 यह आगया अब हम निकालते हैं यू जो ड्री मेर जो हमार पास है जिनमें हमने कुछ भी नहीं किया जो जिनको लेके नहीं चले जो हमारे पास खाली है उनमें निकालना है Ui जोडना है और कौश्ट करना है तो यह करते हैं तो हमारे पास आता है पहले 3 प्लस 0, 3 रहेगा, माइनस 3 यह 0 हो जाएगा, V4 यह 0, 0 तो यह माइनस हो जाएगा, फ्रेंट समय माइनस हैं तो आपका माइनस लिख देंगे, लेकर हमें इसमें देखते हैं सबसे बड़ी पोजेटिव नंबर, फ्रेंट समय माइनस को तो हमें लिखना है, माइनस मी कुछ भी नंबर है हमें लिखना यह नहीं इसमें मतलब हमें, अगर हमें पता चल रहा है कि माइनस में जा रहा है तो यहंँ बड़ी माइनस का sign लगाए इसीतर यहा भी4, यहाँ पर माइनस 4 फ्रक्राइब शतुर अब हैं यहां पर देखते हैं तो मैνα सेवन प्लेस ओ यहां पर देखते हैं तो और ले descriptive है तो स्राविस निगी लिए अब यहां पर देखते हैं और वर एधी को टूरे माइनस सेवन यह हो liberties तो एक बार फाने वा फॉर पास 4 इसी तरह यह आगए प्रेंट्स 6 यह आग चुका है मारे पास अब यहां पर देखते हैं सबसे जो लार्जेस्ट पॉजेटिव नंबर है लार्जेस्ट पॉजेटिव नंबर क्या है इन में यहां पर यह जीरो माइनस माइनस इसे मतलब भी नहीं कि यहां पर यहां पर यहां यहां पी यहां पर जाते हैं तो आगे हम यहां जा सकते हैं लेकिटर मुटते यहां पर मुढ़ने के लिए कोई चांस नहीं है हमारे पास क्योंकि मुढ़ना होई है जहां पर हमारे पास फिल हो तो हम यहां से मुढ़ना होगा यहां से मुढ़ना होगा अब हम यहां पर जाकर नीचे नहीं आ सकते क्योंकि नीचे को यहां से मुढ़ना होगा इस तरह यह हमने यहां पर फिल कर दिया, तो इसका मतलब यहां हमने थीटा फिल किया तो इसको मैं आप्टिमॉल बनाने के लिए यहां माइनस थीटा करना होगा, अगर यहां पर माइनस थीटा होगा तो इसमें से कुछ थीटा वो माइनस होगा है, यहां पर यहां पर उसको माइनस क तो कुछ पूआईगा सब्सक्राइब आप मनने यहां पर यहां सिर्फ करना है सब्सक्राइब पहले कर देते हैं इस नहीं का है तो तो यहां पर जाएगा फोर यहां पर फ्लस थीटा तो यह जाएगा एट फिर्ट से अब यहां पर ध्यान रखने बात है कि यह जो कंडिसन है यह होनी है अब यहां पर देखते हैं धिता इकुल इसके नीचे निचे नीचे निफ़ से जीरो को नहीं पास जो जाएंगे हो जाएंगे अपर हम देख सकते हैं यहां पर जो बेसिस हैं वो हमारे पास कितने होना चाहिए यानि M6 3-1 यानि 9 होना चाहिए 8 होना चाहिए तो हम किंते इनको 1 2 3 4 5 6 7 8 यह हमारे बेसिस हैं अपर फिर से मोई यू एंड वी बाला फर्मूल लगाते हैं तो यहां पर यू बन लिखते हैं यहां यू टू यू थ्री यहां पर वी वन वी टू वी थ्री वी फूर वी फाइब वी शिक्स अपर यू वराबर जिरो लेकर चल रहे है तो वी वराबर आजाए का पर पास 4 ज यह जीरो यह टू यह माइनस वन और यूटूबर आपर आजाएगा टू एंड वन पहले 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 जो टेबल में सॉल्व किया था कुछ तरी के सॉल्व किया है है हमने अब हम यहां पर फिर से मोई देखते हैं कि यू यू आइपलस भी जे माइनस सी आईजे तो देखत यहां पे नहीं पहले में यहां पर बहुद देखना है है तो यह आज जाएगा हम आफ्ने पास कि यह माइनस हुद नेकित भाजा शाएगा व क्योंकि टू माइनस चू प्लस टू तो ऐसे बसंवर कम पत्वा है इसाँथ तरह सब्सक्रारं मोएांब सब्सक्राइब एक जार्णा यह करहिकला है उर्श पहों से पंपर उल सब्सक्राइब हाँ आप फ्रेंवरेवा से घर नतुक्तनि आचिक है तो अम देखे सबसे हिएं अधिक है यहां हमें regulators करना हैं किया है मब यहां Southeast आप यहां से देखना है कि उपन नहीं जा सकते हैं यहां से हैसे एशे कोई जाना कोई नहीं है यहां से जाए यहां से करके हम यहां से यहां से आगे नहीं जा सकता है अह works प्रियाद से पर यहां पर ऐंवा पाएंगे से लिए ओपर मदो में आपते पहले तो यहां SHow अब्र माइनस करना पड़ेगा उसको यहां उसको प्ल्स करना सकती है तो लेट वह को टूल फोर आप मिनाते हैं इस तरह से क्रें कि हमारा पास कोई इस नहीं नहीं है यहां पर पहुँ कुल जैगा यहां Am नहीं करना है तो यहां पर J cκ mk480 यहां इसको नहीं लोगे यहांपि लिखना है यहां पर फूल लिखना है फिर स्वें द्यान रखना है कि जो अभ्यापिल्ट हो और्वेलविल्टी और डौनों कंडिशन नहीं होनी चाहिए यहां पर सबसेट है। सब्सक्राइब हमेर wprowad कोधिक हो जाती है। कि यू एन्ड बी vardı हम ध्यान रहा है कि हमारब पास प्रेंट इसका मध्यूवेटि अभी है हिए सब्सक्राइब करने चाहिए तो ऐसे इसको हम ध्यान रखते हो अगर हमारे पास यू एंड वी की कहीं गलती हो जाती है तो हमारे पास इस्टेप बढ़ जाएंगे लेकिन हमारे पास सॉलुशन लाइस्ट में आ जाएगा अगे अब फिर्श यहां पर करना है तो फ्रीटर्व यहां पर हो जाएगा सिक्स है और यहां पर कुछ नहीं तो एट माइनस थीटर यहोजाएगा फूरट प्रेंस यहां पर देख सकते हैं कहीं भी हमारे पास जो अबलेविल्टी यह और फॉर एट है जीरो एट फॉर इस तरह requirement देखते हैं तो 4 इसके भी 4 है 4 यहां पर भी 4 है इतर 6 है 8 यहां पर भी 8 है 4 प्लस 4 यहां पर भी 8 और 4 यहां पर भी 4 है इस तरह हमारे requirement availability दोनों condition नहीं होंगी अब हम यहां पर फिर से यू भी बैतर लगाते हैं यू 1, यू 2, यू 3, वी 1, वी 2, वी 3, वी 4, वी 5, वी 6 अपर यू बड़ाब हम अपनी तरफ से मानने है 0 फिर हमारे यह बैले नकालनी है तो यह आ जाएगी 4 यह 2 अपर यहां पर बैले नकालनी है तो यह आ जाएगा अपने पास 4 वी फिपल टू यह आ जाएगा 1 तो यह आ जाएगा 2 अपने पास यहां से है से बीपोल 12 आप यहांसे वी 5 यू निकाल सकते वह बेigue 1 whether बन माईने अब यहांसे हमारे लपास यहां यहां पर 78 अब फ्रेंट निकालनी है और यू थी की निकालनी है अब यह निकालनी है अब यह क्या कर सकते हैं अब यह पर पस दीफाइब की वैलू है मैनस माइनस वन तो यह आ जाएगा यू थी बराबर आजाएगा अबने पास अब यह आ चुका है यहां से इसके निकाल सकते हैं माइनस थी और यह आ जाएगा अपर फिर से वह देखते हैं कहां पर और यहां पर इन मेन जरूत नहीं क्यों कि हमने इपास और यह नेगे टिए और मारे पास माइनस 3 यह नेगेटिव करेंगा करें देखते हैं पीस तो यह हमारे पास नेगेटिव मद जाएगा आफ यहाँ पर देखते हैं तो यह है यह मद धेखते हैं तो यह 4 यह और इए बसे सब से मिनीम्म सब से सबसे सबस्थ सबसे बड़ा पोजेटिव नंबर तो सबसे बड़ा पोजेटिव क्या यहां पर यह थीटा अपर यहां पर दिया है तो अब थीटा को इसी तरह से ले जाना है तो यहां से उपर जाएगा उपर जाएगा यहां से मुड़ेगा यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां अब हम यहां पर थीटा फिल किया है तो यहां पर हमें कुछ माइनस थीटा करना होगा तो यहां पर माइनस थीटा करना होगा यहां प्लस थीटा किया है तो यहां पर प्लस थीटा करना होगा यहां प्लस थीटा करना होगा यहां प्लस थीटा किया है तो यहां माइनस थीटा से सब्सक्राइब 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 धृट कुछ भाइज के रहा है याँ हो रहा है यह यह मैं पर आजाएगा meaning यहाँ से यहाँ पर 0 अट गए दिंगे में में यहाँ पर यहाँ से यहाँ पर ड़िक गए ऐख गए ऑगा कि यहाँ आपर सुर माइंस फॉर फ्लेस्टेटा बेहेगा तो यह यहाँ पर फोर है यह वे यह 4400 एंड और फैन्स यहाँ पर अपने पास है और देखते हैं कहीं रेतों नहीं गया पास इस हम में तो फोर-फोर हमन लें फ्राइब कर लिये इसमें है अपने पास 24 hea pitch लिया है इस भर में 106 यहाँ पर तो से होगा है आपने पास 6 यह हो गया हमारे पास अफ्रहिए अफ्र अब्रह पर देखता है अब अब यहां पर देखते हैं जो कंडिशन हर्फॉप्लस equal to eight हो հहा है इससे तरह eight plus four is helmets 12 हो रहा है ग्रों प्र Utah California कल ची उसे तरह four plus zero ऑकल to four और ऑप्र यह-थ हो रहा है यह नहीं almost six just six हो रहा ईकश फॉर एक यह पर ग्रस पर फॉर हो ह Sure टो मारे बास अप्र कंडियोम्त चर्जवग नहीं हुई क्वह एस नहीं मिय rou यू यू वाला फर्मूल लगाते हैं U1 U2 U3 V1 V2 V3 V4 V5 V6 अप्पर इस U1 बरावर हमने 0 मान लिया है इसको हमने 0 मान लिया है तो यह आजाएगा 4 यह आजाएगा 2 यह 2 आ गया है तो से विदीक ब्राबर टू वह गया यूके टू प्लज इकल टू अब यहाँ पर में है यहाँ को तो तो यह विद्री गृइशनता निकालना फूल टू सेकशू यह घय Tuesday आ अपर यहां पर हमार पास आ चुका है वी 5 आ चुका है तो हम हम V5 देखते हैं यहां पर टू प्लस 0 यह नेगेटेब तू प्लस जीरो ये जीरो नेगेटिव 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 अब यहापर देखते हैं फोर प्लस जीरो ये नेगेटिव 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 नेगेटि यहां पर देखते हैं 2 प्लस 2 4 माइनस 7 नेगेटिव अफर यहां पर हम देखते हैं सभी यहां तो हम पास negative आ रहे है यहां पर इसका मतलब यह हम इस जिरो को हम एक बार और कर सकते हैं लेकिर उससे कुछ नहीं होगा हमारे हम इन से सट कर सकते हैं या करेंगे यहां पर बाए टो मतल다음 से सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे लेकिन हमारे पास यहां पर बाहने सागे ईर जीरो आए पॉजिटिव कोई नहींен तो यह मारे पास यह ने भी एक हमारे पास अप्टिमल सॉलेषन है तो अप्टिमल सॉलेषन क्या है हमारे पास मैं इसको मैं लिख सकते हैं F1 to M1 जो जाएंगे वो है अपने पास 4 और F1 to M2 जो जाएंगे वो है अपने पास 2 इसी तरह F2 से M4 F2 से M4 जो जाएंगे वो अपने पास 8 और F2 से M5 जाएंगे वो अपने पास 4 यहां पर 4 है यहां पर भी 4 है यहां 8 यहां 1 अब F3 से यहां जाएगा M1 पर जाएगा वो 0 है अपने पास एंड F3 से M3 पर जाएगा F3 से जो M3 के लिए सप्लाई होगी वो अपने पास 6 होगी और इसी तरह हमारे पास महार पास M6 के लिए supply होगी वह फूर होगी और M5 के लिए supply होगी वह फूर होगी महार पास मतलब यह जो फूर बचाए यह F3 से M4 F3 के पास 4 एक्षर रह जाएंगे क्योंकि M6 जो हमने एक हमने create किया था अपनी तरफ से M6 अपनी तरफ से create क्या हुआ है तो M6 पे supply नहीं होगी तो हमार पास यह हमने क्या सकते हैं कि F3 के पास जो डिमाड जो अविलेविल थे फूर उनमें से टैनी supply करेगा वह अपने पास फूर उसके पास से बच जाएंगे और साथ ही यहां पर यह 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 जीरो जाएगा हमने माना यह से जीरो जाएगा लेकिन यह इसा होता नहीं है अप्रेंट से आप्टिमल बैल्यू निकालते हैं एट इंट्यू टू प्लस प्लस फॉर इंट्यू रइंट वन अब यहां पर देखते हैं जीरो इंट्यू नहीं आप्टिमल एट प्लस 16 प्लस 4 प्लस 24 प्लस 12 इसका सम करते हैं तो यह जाएगा अपने पास 60 60 प्लस 32 32 प्लस 24 प्लस 8 32 प्लस 12 तो यह गए प्लस 64 प्लस 12 यह गए अपने पास 76 जो minimum cost है वो 76 है यह मार बास solution आगा इसका थेंक यू फ्रेंड्स हेलो फ्रेंड्स आपका हमारे चनल में स्वागत हैं आज जो हम solve करने वाले हैं वह question है solve dual of the following problem maximum z equal to x1 plus x2 और subject to 2x1 plus x2 greater than equal to 4 x1 plus 7 x2 greater than equal to 7 और जहाब पर x1 x2 greater than equal to 0 दिये हुए हमारे पास अफिर इसको solve करना है तो इसको solve करने के लिए सबसे पहले हमें duality change करने होगी क्यों हमें dual solve dual of the following problem problem की dual हमें solve करने हैं तो इसके duality change करने के लिए हमें इसके standard form देखना होगी standard form में है नहीं फिर्स standard form क्या क्यों होती है वह होती है maximum z equal to ct x और subject to condition होती है वह यह x less than equal to b and minimum minimum z में हो अगर minimum z हो तो उस condition में आपने पास जो condition होती है वह greater than equal to b की इस form होती है और फिर्स यहां पर हम देखते हैं यह maximum वाली form टर्म में maximum z दिया हो है x1 plus x2 और जो condition दी होई है वह greater than equal वाली दी होई है मारे पास लेकिन हमारे पास से कंडिशन चाहिए इस टंटर फॉर्म के लिए वह less than equal वाली चाहिए इसके लिए हमें क्या करना होगा इस इस पूर में इस equation में इस equation में दोनों equation में माइनस से multiply करना होगा तो माइनस से multiply करते हैं तो यह आ जाता है अपने पास maximum z equal to x1 plus x2 रहे गा है तो और subject to condition होगी और माइनस से multiply करना है तो माइनस 2x1 minus x2 minus 2x1 minus x2 less than equal to minus 4 इस तरह minus x1 minus 7 x2 less than equal to minus 7 x1 x2 greater than equal to zero अप्रेश यह मार पास standard form है अब standard form कि इसकी dualty क्या होती है अगर यह condition होगी इसकी dualty होगी इसकी जो dualty होगी होगी अब मार पास minimum z d बराबर बी ट्रांस्पोर्ज ओमेगा और सब्जेक्ट टू एट ट्रांस्पोर्ज omega greater than equal to c transpose यह होता है अब हमें इस form में लिखना है तो हमारे पास minimum z d minimum z d equal to b transpose b क्या हमारे पास minus 4 and minus 7 यह column बाइज है इसको हमें रो बाइज लिखना है तो तो omega से multiply करेंगे तो वह जाएगा omega 1 and omega 2 यह इस तरह से हो जाएगा friends minus 4 minus 7 and यह हो जाएगा omega 1 omega 2 तो यह multiply करेंगे पर minus 4 omega 1 minus 7 omega 2 तो यह हो जाएगा माइनस 4 ओमेगा 1 माइनस 7 ओमेगा 2 और जो कंडिशन होंगी वो हमारे पास होंगी यह ट्रांस्पोर्ज यह क्या है हमारे पास इसमें यह है वो यह बराबर अपने पास इसमें माइनस टू, माइनस बन, माइनस बन, माइनस सेवन, यह फट्स ए है मारे पास, तो इसका ट्रांसफोर्ज हो जाएगा, वो जाएगा, मारे पास, यह ट्रांसफोर्ज हो जाएगा, वो जाएगा, मारे पास, माइनस टू, माइनस बन, माइनस बन, माइनस सेवन, यह ट्रांसफ माइनस 2 ओमेगा 1 माइनस ओमेगा 2 और साथ में क्या है? ग्रेटर देन उकल टू C ट्रांस्पोर्ज अब फिर C क्या हमारे पास यहां पे? C जो है वो हमारे पास 1 1 दोनों का हमारे कोफिसेट होंगे जो वो 1 1 होगा तो ग्रेटर देन उकल टू 1 इसी तरह माइनस ओमेगा 1 माइनस 7 यहां से माइनस ओमेगा 1 माइनस 7 ओमेगा 2 ग्रेटर देन उकल टू 1 जहां पे ओमेगा 1 ओमेगा 2 ग्रेटर देन उकल टू 0 है अफिर यह आ गया हमारे पास लेकिर हम यह आपर देखते हैं तो यह बनता है से यह इस प्रोभ्लूम लिए है यह हमारे पास मेर्टिकस वह वह है यह कोई मेर पास बास बेशस नहीं है बेह güंस्ट मेर पास कहीं भी मिल रहा है तो उसको बनाने के लिए इसमें क्या करना हो जो जोड़ना हो है जिए क्वेशन होजाएं और उसके बाद हमें इसमें artificial variable जोड़ना होगा जिससे कि वो हमारे पास equation में चैंज हो जाए तो यह कर देंगे उसको minus 2 omega 1 minus omega 2 minus omega 3 omega 3 surplus variable है और plus omega 5 जोड़ देते हैं यहां पर यह हो जाएगा minus omega 1 minus 7 omega 2 और 0 omega 3 के साथ 0 हो जाएगा इस तरह omega 5 के साथ भी 0 हो जाएगा तो minus यहां पर जोड़ोगा वह omega 4 कर दिया प्लस omega 6 equal to 1 यह हो गया फ्रेंट्स और जो हमारे पास minimum minimum ZD था वह हमारे पास minimum ZD था इसको हमें maximum में change करना होगा क्योंकि minimum है तो इसको maximum change करने के लिए माइनस से multiply करना होगा तो यह हो जाएगा maximum ZD equal to 4 omega 1 plus 7 omega 2 और फिर इसमें artificial variable omega 5 और omega 6 यह जोड़े हैं तो इसका मतलब हमें जब artificial variable जोड़े हैं तो इसका मतलब हमारे पास उसमें हमें m method लगाना है bigger method लगाना है तो bigger method लगेगा तो omega 5 के corresponding minus m omega 5 minus m omega 6 यह हो गया अफ्रेंट्स यह हमारे पास problem आ चुके यहां omega i greater than equal to 0 i बरावर 126 यह है हमारे पास अब फ्रेंट्स को solve करने के लिए हम simplex table बनाते हैं simplex table क्या होता है फ्रेंट्स cb होता है b omega b b and cj यहां पर हम लिख सकते हैं omega 1 omega 2 omega 3 omega 4 omega 5 omega 6 यहां पर हमारे पास जो कोश्ट वह लिखने होंगे हमें यहां पर यहां से 4 7 4 7 omega 3 omega 4 की 0 है तो 0 0 यहां पर minus m minus n और फ्रेंट्स बेसिस क्या हमारे पार यहां पर omega 5 omega 6 मिलके बना रहे तो यह होजाएगा omega 5 omega 6 इनके according 1 1 यह होजाएगा यह अपने पास minus m minus m और फ्रेंट्स यह जो है अपने पास यहां पर omega 1 इसके according जो matrix बनेगा वो उसके according यह अपने पास minus 2 minus 1 minus 1 minus 7 minus 1 0 0 minus 1 1 0 0 1 अब फ्रेंट्स यह हमारे टेबल आ चुकिया अब निकालते हैं ज्य माइनस सीजे फिर ज्य माइनस सीजे क्या यह 3m यहां पर भी multiply किया माइनस 2m यह दोनों 3m हो गए 3m पिलस 4 इस तरह यहां पर क्या तो यह हो गया 8m minus 7 यह हो गया M M 00 यह हो गया फ्रेंट्स अब इस यहां पर देखते हैं अब में किया होता है हमारे पास बहुत ही बड़ा नंबर होता है इसको फिक्ष्ण होती लेकर इसके कहते हैं कि यह M होता है यह बहुत ही बड़ी संक्या है अब इसंक्या कितनी बड़ी हो सकती है तो हर संक्या के लिए यह में बहुत है में लाइज नंबर इन यह जो नंबर है एक्ष्ण मैद सेफिके ग्रेटर देन जीरोंगे सो तो आप्टिमाल ने लेकिन हम यह क्या देखते हैं जो omega 5 and omega 6 की value हमारे पास 1 and 1 आ रही है लेकिन omega 5 and omega 6 हमारे पास क्या है artificial variable omega 5 and omega 6 equal to 1 1 but these are artificial variable यह सब आठीपीचल है तो solution is not exist यहां पर artificial value हो को जो हमारे पास हमने माने है omega 5 and omega 6 artificial है तो उनके हमारे पास value आ रही है लेकिन हमारे पास हमारा इसमें लाक्ष होता है कि हमारे पास छिरू यह हमारे पास हमारे पास निकल जाएं क्योंकि यह artificial है लेकिन इसकी value आ रही है तो इसका मतलब है जो हमार पास solution है वह exist नहीं कर रहा थैंक यू फ्रेंट्स आपका हमारे चनल में स्वागत है आज जो हम पढ़ने वाले वो question है रहार दाद्वर्व अवधा फॉल्विव अन्सौलव इंट सॉल्व इट पिश्चिन हमारे पास राहिस्तान उनिवरसिटी नो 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 में नो में फिरस अब यह question solve करते हैं तो सबसे पहले हमें duality change करते हैं तो duality change करने के लिए क्या करना होगा मिनीमम है तो यह maximum change हो जाएगा maximum ZD फिस मिनीमम में तो यहां पर greater than equal सब्सक्राइब होती है अगर मैक्सिमम होता और यह होता तो सबसे पहले सो मिनिमम में चैंज करते उसके बाद हम सोल्व करते अब यहां पर मैरे इस्टेंटर फॉर्म है यह यह जाएगा मैक्सिमम जैडी एक्वल टू यहां से वन ओं ओमेगा वन प्लस तू ओमेगा टू सब्सेक्ट टू जो कंडिशन आएंगी वह यहां से यहां से आएंगी ओमेगा वन प्लस यहां से टू ओमेगा टू यहां पर ग्रेटर य यह जू कहा है तो लेष् दें एक्वल टू ठी. यह यहें और प्लस three omega 2 less than equal to 1 फिर्स हमने चेंज कर लियाए जा पर omega 1 and omega 2 greater than equal to 0 अब फिर्स हमने प्रहनी वीडियो में जो हमारे पहले जो वीडियो में थी उसमें हमने समझाया कि किस तरह से हम solve करते हैं किस तरह से हम duality चेंज करते हैं वहां पे हमने इसको और वी समझाया आप वहां पे देख सकते हैं इसको अब इसको solve करते हैं तो इसको solve करने के लिए simplex method बनाना इसको तो इससे solve करने के लिए हमें सबसे पहले इसमें basis बनाना होगा तो यह inequality को हमें equality में change करना होगा तो यह दो जाएगा maximum z equal to omega 1 प्लस 2 omega 2 subject 2zemegar 1 plus 2 omega 2 plus omega 3 omega 3 फ़ल्स यहापको है कि slack variable है equal to 1 and omega 1 plus 2 omega 2 से एक्वें प्लस 0 ओमेगा 3 कि थो सैंट लेंग अबेन हैं ओमेगा 4 है इक्वल टु возможность याँ पर यह 9 था अ हेडिए यह ओमेगा 1 ओमेगा 2 ओमेगा 3 है ओमेगा ओमेगा 2 मिजा 1 ओमेगा 3 विवूीज littleszy ए इक यॉल तो तो हम यहां पर यह देखते है इसमें जो गणांक मैट्रिक से वो निकारते हैं तो यह बराबर क्या है अपने पास वन तो वन जिरो वन तो जिरो one फिर यहांपर हम देख सकते हैं यहांपर अगर इसको हम लिखे अलफ़ आफ़ा वन एलफा टू alpha 3 alpha 4 तो यहां पर alpha 3 and alpha 4 वाले column alpha 3 and alpha 4 यह दूर्ड हमारे पास लिए आइडेंटिमेट्रिक्स बना रहे हैं तो हमारे पास जो basis होगा वो alpha 3 and alpha 4 हो जाएगा अब हम पहले simplex table बनाते हैं फिर्ट यहां पर हम लिखते हैं सी भी कोस्ट वेल्यू बी बेसिस के जो एलिमेंट होते हैं वह जो एलिमेंट बनाते हैं ओमेगा भी एंड बी और यहां पर सीज़े आपके इसमें हमार पास ओमेगा बन ओमेगा टू ओमेगा थ्री ओमेगा बन ओमेगा टू ओमेगा थ्री ओमेगा फोर और सीज़े जो कौस्ट वेल्यू है वह अपने पास वन तू तो 1, 2 एंड इसके लिए 0, 0 अब फिर से तो हमारे पास बेसिस है वो अलफा 3 एंड एलफा 4 बना रहा है तो अलफा 3, एलफा 4 उसके लिए किसे कर्रोस्पोंडिंग है वो ओमेगा 3 एंड ओमेगा 4 तो ओमेगा 3 ओमेगा 4 पर कोष्ट वैल्यओ के आया उनकी दोनों की 0 एंड जियरो जीरो यहां पर बी की आया बी की की आया यहां पे जो है 3 & 1 तो 3 1 और फिर स्थिह आजाएगा इसका को यह मैंट्रिक्स आजाएगा पूरा तो 1 1 2 फिर्स यहां पर हमने मिश्टे किया यहां पर 3 था तो यह 3 आएगा 3 फिर्स 1 1 2 यहां पर हमने मिश्टे की थी थी 3 यहां पर भी 3 आएगा तो यह 3 यह आचका है फ्रेंट्स हमारे पास यह पहली सिंप्लेक्ष यह बहुत है अब इसमें निकालते हैं ज्ज माइनस सीजे फिर्स ज्जे माइनस सीजे क्या होता है वह होता है वह होता है यह आँप सेंफ जूश्ट finds जी रो और एसी क्या होता है जो इल्लमेंट का इलिमेंट्टों होते हैं इनके मल्टिपल्स जीरो एंटु 1 जीरो ऑन जीरो गया मैनस सब्से मिनिम्मकों स यह तो जबसे मininम देखते मिनिमम्-zj-cj ब्राबर है माइनस टू माइनस टू कौन सा यह अलफा टू से रिलेक्टर नहीं तो अपने पास एंट्रिक वेक्टर हो जाएगा अब फिर्ट यहां पर निकालते हैं इंट्रिक फेक्टर आम ने काल लिए तो इसी के क्रोस्पोंडेंक हमें निकालना है XBI और YIJ वोती होता- यहां यहां फिर्ट यहां पर यह थी निकालना है क्योंकि टू सेकेंड अलिमेंट है यह चोड़ी जे टू इस कॉलम के कॉलम बाई निकालने तो तो 3 अपॉन 2 यह हो जाएगा 3 यह हो जाएगा बन अपॉन 3 अब फेर्ट यहापर देखते हैं मिनिमम कौन सा है इन दोनों मिनिमम देखते हैं 3 वाई 2 और 1 वाई 3 में तो मिनिमम है पने पास 1 वाई 3 3 यह मिनिमम में तो यह जो होगा leaving यह जाएगा अलफा ओमेगा 4 वालना आप को अब फ्रेंड हम सेकंड सेप्ल एक स्टेबल में आते हैं सेकंड ए मोद्ट सेंप्ल एक स्टेबल तो उसका प्रारूप यह होगा अपने पास है CB B Omega B B C J Omega 1 Omega 2 Omega 3 Omega 4 1 2 0 0 यह फिर इसी के अकोर्ड हैंगा अपने पास है अब यहां पर हमने देखा जो Alpha 2 था वो entering vector था और Alpha 4 था वो living vector था यह तो अपने पास 0 क्योंकि Alpha 3 तो इसमें है Omega 3 पर कोई इस तरह यहां पर entering vector था Alpha 2 Alpha 4 की जगह Alpha 2 आएगा Alpha 2 Alpha 2 की value क्या है cost value क्या है 2 तो यह 2 Omega 2 अब फ्रेंट्स यहां पर हमारा जो man उद्दिश होता है वो होता है हमारे पास यहां को इसको one बनाना होता है तो इसको one बनाने के लिए हमें दोनों तरफ पूरी रों में three से डिवाड़ करना होगा तो यह हो जाएगा one upon three यह हो जाएगा one upon three करके इस रों में से अगर इसको घटा दें तो यह हमार पास zero हो जाएगा फिर समय साथ में यह भी ध्यान रखना है कि अगर ऐसा करने पर हम जब इसको जीरो इसको जीरो बना रहे होते हैं यहां पर तो इस यह हो जाएगा two by three और three में से two by three मैनिस करना है तो फिरस यह हो जाएगा seven by three इसी तरह two by three one minus two by three यह हो जाएगा one by three यह zero one यह हो जाएगा आपने पास friends यह sorry यह one by three था तो यह हो जाएगा आपने पास minus two by three अब यह हो गया अब फिर सम फिर सब zj minus cj निकालते हैं अब zj minus cj निकालते हैं तो zj minus cj क्या होता है cb xb cb xb minus cj तो cb xb 0 into 1 by 3 2 into 1 by 3 minus 1 तो 2 into 1 by 3 हो जाएगा 2 by 3 minus 1 क्या तो यह हो जाएगा minus 1 by 3 इसे तर जिरो इन्टू 0 हो जाएगा 2 into 1 minus 2 यह 0 इस तरह यहां पर क्या तो 0 into 1 0 2 into 0 0 तो यह 0 यह पर क्या तो यह 0 होजाएगा टू इन्टू 1 वाई 3 तो 2 वाई 3 माइनस 0 तो 2 वाई 3 रहेगा यह हो गया हमार पास अब फिर निकालते हैं कि पहले देखते हैं सबसे पहले कि इसमें प्रेजिए लीबिंग वेक्टर कों सा है जो सब से नेगेटिव होगा मिनिमंगा कि देखते हैं मनेजी माइन चीजिए देखते हैं तो मिनिमंगा नियुक्त क्या माइनस 1 जैसको हम बोल सकते हैं B upon Yij तो B upon Yij इसी के लेना है क्योंकि alpha 1 हमरे पास leaving vector है sorry entering vector है तो entering vector यहां पर 7 upon 3 divided by 1 upon 3 तो यह हो जाएगा अपने पास 7 upon 3 divided by 1 upon 3 7 इसी तरह 1 upon 3 divided by 1 by 3 यह हो जाएगा 1 तो अब देखते हैं इसमें minimum कौन सा minimum यह है हमारे पास है जो कि हमारे पास omega 2 alpha 2 से related है तो alpha 2 होगा वह living vector हो जाएगा friends यह alpha 2 living vector हो गया तो फिर से हमें सब्सक्राइबल बनानी है थर्ड सब्सक्राइबल अब इसको बनाते तो प्रारूप होई होगा c b b omega b b c j omega 1 omega 2 omega 3 omega 4 1 2 0 0 अब यहां पर हमारे पास देखते हैं alpha 3 हमारे पास इस पर कोई effect नहीं पड़ता तो alpha 3 alpha 3 रहेगा omega 3 रहेगा और यह 0 लेकर alpha 2 की जगे हमारे पास alpha 1 इंट्र कर रहा है तो यह रहेगा alpha 1 omega 1 और हमारे मैं लच्छ वहता है इसको हमें 1 बनाना होता है तो बन बास भाई ठीक से यहां तो इसको इसको यह पर आता होता है तो इसको बन बनाने के लिए हमें क्या करना होगा इस रो में हमें करना होगा तो प्र आधसी त्रीं करने offers यह हुजाए गुंपस बनाना अभा इसको जीर बनाने के लिए क्या करना होगा इस में बंभाई हुआ पहले जीरो डिवाइड करना होगा तो 3 से वाइड ती त्री तो यहां पर रहे गा टो यह होगा तो यह जाएगा तो यहां ila यहां पर करेंगे तो यह हो जाएगा अपने पास बनवाई three से multiply करना है तो यह हो जाएगा 1 माइनस one हो जाएगा यह one and minus one फिर से हमdadeज है Conf De Ridge माइनस साथ निकालते हैं उसमें जाज है माइनस साथ जाज है निकालते है तो 0 0 तो 0 हो जाएगा 1 into 1 minus 1 0 01 into 3 minus 2 1 यहां पर 0 into 1 0 रहेगा 1 into 0 0 रहेगा यह 0 0 into minus 1 0 रहेगा 1 into 1 1 रहेगा अप्णने सभी जैरजे चुंकि जैरजे मैनस सी जे greater than equal to 0 फोर जैर जैर जे मैंनिस सी जे जो greater than equal to 0 है तो टेबल इज ऑप्टीमल है अफिर इस टेबल अपनी जो अप्टिमल आ चुकी है तो इसका सॉलुसन हो गए आपने पास ओमेगा 1 बराबर 1 और ओमेगा 2 बराबर 0 ओमेगा 3 और ओमेगा 4 के हमें जरूद नहीं है क्योंकि हम मैकीमम जड़के सब्याय हुआ मेक्सीमम जड़के निकाल रहता है तो मैक्सिमम् जाइं निकाल रहे तो omega 1 plus 2 omega 2 यह हो गया omega 1 plus 2 omega 2, तो यह value आ जायेगी omega 1 equal to 1 plus 0 equal to 1 फैर यह है पर हमारे पास आ चुखा है 1 और हमारे हमारे पास जो प्रोब्लम थी वो थी minimum z equal to 3x1 plus x2 तो minimum z यह तो minimum Z omega था यह हमारे पास आए था minimum Z omega बराबर क्या होगा है जो यह अपने पास दोनों में optimal हमने duality से इसको optimal नकाला है तो minimum Z omega बराबर भी बन होगा है थैंक यू फ्रेंड्स हेलो फ्रेंड्स आपका हमारी चनल में स्वागत है आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो प्रोब्लम है solve the following problem by writing its duality हमारे पास प्रोब्लम दी होई है प्रोब्लम है maximum करना है हमें Z को जो maximum objective function है वो है 27x1 plus 21x2 plus 30x3 and जो अपने पास conditions दी हुई है वह अपने पास 3x1 plus x2 plus x3 less than equal to 4 x1 plus x2 plus 2x3 less than equal to 4 sorry 2 दिया हुआ है है 2 and x1, x2 and x3 सभी greater than equal to 0 है फिर इसको change करने के लिए हमें यह दिया हुआ है इसको पहले हमें इसकी duality change करनी है तो इसकी duality निकालते है हम सबसे पहले solve duality के लिए क्या लगा है कि सबसे पहले हमें matrix पता होना सही कि matrix कौन सा बनाते है तो matrix यह बराबर होता है बनाया अपने पास 3 1 1 1 1 1 2 1 1 2 यह फिर यह हो गया हमारे पास और जो x है वो है अपने पास है x1 x2 x3 यह अपने पास हो है अपने पास बी बन बी बन क्या है अपने पास फो फोर एंड टू और अपने पास जो c है फ्रेंट्स हो है अपने पास 27 21 30 फ्रेंट्स इसको यह है इस फॉर्म में अपने पास प्रेंट्स है मैक्सिमाइज जैड एक्वल टू सी एक्स सी और एक्स का मिल्टिप्लाइ फिर आपने पास इसटेंटर फॉर्म में इसका हम ड्यूम्टिप्ली जो करते आपने पास इसको जैड़ स्ब्सक्राइज पिंट्रांस्फोर्फोर्ज जो विया सका ट्रांस्फोर्ज विया एक्स फोर ड्चो इसको रोवाईज, खो अगर तो लंबाज था वो रो राज आज़ चुक है भी ट्रांस्पोज और ओमेगा क्या है यहाँ पर इसी के अकॉनच लेने दो है आपने पास तो यह ओम्बेगा-वन ओम्बेगा-टू यहांसे हम पता कर सकते हैं कि यहांपे दो हो हैं तो ओम्मेगा-जो कोफिसेट होगे वो दो होगे यह हो गए ओमेगा-वन ओमेगा-टू और वो चन्डिशनस वनेंगी वह आज strangers क्या एंग कि कि 3 1 1 1 1 2 इनकी रोका हमने कॉलम में लिख दिया है जो रो वाइस था उसको कॉलम वाइस लिख दिया हमने यह यह ट्रांसफोर्ज हो गया यहां पर हम लिख लेते हैं इसका जो ड्रॉल्टी होते है वह होती है मिनीमम जैट डी इक्वल टू यहां कि यहां पर लैस देन का साहिय था तो एक्रेटर देन उक्वल टू CT तो यहां पर आएगा OMEGद कR जैवन इक्वल टू कॉ 27 21 30 यह रो कॉलम है यह रो रॉवाइस है तो इसको कॉलम पर बाइस लिख देंगे 27 21 30 तो फ्रेंट इसका ड्योल्टी है हमारे पास यह ड्योल्टी जो प्रोब्लम थी वह आ चुकिया है मिनीमम जैडी एक्वल टू 4 ओमेगा 1 प्लस 2 ओमेगा 2 सब्जेक्ट तू जो कंडिशन आए हो आए हमारे पास 3 ओमेगा 1 प्लस ओमेगा 2 ग्रेटर देन उक्वल टू 27 ओमेगा 1 प्लस ओमेगा 2 ग्रेटर देन उक्वल टू 21 और ओमेगा 1 प्लस 2 ओमेगा 2 ग्रेटर देन उक्वल टू 30 सब्सक्राइब करने के लिए सबसे पहले हमें जो इन इक्विल्टी को एक्वेशन में चेंज करना होगा तो इसके लिए छेशन में इसमें जो निम्ता पूरग पूरग फलन है यानि शेट सर्प्लेस वेरिबल सर्प्लेस वेरिबल जोड़ना होगा तो वह जाएगा अपने पास मिनम्म zwei टी एकुल टू फोर ओमेगा बन प्लस टू ओमेगाड़ू एंडर वह भी में फ्लेक्षी चाइब्स आधर स s1 minus s1 equal to 27, omega 1 plus omega 2 minus s2 equal to 21, omega 1 plus 2 omega 2 minus s3 equal to 31, omega 1 omega 2 omega 3 s1 s2 s3 सभी greater than equal to 0 है, फ्रेट्स यहां पर हमने इसको equations में change कर लिया, लेकिन हम देखते हैं कहीं भी हम इसमें से अगर इसका हम यह की फॉर्मल लिखे हैं इसको तो यह आजाएगा अपने पास यह की फॉर्मल लिखे हैं तो यह आएगा 311111-100 0-1 0, 0, 0-1 यह इस फॉर्म आएगा, यह जो बन खाएगा वह इस फॉर्म आएगा लेकिन हमें इसवे कोई भी हमारे पास identity matrix नहीं है यहां हमें हमारे पास three cross three का कोई identity matrix मिल जानी चाहिए तो लेकिन इसमें कोई ऐसख three cross three का identity matrix नहीं बना सकते तो हमारे पास कोई basis नहीं है यह basis बनाने के लिए इसमें हमें एक artificial variable जोड़ने होंगे हर रूम में artificial variable जोड़ेंगे तो अपने पास प्रोब्लम चैंज हो जाएगी हो जाएगे minimum कि जैडी एक्वल टू फोर ओमेगा बन प्लस टू ओमेगा त्री अब ओमेगा ट्री प्लस जीरो एस बन प्लस जीरो एस टू प्लस जीरो एस त्री यह दो इसके कर्सपोंड श्री के अब तो artificial variables जोड़ने होंगे उसके उसके लिए हमें माइनस एम माइनस बीग एम में थर वाला फॉर्मूला यूज करना होगा तो दो यूज फॉर्मूला उसके लिए हमें यहां पर माइनस माइनस एम अब वो अगला जोड रहे हैं कि आपक एस फूर माइनस ms5 minus ms6 यह हमने जोल difference ms6 तक हम जोड़ चुके हैं और जो condition है वो आजाएंगे हमारे पास 3 omega 1 plus omega 2 minus s1 plus s4 जोड़ा है हमने इसमे s4 equal to 27 omega 1 plus omega 2 minus s2 plus इसमे हमे s5 जोड़ा है तो यह हो गए हमने पास 21 omega 1 plus 2 omega 2 minus s3 plus s6 equal to 30 omega i greater than equal to 0 si greater than equal to 0 for all i i के हर वैलू के रहे omega i greater than 0 है और si greater than equal to 0 है अब यह हो चुका है हमारे पास अब यह हो चुका है तो हम इसमे यह बनाना चाहिए तो हमारे पास यह बन सकता है यह को हम लिखे है मैट्रिक्स को लिखे है तो वह लिखा जाएगा मिने पास 3, sorry 1 3, 1, 1 1, 1, 2 S1 के कोफिसिट माइनस 1 इसमें बाकी में 0 है इससी तरह S2 का इसमें 0 है माइनस 1, 0, 0, 0, 0, माइनस 1 अब S4 का देखते हैं तो हुआ जाएगा 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1 अपरेंस यह आ चुका है हमारे पास यहाँ पर इसमें बन रहा है जो कि यह को हम लिख सकते हैं अलफा 1, अलफा 2, अलफा 3, अलफा 4, अलफा 5, अलफा 6, अलफा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 अलफा 7, अलफा 8 यह लिख सकते हैं फ्रेंस यहाँ पर अलफा 6, अलफा 7, अलफा 8 यह तीनों मिलके आइडेंटिमें बना रहे हैं उपने इसको प् GIR बेसेस ले सकते हैं उफसर्व को में सकते हैं तो हम फस्ट सिंप्लाएक स्टेविल बराते हैं है हैं फर्स्ट सप्लाएक सेपहल बनालते हैं तो से माँ फूट करने होती है yeah आपर छील बी ब्क उमेगा- deserved यह ली सीजे प्रेस्ट बीम यहां पर इस रोव में हमें यह पूट करने के ओमेगा वन वाली रोव यह कॉलम यह आएगा ओमेगा टू ओमेगा थ्री ओमेगा फूर ओमेगा फूर ने सब्सक्राइब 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 यहां पर हमेरे पास कॉस्ट वैल्यू आएगी वह आएगा अपने पास क्या अपने पास फूर टू उम्मेगा थ्री इसमें प्रेस्ट नहीं है तो इसको काट सकते हैं यह होगा पूर फॉर थार यहां ओम्राइख को ट्रक है नहीं तो जीरो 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 माीनस एम कर देना को यह पूट पर कर देना इस इसा फॉर 3, 1, 1 1, 2 1, 1, 2 minus 1, 0, 0 0, minus 1, 0 यहां पर यह समली के कर लिया है यहां यह S1 आ गए S2, S3, S4, S5, S6 इसको मैं इदर कर लिया है तो यह हो गया S3 हो गया है 0, 0, minus 1 S4 के लिए 1, 0, 0 0, 1, 0 0, 0, 1 यह हो गया फ्रेंट्स यहां पर यहां पर बेल्यू B की बेल्यू पूट करनी जो B की बेल्यू क्या है यह रहे है अपने पास 27, 21, 30 27, 21, 30 ओंवे का भी मैं यह पूट करना है S4, S5, S6 जो हमारे पास identity matrix बना रहे है S4, S5, S6 B में हमें यह जो हमें यहां से जो हमारे पास कोलम थे वो alpha 6, alpha 7, alpha 8 तो alpha 6, alpha 7, alpha 8 और cost value के आपनेंट्स हमारे पास माइनस M, माइनस M, माइनस M, यह है फ्रेंट्स अब इसके लिए हम calculate करते हैं, ZJ माइनस CJ तो फिर ZJ माइनस CJ calculate करते हैं तो यह आजाएगा अपने पास माइनस M, माइनस M, माइनस 3 M तिनों को सम कर देते हैं, तो यह आजाएगा अपने पास माइनस 5 M, माइनस 5 M, प्लस 4 अब इसी तर इसको क्या तो यह आगया माइनस 4 M, प्लस 2 यह आगया M, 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 0, 0, 0 फिर यह आच चुका है हमारे पास है अब हम देखते हैं minimum zj minus cj minimum zj minus cj देखते हैं तो minimum zj minus cj क्या है अपने पास है यह अपने पास minus m minus 5m plus 4 यह सबसे minimum है friends तो हमारे पास alpha 1 जो होगा entering vector हो जाएगा यह हो गया alpha 1 entering vector अब leaving vector के लिए हम देखते हैं है इस में से यह आएगे तो living vector के लिए देखते हैं जो minimum कि एक्स भी आई एक्स भी आई क्या है एक्स भी आई मतलब यह वैल्यू बीकी वैल्यू 27 अपॉन 3 इसी कॉलम्बे से इस तरह 21 अपॉन 1 30 अपॉन 1 तो फिर सिया जाए आगा आप सेविन इसे इस तो फिर से जो होगा है वह पास living vector हो जाएगा अप्र सब नई सब्सक्राइब बनाते हैं अब फ्रस नई सब्सक्राइब बनाते हैं तो वहां पर इस नहीं पड़ेगा इसलिए उसके बाद हमने सिंप्ल एक स्टेबल बनाने के लिए सबसे पहले कोश्ट वेल्यू आपस यहां पर एस पॉर गया है और एलफा बनाया है तो यहां पर आजाएगा एलफा बन एक्स बन सुर्यों मेगा बन ऑन आ जाएगा यहां पर और इसक में मिनिमum देटिए आलाधेक उसके लिए वीए मैक्सिमम में बदलना होगा उसके लिए मैक्सिममùm द्रि ईकुल टो माइनस फ four ओंबेगा वन मााइनस टो ऑंबेगा डुबार की से सेम रहेगा हमने यहां पर मिश्टे की थी यह सने माइनस पहले इसको maximum च्छा से मेरे प्रिवीश्य पर इस उसके पास हमें आर्टीपी सिल बेडिवल के एकॉरड जोड़ना है तो यह जाएगा मैंनेस फूर उमेगा वन मैंनेस टू इस फ्वाइफ कि यह जाएगा तो कोश्ट विलिए मैंनस द्री मैंनस फूर मैंनस पूर मैंनस एम यह एक अपने पास अल्फा एसफाइब एसजिक्स ओमेगा यहां पर सोरी एल्फाइब एल्फाइब एट सोरी एल्फाइट यहां पर एपने पास और विट्रीट एस्टिपीव एस्ट आइस तो यहां पे साथ सब्सक्राइब होतना हो सब्सक्राइब एक पूरे आइब करना होगा तो यह जाएगा नाएन यह बन वाइट्री माइनस बाइट्री आइप ya O 004 में लिए भी कर दिया तो यह जागा जिरो जिरू अब फीर से मारा अग्ला काम होता है वह होता में इस स्कॉलम में पारखी जम्में अल्प बंडर करतो उसकं बनाने के लिए बाकि कि दोनों को गध और जीरो हमें इस तरह से करना होगा कि इसमें से कुछ घटा हैं और इस मैं से अवर इस मैं से इस रों मैं से अगर इस रों को घटा हैं तो यह 0 हो जाएगा लेकिन इस कंडियों में nine nine nine, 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 nine nine ndy one, nine is negative हो जाएगा लेकिन व्हून यह भ़ा पशूत यह हमार 9-9 एकोल दो 12 यह 0 यह उजाएगा 1-1 अपून 3 2 भाइ 3 इस तरह माइनस 1 यह उजाएगा माइनस 1 जिरो मेंसे यह हमने माइनस किया तो 1 भाइ 3 यह उजाएगा हमने पास पास-1 जिरो वन जिरो इस तरह यहाँ पर क्या हमने तो 1 इस में से इस रो में से इस फर्स रो को गटा दिया है तो यह गटाने पर यह आज आएगा पास 21 जिरो 5 भाइ 3 1 भाइ 3 0 माइनस 1 0 यह आ गया फिर से हम जर्जे माइनस सीजे निकालते हैं जर्जे माइनस सीजे निकालते हैं तो फिर यह आ जाएगा पर यह जिरो हो गया माइनस 4 यह जिरो हो जाएगा इस तरह से पर इसमें क्या तो माइनस M into 2 by 3 माइनस M into 5 by 3 दोनों का एड किया तो माइनस 7 by 3 माइनस 7 by 3 माइनस 2 by 3 माइनस 2 by 3 यह दोनों यहां पर जाएगा एपने पास सबसे में से इसका इस कॉलम के पार्ट पार्ट बी की जो टर्म है इसका इसमें डिवैड करना हम है तो यह जाएगा 9 upon 1 by 3 तो 9 upon 1 by 3 हो जाएगा 27 12 upon 2 by 3 हो जाएगा अपने पास 18 इसी तरह यह हो जाएगा आपने पास 21 upon 5 upon 3 इसको लिख सकते हैं 21 into 3 upon 5 फिर्स में मिनिमम देखते हैं तो मिनिमम आपने पास यह है 21 into 3 21 into 3 into 5 तो यह किस से जड़ा होगा है s6 से या alpha 8 से जड़ा होगा है तो s6 जो होगा है वह अपने पास leaving factor हो जाएगा और हम फिर से एक simplex table मनाते हैं 3rd simplex table तो इसके लिए वही काम करते है cb b omega b b cj omega 1 omega 2 s1 s2 s5 इस वार हमें s6 को लिखनी ज़रूत नहीं क्योंकि हमार पास पहले leave कर चुका है तो इसको लिखनी ज़रूत नहीं जाएगा माइनस 4 alpha 2 इंट्री क्या है तो यहाँ हो जाएगा माइनस 3 माइनस M यह हो जाएगा alpha 1 यह अपने पास क्या alpha 7 11 ऐलफा 2 ओमेगा 1 यह क्या s5 और omega 2 यह हो गया फ्रेंस अब मैं सबसे पहले क्या करना है इसको बनाना है मैं तो इसको बनाने के लिए इस पूरी रोण क्रोम है इसका डिवाइड करना होगा तो इसका डिवाइड करने पर यह आजाएगा आपने 63 upon 5 0 1 1 upon 5 0 minus 3 upon 5 यह हो गया फ्रेंट्स 0 1 1 upon 5 0 minus 3 upon 5 अब next term में क्या करना होता है next term में करना होता है इसके इंटर्म को 0 बनाना है इनमें multiply करना है किसी चीज का किसी का भी multiply कर सकते जैसे है इस में हम 2 x 3 का multiply करने के बदें इसको घठा दें हमारा पॉसुंन जो आएगा वह आएगा chopped फाइव 00 कि माइनस वर है इसी तारहिए इसमें अब अनर्व स्था करने के बाद से इस लोह को माइनस करें तो यह हमारे पास वाले पास आठाएगा 24 upon 5 1, 0 minus 2 upon 5 0, 1 upon 5 अब फर सम्पर से जड़ी माहिन सीज़े चेक करते हैं जड़ी माहिन सीज़े तो जड़ी माहिन सीज़े चेक करते हैं तो यह आज है आहागा 0, 0 minus M by 5 plus 6 by 5 यह M minus 2 by 5 M minus 2 by 5 अब फ्रेंट्स यहां देखते हैं जो सबसे नेगेटिव है वो यह है अपने पास सबसे नेगेटिव फ्रेंट्स यह है तो alpha 5 जो होगा s5 जो होगा entering vector होगा फ्रेंट्स यहां पर हम इस last वाली term को solve करना भूल गए हैं इस वाल टर्म को solve करते हैं तो यह हो जाएगा माइनस एम यह आएंगे 010 यह उसी तरह से आएंगे जैसे हमने बाकी इन में जो क्या है उसी तरह से इसको करना है यह alpha 5 जो होगा इस पार entering vector होगा और leaving vector होगा उसके लिए में minimum check करते हैं इस column में जो भी है उनका इसमें डिवाइड कर देना है तो यह हो जाएगा minimum आजाएगा अपने पास लेकिन यहांप माइनस है तो माइनस वाले को हमें द्यान लीव कर देना माइनस वाले को उग्नूर कर देना हमें तो इन दोनों को सब्सक्राइब ना है ना जो कि अपने पास अपने पास सेवन यानिके सब्सक्राइब तो आपके सब्सक्राइब करते हैं मुद्सक्राम इसका प्रारूफ होगी होता है CB B Omega B B C J Omega 1 Omega 2 S1 S2 S5 S6 को लिखने ही ज़रूद नहीं कि S6 अपार पार पार लीव कर चुका है यह minus 4 minus 3 000 यह अपने पार इसके cost बोले है minus 4 minus 3 और इसकी जगह आया आपने पास है पर S5 की जगह आया आपने पास तो यह यहां पर पर माइनस एम था सोरी यह माइनस एम था और यह माइनस टू था यह था तो यह आपने पास माइनस इसकी जगह आया तो इसकी जो कोश्ट बहुत जीरो यह माइनस टू यह आपने पास है यहां लागा अलफा फाइव अलफा टू ओमेगा बन एस फाइव जल सोरी इंद्ट कर गया तो ऐस फाइव है एस थ्री एंटर क्या तो स् थी चुख स्थिर और टू ओर इसको व साइव्ट क्या है था हमने तो सबस्वे पहले क्या करना होगा है इसको शहार पास लिवीव पैक्ट ख pilots इसमें डिवाइड करना होगा हमें 2 अपन फाइब करने की पार यहां पर यहां जाएगा जिडियो 0 2, 1 अपन टू, minus 5 उपन टू, एंड 1 यह आ जाएगा फ्रेंड इसको हमें 1 बना लिया हमने इसका डिवाइड करने की बाद 6 को हमने लीव कर दिया इस बार फिर इसमें हमको बन बना लिया तो वागी टर्म को हमें 0 बनाना होगा इसको 0 बनाना होगा तो इसमें 1 उपन फाइव करो और इसके बाद माइनस कर दो इसको तो यह आज आएगा अपने पास एट 3, 1, 0, minus 1 by 2, 1 by 2, and 0 और इसके तरह इसमें करेंगे तो इसमें हम क्या करना होगा जिरो बनाने के लिए 3, 5 को multiply करके एड करना होगा तो 3, 5 को multiply करके एड किया तो 18, 0, 0, 0, 1 यहाँ पर minus 1, 2, minus 3, 2, and 0 यह हो गया अब फिर से हम Z, J, minus C, J, निकालते हैं तो वह आजाता है जिरो, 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 वन, वन, यह फिर Z, J, minus C, J, greater than, equal to 0 है तो जो अपना पर solution है यह optimal solution है optimal solution के आपने पाए मैक्सिम, sorry, maximum Z, D, बरावर मैक्सिम, Z, बरावर, minus 4, omega 1, minus 2, omega 2, यह भी था, minus S4, minus MS5, लेकि लिए लिए लिव कर चुके तो इसे मतलब भी नहीं है यह कि 0 हो जाएगे तो minus 4, omega 1, minus 2, omega 2, यह इसमें मैन है तो minus, बराव, minus 4, omega 1, minus 2, omega 2, यह है फ्रेंस तो इसके लिए हमें omega 1 की value क्या है अपने पास omega 1 की value 3, तो minus 4 into 3, minus 2 into omega to 18, तो फ्रेंस यह आगे अपने पास minus 48, बर्ट हमें यह minimum ZD चाहिए थी, minimum ZD equal to, इसमें minus के multiply करना हो तो यह 48 हो जाएगा, अप्रेंस यह हमें minimum X के लिए फोलना चाहिए, तो इसका भी maximum, यह minimum है तो यह maximum ZD maximum ZD equal to 48 हो जाएगा, थैंक्यू फ्रेंस, आपका हमारे चनल में स्वागत है, अब जो हम पढ़ने वाले हैं, वह हम फर्ष्ट में नॉर्थ कोस्ट, नॉर्थ वेस्ट कॉर्णर रूल मेथड, सेकंड होता है, लोष्ट कोस्ट इंट्री मेथड या मैथड ऑफ मेट्रिक्स मिनिमा, और थड होता है, वह होता है आपने पास वह अप्रोक्षिमेशन मेथड, परस इन में से मेथड और भी हो सकते हैं नॉर्थ वेस्ट कॉर्णर रूल कोई करता है कोई भी हम रूल कर सकते हैं, लेकर हम्या हूँ प्राहनी वीडियो में बताये थे कि अमने बताय था कि फ्रेंज जो कि फोर आप कि अमने यह बताया था फोर आप बैलेंश ट्रांस्पोर्टेशन प्रोलम बिद एंप सोर्च एंड डेस्टिनेशन नंबर वेस्ट वेरियबल चाहिए नंबर ओफ वेरियबल एम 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 प्रस एंड माइनशन होना चाहिए और मैक्सिम नंबर ओफ यह हमें इतने हो सकते हैं वह निकालना होता है हमें जाए इसके लिए हम सॉल्व करते हैं और पहले हम इसको शौल करते हैं वह अपने पास method है पहला method जो आपने पास वह है आपने पास नौर्थ वेस्ट कॉर्णर रूल तो पहले method से solve करते हैं नौर्थ वेस्ट कॉर्णर रूल तो इसके लिए हम सब इसको टेबल को दुबारा से बनाते हैं इसको O1, O2, O3, D1, D2, D3 यहां फिर डिमांड है तो डिमांड है वह क्या अपने पास है डिमांड 30, D4 VS में 30, 30, 30, 40 and 50 और यूनिट अभे लेवल है वह हमारे पास 20, 60 and 17 फिर्ट यह है हमारे पास और साथ ही हमारे पास जो कॉस्ट है पर यूनिट कॉस्ट दी हुए है वह है अपने पास 3 लेवन 15, 13, 15, 14, 17, 14, 12, 13, 18, 15 and 20 फिर्ट यह लिख लिए हमने अब नॉर्थवेक्ट कॉर्डर रूर में क्या होता है कि जिन्नी हमारे पास डिमांड है और यहां पर नॉर्थवेक्ट और इस इस कोलम से में बनना है और उसमें कितना आएगा minimum of BI मतलब minimum of BI और यहां पर जो minimum है वो हमारे पास आजाएगा यहां मिनिमम क्या है 20 मतलब यहां पर available कितनी थी 20 अब लेबिल 20 है तो यह पने पास जो 20 है वो इसको सेंज़ कर देगा लेका यहां पर कमी है इसके पास 10 सब्सक्राइब कराद में यहां से जर्वत 50 एक पर catches dat करने यहां पर यहां पर 030 यह सब्सक्राइब कतने तो यह पर नहीं की अन्या पर थर्टी सप्लाई करने के बाद इसके बाद यहां पर ट्वेंटी रहे चुका है क्योंकि दस यहां पर कर चुका है थर्टी यहां पर कर चुका है इसके पास ट्वेंटी है तो यहां इसको देगा इसको दे दिया लेकि इसको देने के बाद इसके बाद अभी डिमांड है वह 20 डूम्हें रहा है था और यहां ऐस सप्लाइब कर दी तो इसके पास पचास तो पचास तो इस ताए समय आया यह यहार पास है ए यूट निमेटर्ड के सवल्यूसन ए और जो वैलू है वह वैल्यू जो कोश्थ लगेगी वह लगेगी इसके पास 20 x 13 plus 10 x 17 plus 30 x 14 plus 20 x 12 plus 20 x 15 plus 15 x 20 फिर हम लें मल्टिप्लाइ करके 20 x 13, 10 x 7, 13 x 14, 20 x 12, 20 x 15, 15 x 20 इन दोनों का मुर्टिप्लाइ करके यह हो गया फेन ले पास है है से टोटल िवेज़ हो गया हमारे पास ת 1990 है ले पर्णी मजट मतलब यह नहिए और नॉर्फ कर रूलर डीया हुआ है अब रूल समने तो मतलब यह यह नहीं है कि यह हमारे पास जो सॉल्विसन है यह मिनीमम बाल आ गया है यह मिनीमम नहीं है यह यह उनली बीएफस है इसे हम मिनीमम कैसे निकलते हैं वह आप नेक्स्ट व्यूडियों में पढ़ेंगे अब हम पढ़ते हैं इसी प्रोब्लम को लोग्ष्ट को से सब्सक्राइब करते हैं प्रेट आप इस प्रोब्लम को अपने पेज पर लिख लिए क्योंकि मैं इस प्रोब्लम को हटाने बाला हूं यहां से और इस दूसरी इसी प्रोब्लम को सॉल्व कर रहा हूं यहां पर तो यह प्रोब्लम यह दिखेगी नहीं यह यहां पर सॉल्व क 17, 14, 12, 13, 18, 18, 15, 20, यह होगा फैस, जो दिमांज थी वो अपर पास 30, 30, 40, and 50, और जो उनिट अवेलेबल थी वो अपर पास 20, 60, and 70, टोटल सम्ताप पूर 150 था, अब फिर लुटल, LCM, LCM method क्या कहता है, LOST COST entry method, सबसे जिसकी cost होगी, सबसे पहले वो अटर कर जाएगा, इसमें हम सबसे कम बाला देखते हैं, तो देखते हैं, आप 11 सबसे कम हैं, तो 11 सबसे कम हैं, तो इसमें entry कर जाएगा, 20 और 30 में से minimum entry करेगा, तो minimum 20 entry कर गया, तो हम यह 20 entry कर गया, तो यह row हमारे पास complete हो गई, अब इस row हमारे पास कुछ भी enter नहीं करेगा, इसको चाहिए तो हम cross कर सकते हैं, इस तरह से, यह इसमें entry कर जाएगा, अब फिस हम second lost में देखते हैं, तो second lost किया है, अपने पास 12 है, तो 12 में इसमें entry करेगा, यहाँ पे, तो यह 40 or 60 में से minimum करेगा, तो यह हो जाएगा 40, लेकिन अभी इसके पास 20 और available है, लेकिन इसको हमें और demand ही जरुत नहीं है, तो हम इसको काट सकते हैं, अब यहाँ में फिर से देखते हैं, इस जो काट है, उन row को और column को नहीं देखना है, उसके अलावा बाक पास ब sıkए कुछ भी नहीं है यह नहीं दे सकता है, तो इसके लिए, तो यहाँ पर देखते हैं, तो यह पर aos 13 के पास 20 को यहाँ वीघवा नहीं देखना है, क्योंकि अप्ने बच गई ते हम 20 आपने याद हम मूने हैं दैगा नहीं अब हम देखते हैं ज Saxon फ्रेडम करें जिसमें देगा वह होगा minimum अब इसमें भी दे सकता है इसमें भी दे सकता है यहां पर दिमांड है अपने पास कितनी 10 की और यहां पर दिमांड है हमारे पास 30 की यहां पर कुछ भी नहीं है तो 30 जो minimum कौन सा बैठेगा इससे 10 से मुल्टिप्लाइ करने पर यह बैठेगा तो यह यहां पर यहां पर यहां पर ओविसली यहां यहां देना होगा इसको और जो बाकी 30 यहां पर देदेगा इस तरह यह जो टेबल आई है यह यह पर यह टेबल आ चुकिए यह हमारे पर लिएवेमल यह टेबल मैथर से आ चुकि और इससे जो वेल्य होगी मिनिमम कॉस्ट होगी जो कोस्ट होगी कॉस्ट् वैल्य होगी 20 लेवन क्प्रस पूर्टी इंटू 12 प्लस 20 इंटू 13 प्लस 13 इंटू 18 प्लस 10 10 to 18 plus 30 into 20 इसका multiply कर लेते हैं तो फिर्स यह हो जाता है अपने पास 220 480 plus 260 plus 550 540 plus 180 plus 600 अपर 180 अब इसका सम कर देते हैं फिर्स इसका सम आता है 2280 यह जो पिछले उसमें देखाता है जो नौर्थ वेस्ट रूल था उसमें 190 190 आ रहा था और यहां पर 2280 आ रहा है अब बैसे लोश्ट कोश्ट अंट्री में थड़ है लेकि जाड़ा वेल्यू दे रहा है तो इसका मतलब यह नहीं है कि लॉश्ट कोश्ट अंट्री में थड़ होगा वह में इसमें मिनीमम जो मिनीमम बैलू वो देगा यह जरूरी नहीं है को इसा भी दे सकता है मिनीमम इसे आएकर शॉल करते हैं इसको मिनीमम करने के लिए यह व्लिए वीदे विन को बनाते इसको अगरी वीडियों पढ़ेंगे अब हम देखते हैं वह दो स्युन वोगल एप्रोक्सिमेशन मेथड़ है फिर उसके लिए भी हम यही टेबल बना लेते हैं इसी टेबल को हम नीचे लिख लेते हैं तो वह हो जाएगे अपने पास कि डीवन डीटू डीथ्री डीफॉर ओवन ओटू ओथ्री डीवन ठिरी डीवन दरीं दूटन रिक य्वन डीपटरीं । य्वीप north कि इसी डीवन दरीं वेले अटेज़ादों वेल्सू और फ्रेस यूनिट अविलेबल है वह अपने पास यूनिट अविलेबल है 20, 60 and 70 और जो डिमांड है वह अपने पास 30, 30, 30, 50 और यह अपने पास टूटल जो बैलास प्रावलम है तो यह होगा 150 और फिर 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 फोगल अप्रोक्सिमेशन में हम क्या करते हैं पैनल्टी निकालते हैं पैनल्टी निकालते हैं जो कि मिनीमम जैसे इस रोग को पैनल्टी हम निकाल रहे हैं तो हम जो दो मिनीमम जो मिनीमम लोश्ट दो इसमें 12 and 14 तो इसका हो गया 2 penalty और इसका है अपने पास 15 and 18 तो इसकी penalty 3 हो चुकी है इसी तरह इसकी निकालते हैं कि इसके कोणंबाइज Penalty निकालते हैं तो कॉलमबाइज पैनल्टी और अपने पास यहां पर हो जाएगे 13 and 17 के भीच में में difference हो जाएगा वह हो जाएगा फॉर एलेवन और फॉर्टी देवीच में थ्री टोएल और फिप्टीं के विच में थ्री और लेगे ट्वेंटी एं तो यहां पैनल्टी जीरू हो जाएगी 腺श में सबसे पहले देखते हैं सिमधर्टी फोर है अब फिसमें देखते हैं सब हो कहां पर है इस वाद वाला मिनिमम कोश्ट कोंच से पर यहां 20 पर है तो 20 यहां पर भढ़ देगा अपना इसके बाद यह खितम हो जाएगा अपने पास इसके पर देखते हैं तो इसकी पैनल्टी नहीं होगी इसकी भी चेंज नहीं है यह तो वन आ चुकी है पैनल्टी यहां पर 14-18-4 यहां पर देखते हैं तो यहां पर पैनल्टी आगे थ्री यहां पर देखते हैं तो 20-20 तो यह जीरो यह आ चुकी फ्रेंड्स अब यहां पर मैक्सिमम पैनल्टी देखते हैं तो मैक्सिमम पैनल्टी इसमें 14 है तो इसमे इसमें एंटर करेगा तो इसमें मिनिमम होगा उसकी इसकी दिमांड वोगी वो सप्लाई होगी फिर इसकी 30 है यहां से 60 है यह अपनी 30 देगा यहां पर तो इसके पास बच गया 60-30 यहां पर पूरी उचुके तो हम इसको काट देंगे अब फिर हम देखते हैं तो पैनल्टी इन की चेंज नहीं होंगे क्योंकि रोबाइज यह ही है और यहां पर पैनल्टी चेंज हो जाएगी तो रोबाइज देखते हैं इसमें 12 17 के बीच में डिप्रेस्ट जो है वह अपन इसमें 12 देखते हैं इसमें इसको कर देंगे तो यहां पर चाहिए चाहिए वह तो इसको चाहिए वह चाहिएंगी तो इनको लेने के लिए वह इसी में देखता है अब इसमें देखने की ज़रूत नहीं होदी क्योंकि लाइस्ट में जहां पर हमें डिमांड कम पड़ रही हो वह इसी के अकोडिंग बढ़ दी जाएंगी यहां पर हमारे पास 20 आ चुके तो यहां पर हम 10 बरेंगे यहां पर 10 की ज़रहत है तो 10 यहां से ले गए और यहां से 50 50 ज़रहत है तो 50 यहां से लेगा इस तरह हमारे पास है था स्लिशन आ गया टेबल आ चुकी है अगर वह स्लूशन नीकालना चाहिए तो वह स्लूशन होगा 30 इंटू 14 13 into 14 plus 13 into 12 13 into 12 plus 10 into 18 plus 10 into 15 10 into 15 plus 15 into 20 20 into 13 plus 20 into 13 अब फिर्स इसका सम कर देते हैं फिर्स इसका समय वो आगे आपने पास 2470 फिर्स हमारे पास इसका एक और इससे वोगल अप्रोक्सिमेशन से जो minimum value आचुकी थी वो आचुकी थी जो value आई है वो 2470 आई है इस तरह फ्रेंट्स यह इसका मतलब यह हुआ कि वोगल अप्रोक्सिमेशन या lost cost entry method या नौर्थ वेस्ट कॉर्णर रूल हम किसी से भी solve कर रहे हैं ज़रूर नहीं है कि उससे हमारे पास जो value वह equal आए value equal नहीं भी आएगी लेकिन जो अपने पास एक BFS मिल जाएगा उससे BFS को आगे solve करते हैं minimum करने के लिए उससो minimum करने काम जो वीडियो तरीका है वह में next video पढ़ेंगे thank you friends hello friends आपका हमारे चनल में स्वागत है आज जो हम पंड़े वाले हैं वह है transportation problem first transportation problem में क्या होता है transportation problem में दो मुक्चीज होती है वह होती है पहला source source जो होता है और second होता है destination है rare source हो जगह होती है जहासे हमें जो वस्तों होती है जहासे बेजी जाती है यहान पर बेजी जाती है source को हम एकर एकर से स्वागते है यह स्वाइज तुो है यह एस ठरी है और destination में मान लेते हैं जरूरी नहीं है कि इसके क्वाली destinations हो destinations ज्यादा भी हो सकती है क्योंकि एक से कहीं भी जगह कितनी भी जगह सामान बेजा सकता है तो destination हो गए अपने पास इसको यह डीवन हो गया यह डीटू हो गया यह डी थी हो गया अब जैसे यहां से यहां से हमारे पास सामन बेज़ा जा रहा है यहां पर भी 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 बेज़ा जा रहा है तो यह हो गया जैसे इसके हमारे पा गई है एकस बण 2 हो गया एकस बन 3 ऊगया एकस शन्वा फूर तरह यहां से यहां पर बजा जात त्यक्स यहां पर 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 यहां प आपर अपना प्राया में लेगा इसी तरह है नहीं जैसे हमने ऑपर मान आँगा है कि यह बिज रहा था चैसे में… इस तरह से हमने माल लिया अब फिर या पर जैसे हम यह लिखेंगे एक्स आइज है क्या होता है कि अमांट ओफ मेटेरियल कि तू भी ट्रांस्पूर्ड इजा है कि तू आएत शर्स तू जित देस्टिनेशन आइब शोर्से ये ज्ये डेस्टिनेशन पर ब्रीद कपा रहा है और सी इज तू आइज पर चैनल पर यह हमने पास कोस्ट आफ पर यह कोस्ट आफ कर सारी, निम्न्ADE बेस्ट को बंग के लेडिल्स प्रेशानें हैं। निम्न्ड थे इणिक से होग ठास इध डेस्ट मेंखके थोनी स्मूम्न के प्रेशा । यह मेरे जा रहा है यहां पर यह आई क्या है यह आई यह अपने पास यहां पर कितने हमारे पास प्रिजेंट हैं कितने हमारे पास प्रिजेंट हैं कितने हमारे पास बेजी जा रही है वह हमारे पास कितने उपलब्द है वह हमारे पास ऐसा ही यहां पर हम लिख सकते हैं इसको बीबन बीटू बीटू बीफूर यहां पर बन को कितनी आविच सकता है यहां बीटू को कितनी आविच सकता है तो ए आई availability सब्सक्राइबिल्टी ओफ आइट सोर्स एंड बी आई डिमंड बी आई क्या है डिमंड और डिमंड रुक्वाइड तू जेएथ डेस्टिनेशन और विशे पीज सओ बीजैं फर्सष यह है अब अब यहां पर अगर फ यह कंडिशन सेट कर रहे हैं आई बराबर वन टू सें यानि यहां पर रहे हैं तो तो i बराब यह बराबर 12 m यानि यह पर 4 bj यह कंडिशन स्ट्साइब हो रही है तो इस कंडिशन में इसको कहेंगे हैं पाइलेस ट्रास्पोर्टिशन प्रोब्लम् इस कंडिशन में होता बिए बैलेस्ट त्रांस्पोर्टिशन प्रोब्लम प्रॉंप प्रेंट्स और यह कंडिशन सेटिस्पाइड नहीं हो रही है तो उसको कहते हैं वह इसको बनाते हैं इसको मानते हैं जो हमें आगे पढ़े कि अगे पढ़ेंगे अब प्रेस हम देखते हैं बैलेस्ट ट्रांस्पोर्टिशन प्रोब्लम में मैथिमेटिकल क्या होता है यह होता है मारे पास मिनीमम जैड इक्वल टू आई बराबर वन टू जो पिछला एक्जांपल था यह एक्जांपल था इसी के अकॉर्डिंग ले र ऑसलगे यह बराबर बन टू फोर सी ऑईजे एक्स आईजे इस और वो सब्जेक्ट व कंडिसं स Meg वो होंगे हमारे पास x11 plus x12 plus x13 plus x14 equal to यह फ्रेट चाहसे x11, x12, x13, x14 equal to हमारे पास जह होंगी वो ai1 ai यहांने a1 परावर होंगी यह लिख सकते हैं a1 इसे दर x21 plus x22 plus x23 plus x24 equal to a2 x31 plus x32 plus x33 plus x34 equal to a3 फिस इन तीनों का sum इसके एक्वल है इन चारों का sum इसके एक्वल है अब इसी तरह यहां पर इन तीनों का sum होगा यानि कि इसका x11 और यहां से x21 एक्वल टू बी बन के एक्वल होगा तो यह हो गया एक्स बन बन प्लस एक्स टू बन प्लस एक्स टू बन एक्स इसी तरह से यहां पे टू पे आने वालों के लिए टू पे यहां से एक्स टू टू यहां से आ रहा है एक्स बन टू एक्स बन टू प्लस एक्स टू टू प्ल प्लस X 2 3 प्लस X 3 3 एक्वल टू बी 3 एड फ्रे एक्स 1 4 प्लस X 2 4 प्लस X 3 4 एक्वल टू बी 4 जहाँ पर फिर हमारे पास X I J greater than equal to 0 होंगे क्योंकि यहां से हम यहां पर हम जो शामान बेच रहे हैं जो भी हमारे पास जो भी अपर हम जो यहां बेज रहे हैं हमें सब पोजिटिव होगा क्योंकि हम नेगेटिव तो भी नहीं सकते तो इस कंडिशन में हो गया है एक्साइज एक्वल टू जीरो है अब फिर्स यहां पर एक रिदेशन होता है वह होता है हमारे पास अगर हम एक्क्वेशन 1 इसको एक्क् स्वेशन 3-4-6 करें तो से बिन आ जाएगी अगर हम टीनो इनको जोड़के और इंतीन उपर को मैंस कर दी तो हमारे पास यह चैन आ जाएगे फ्रेंस तो संडिशन हमारे पास क्या हो गया है जो यह जो सॉलुइसन होंगे यह अगी टोटल एक्वेशन है उन में से एक्वेशन होंगी वह जो रिजल्ट आ गया हमारे पास है ओनली सिक्स है एक्वेशन और एक्वेशन और नंबर ओफ हैं अगे बेसिक वेरियवल वह होंगे फ्रेंट समान नंबर वबेसिक वेरियबल जो होंगे थ्री प्लाइट थ्री सोर्स प्लस फूर डेस्टिनेशन माइनस वन एक्वल टू शिक्स क्योंकि हमारे पास एलाइज वह वह सिक्स है तो यह हो गया और नंबर ओप नोन बैसिक वेरियबल नंबर ओफ नोन बैसिक वेरियबल यह हो गया फ्रेंट समाने पास 12 माइनस 6 इक्वल टू 6 क्योंकि टोटल वेरियबल कितने हैं 12 यह x11 x12 x13 x14 इनको जोन लें तो यह 12 हो जाएंगे तो 12 माइनस 6 इक्वल टू 6 है अब मैक्सिमम नंबर ओफ बी एफस एक्वल टू 12C6 यह 12C6 के एक बी एफस के जो नंबर होंगे मैक्सिमम नंबर ओफ बी एफस होगा वो इनका कॉंबनीशन होगा 12C6 अब हम एज जनरल रिजल्ट लिखते हैं प्रेंट से जनरल में क्या होता है जनरल में पूरा ट्रांस्पोर्टेशन प्रोब्लम पूरा आ ट्रैंस्पोर्टेशन प्रोबलम विदए एंप सोर्से अंड़ ने संस्ट तो फ्रेंट यह नमबर पर फुट वेल नमबर वेंगा रूम्ट प्लस एग मैनस बन इसी तरग नंबर ओफ निंगी पैसरे वेरीबल वह वह होगा फ्रेस्ट MN- M M-1 यह होगा MN- M-1 और मैक्सिमूम नंबर ओफ मैक्सिमूम नंबर ओफ BFS वह होगा MNC M प्लस N-1 यह फिरस्ट मैक्सिमूम नंबर ओफ BFS होगा फ्रेसे यह पुछेज आते हैं बड़ी एक्जाम में पूछ जाते हैं यह हमारे पास जो जन्रल इसको मैं याद करना जरूरि होता है थेंक्यू फ्रेंट्स आपका हमारे चनल में स्वागत त्योर्म है आज जो हम पढ़ने वाले हैं वह है इस्ट्रोंग्ड्ड ट्योर्म क्या है लेट एक्सवार एंड एक्सवार बी एन उप्टिमल सॉलीशन ओफ दा प्राइमल प्रॉब्लम पी देन दियर एग्जिस्ट ओमेगा वार विच इस डुल प्रॉप्टिमल एंड साथ में यह कंडिशन सेटेस्पाई कर रहे होगा सी ट्रांसफूज एक्स बार एकुल टू बी ट्रांसफूज ओमेगा वार यह वी केंटेक दा प्राइमल एंड डॉल प्रॉब्लम फिर्स कोई भी हम प्राइमल प्रॉब्लम ले सकते हैं और उसके हम डॉल डी ले लेंगे यहां पर हम जो ले रहे हैं वो हमने रहे हैं मैक्सिमम जैड एकुल टू सी ट्रांसफूज एक्स सच देट सब्जेक्ट्टू कंडिशन से हैं मार पास वह यह एक्स एकुल टू बी यह मारे हमवारे पास यह ले लिए हमने प्राइमल प्रॉब्लम लेगे अब इसकिए हम जो डॉल्टी होगी डॉल्टी वह फ्रेश य कि यह ट्रांसफूज ओमेगा ग्रेटर देन एकुल टू सी एंड ओमेगा आई आर अन्रजिस्टिकेड़ क्योंकि क्योंकि आई बराबर बन टू एन यहां हमने सभी एक्विंस लिएं तो में अगोगा इस और कोई सैंब प्रॉब श्रीं सकता है मांईन सकता है कोई सैंट इसका तो हम सोल करते हैं ॉप्तिमल स्विशन और फी इस प्राइम प्रॉबलम प्रवेशनियों देदेता एक में प्रॉबलम है गवां पर जह पिए प्राव बराव क्या होता है वहां पर सी बी ट्रांस्पोज कि बी इंबर्स एज़ माइनस सी जे फिर जहां पे जाव यह प्राव जलिक्ते हम सी बी एक्स बी उसको सी पी एक्स वी को क्या लिख सकते थे और यह लिखते थे तहालनों सब्सक्राइब DMC वो basis होता था मारे पास जो भी basis होता था और उसका AJ से multiply होके यह हो गया हमारे पास minus CJ greater than equal to zero यह हमारे पास यह हो गया CB transpose B inverse AJ minus CJ greater than equal to zero for all J now take CB transpose B inverse बराबर ओमेगा बार्ट ट्रांस्पोज लेते हैं यहां पर हमने CB transpose omega inverse equal to हमने यह ले लिया तो यह हो गया ओमेगा बार्ट ट्रांस्पोज AJ minus CJ greater than equal to zero यह हो गया फ्रैस तो इसको हमने लिख सकते हैं ओमेगा बार्ट ट्रांस्पोज AJ greater than equal to CJ for all J यह इसको लिख सकते हैं ओमेगा बार्ट ट्रांस्पोज AJ क्या हो यह जिस जे जे बराबर for all J है तो यहां पर यह से multiply कर सकते हैं जो मैट्रिक्स हो यह होगा greater than equal to C J यह फ्रैस यह हो गया हमारे पास इसका हमने ट्रांस्पोज ले लिए तो यह हो जाएगा A transpose omega ओमेगा बार्ट ग्रेटर देन उक्कल टू CJ ट्रांस्पोज फिर समने निकाल लिए कि अगर जो प्राइमल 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 है उसके लिए कंडिसे सैटस्थाई यह तो प्राइमल 4000 के लिए प्राइमल प्राइमल प्राइमहरा BETH है तो ओमेगा वार अइसके लिए explorer सॉलीशन होगा सो ओमेगा बाफ इस ए कि यह ट्रांसपोज ओमेगा वार इस कंडिशन को सैटिस्पाइए कर रहे हैं सभी को कि इसको सैटिस्पाइए कर रहा है तो यह हमारे पास इसका यह हो गया कि जो ओमेगा वार है यह इसका फेजिबल पॉंट होगा कि फोर अप्टिमल टी अगरिए अप्टिमल होगा कि इसके लिए यह सो करना का फित रांसफोज 5 आप सीच वार psychologist ओमेगा वार अब्रिक्ष्ख यह ऐस्ष्ख कना मेंर कि ट्रांसफुर्च अज मेका घगार प्रूब करना है तो इसके लिए हम क्या कर सकते। प्रेट्स, C transpose X पार बरापर क्या होता है फिर्ट्स यह होता है हमरे पास C transpose B X B equal to CB X B क्या लिख सकते है फिर्ट्स यह तो CB transpose रहेगा X B क्या लिख सकते हैं B inverse B इसको लिख सकते हैं अपर पास ओमेगा बार T B यह होगा ओमेगा बार T क्या होता है यह हमारे पास क्या करते हैं फिर्ट्स इसकेलर का ट्रांसपोज होता है अब इसका ट्रांसपोज लें तो ओमेगा बार T्रांसपोज B का ट्रांसपोज भी हमारे पास B ट्रांसपोज ओमेगा बार तो यह हो गया तो ची ट्रांफोज एक्वार एक्कुल टू बी ट्रांफोज ओमेगा बार फिर्स यह हमारे पास इसका सोलीशन हो गया है हैंस प्रूवड हैंस प्रूवड थैंक्यू फ्रेंट्स हेलो फ्रेंट्स आपका हमारे चनल में स्वागता है अब जो हम पढ़ने वाले हैं वह हैं कॉम्प्लिमेंटली स्लेक्नेस थेहरम फिर्स यह थेहरम क्या है एफ एक्सपार और वाइवार आर्द ऑप्टिमल सॉलीशन ओफ प्राइमल एंड डॉल प्रोल्म रेस्पेक्ट ली दें वाइवार ट्रांसपोज एए एक्सपार माइनस बी प्लस एक्सपार ट्रांसपोज एड मल्टिप्लाइवाई सी माइनस एट्रांसपोज वाई एक्कुल टू जीरो यह होता है फिरेंट्स अब इसको हम सॉल्व करते हैं तो सॉलीशन सॉलीशन करते हैं तो हम प्रेंट्स सबसे पहले लेट लेट ले लेते हैं लेट्स क्या है वाइवार ट्रांसपोज ए एक्सपार माइनस बी प्लस एक्सपार ट्रांसपोज सी माइनस एक्सपोज वाइवार अब इसको हम वाइवार का वाइवार ट्रांसपोज को अंदर मल माइनज वाइबारिट ट्रांसफोज B ॡ souvent My एक्स इक्स वाइब ट्रांसफोज कि एक्स वाइब आत्या इसास देर कोच्ऺ आत्कोलन किरिद तो हमारे पास दो अब यहां पे में देखते है और त्राम वाइब ट्रांसपूज K highlight यह क्या है y, e witnesses क्या होता है, हमारे पास, 1 x m का matrix होता है, e transfers क्य होता है m x n का होता है और x bar क्या होता है, वो होता है hmm म पास n x 1 n x n 1 का multiply पर क्या आता है HELD istical और इसका transfer आम नखालते हैं तो इसका transfer नखालते हैं तो Y transpose x bar का तो यह दो लो के इसके इकट्व यह हो ग necess तो ये हमारे पास उससे इह खट जैयेंगा हमके पास अधाय गा उसली यह Sooाइध ट्रांसपोर्ज मार्ड एक्स ऑर ट्रंसपोर्ज करना होगा उसल होएं है कि य हो दोनों ही हमारे पास optimal solution है यह primary problem का optimal solution x-bar है और dual problem optimal solution y-bar है अब जो दोनों की optimal solution है तो optimal solution दोनों के equal होते हैं क्योंकि y-bar and x-bar are optimal solution of dual-end primal problem so y-bar transpose b equal to x-bar transpose c तो यह हो जाएगा हमारे पास दोनों को लोगे तो यह दोनों आर जो lhs होगा Lhs equal to zero हो गया हमारे पास प्रूव अब फिर समें इसी से रिलेटर को देखते हैं इससे रिजल्ट देखते हैं रिजल्ट क्या होता है हमारे पास एक्स वार less than equal to b and x greater than equal to zero और इसका इसका जो dualty होती है वह होती है हमारे पास a transpose y bar greater than equal to c and y bar greater than equal to zero तो हम इसको हम क्या करते हैं इसमें हम select variable जोड़के हम इनको equation में change करते हैं solve करते हैं उस time पे तो x bar equal to b and x bar greater than equal to zero and s greater than equal to zero और यहां पे हम select variable जोड़ते हैं so surplus variable जोड़ते हैं तो वह होता है a transpose y bar minus r bar equal to c y bar greater than equal to zero and r bar greater than equal to zero अब यह है तो हमारे पास हम जानते y bar transpose minus s plus x bar transpose minus r equal to zero होगा क्योंकि हमारे पास यह सब्सक्राइब यह तो हमें पता है कि हमारे पास y bar transpose यह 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 होता है हमने जो यह जीर हो जाएगा इस इस condition से हमारे पास यह किसे आजएगा यह हमारे पास यह किस आगए हमारे पास तो इस condition में क्या कर सकते आए ऑई बार Τ्रांसपोज s लिए प्लस x bar transpose r bar equal to zero है फिर्स यह प्मारे पास zero होगया तो क्या कर सकते हैं इस कंडि Earn के लिए हमएंद मैं पहले पास एक्स बार ट्रांस्पोज आर्ट एंड वा यवार ट्रांस्फोज आर वार एक्क्वल टु जीरो दोनों हमार पास 0 पीक्वेक हमर पास यो य वी घ्रिटर धेन इक्वल टु जीरो है और एस स्द्राइब हम कि यह दुझा तब हैओ हमार पास से दोनों 0 हो तो इस condition में हमार पास यह आ गया है एफ जो result आया है fμ yi equal not 0 thenSi must be equal to 0 होगा Y bar s bar Strody huh s bar है चोग तो यह होगा समारे पास और corresponding और इसके ही अगर and if x i equal not 0 then x i equal not 0 then ri जो होगा वो equal to 0 होगा और साथ ही अगर y i greater than y i equal to 0 तो हम नहीं कह सकते हैं तो may and may not may and may not si equal to 0 यह equal to 0 भी हो सकता और नहीं भी हो सकता है इसी तरह इसमें करेंगे अब x i greater than equal to 0 x i equal to 0 हो तो उसका डिसर पार आर आई equal to 0 में और में नौट प्रेंट्स हम इसके इनकी help से हम आगे कुछ problem solve करेंगे नेक्स वीडियो में हमारी में उनको देखना आप थैंक्यू फ्रेंट्स आपका फार्शनल में स्वागत है अब जो हमारे theorem में वह है if i problem hold as an equation then the corresponding i-th variable and dual problem have unregistered sign इसका मतलब है friends हमारे पास अगर कोई primal problem है उसमें हमें i-th जो i-v equation है कोई unregistered sign की है उसके इक्वेशन दी हुई sorry equation दी हुई या i-th problem तो हम उसकी जो dualistic change करेंगे उसमें जो उसकी corresponding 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 i-va variable होगा उसका कोई sign होगा वा unregistered होगा अप्रेस हम इसको solve करते हैं तो इसके लिए proof let हमने पहले maximum primal problem लेने होगी let primal problem यह लिए लिए फ्रेंट समने maximum z equal to a1 x1 plus a11 x1 sorry इसको लिए लिए c1 c1 x1 plus c2 x2 plus dot dot cn xn और हमें condition ले लिए वह है a11 x1 plus a12 x2 plus dot dot a1n xn less than equal to b1 a21 x1 plus a22 x2 plus a2n xn less than equal to b2 and am1 x1 plus am2 x2 plus dot dot amn xn less than bm जहां पर x i greater than equal to 0 i whatever one to n अब फ्रेंट समने यह primal problem ले लिए अब यह primal problem है तो पहले हमें इसकी और उसमें आयत्वी equation लिखनी है हमें यह तो हमने प्रेंप्रोब्लम ले लेकिन इसमें आयत्वी equation लिखते हैं तो वह आयत्वी equation में यहां लिख देते हैं a i1 x1 plus a i2 x2 plus dot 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 i a i n x n equal to bi bi फिर हमने आयत्वी equation जो लिए वह इस तरह समय इसमें आयवे number खेंगी equation थी उसको हमने कोई equation में ले लिया है अब फिरसमसे को solve करते हैं तो फिरस्ट इसको solve करने के लिए हमने सबसे पहले standard form चाहिए maximum Z है सब्सक्राइब करना होगा तो उसके लिए हम क्या कर सकते प्रेंट से उब्यक्त फंट वे रहेगा हमने मैक्सिम्मम जैड मराब सी ख फेल प्लस सीटू एकस टू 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 थीयद गेटी गेज़िया शॉप्जेक्ट ू जो कंडििशन रहेंगी वो मारे अवन एकस रण प्लस ए वन तू एकस टू प्लस एवन यह एकस अन लेस्टन इक्वाल a21x2 plus a22x2 plus dot dot plus a2nxn less than equal to b2 अपर इसको एक बार हमने greater than equal to greater than less than equal to sign में लिखना है एक बार greater than equal to sign में लिखना है पहले हमने less than equal to sign में लिखा तो यह हो जाएगा a1x1 plus a2x2 plus dot dot a1xn less than equal to b2 यह हो गया अब फिर सम्में इसको greater than equal to sign में लिखेंगे greater than equal to sign में लिखेंगे तो greater than equal to sign नहीं आएगा लेकिन हमें less than equal to sign चाहिए यहां पर greater than equal to sign चाहिए तो हमें minus 1 से multiply करना पड़ेगा तो minus 1 से multiply करके लिखते हैं तो यह less than equal to sign नहीं जाएगा यह हो जाएगा minus a i1x1 minus a i2x2 plus dot dot minus a in xn less than equal to minus bi यह हो जाएगा बागी के यह हमें equation हमारी कोई change नहीं होंगी और वो हो जाएगा हमारे पास लाइश्ट माँ am1x1 plus am2x2 plus dot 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 plus a mn xn less than equal to bm फ्रेट्स यह आगा हमारे पास जहां यह एक साइग्यटे देन एक्कोल टू जीरो और आई वरावर 12 एन आई वरावर 12 एन यहां पे अब फ्रेंट्स हम स्कों मैट्रिक्स फोर में लिखते हैं तो मैट्रिक्स फोर में यह क्या है यहां पर एक क्या है है आपने पास यह वह हमने पास एभन वन एवन टू इस तरह से आभन वन एभन टू डोड़ एवन एन इह टू ए टूटू ए टू एञ चलते हुए यहां पर आई वन ए आई टू ए आई एन माइनस AI1 माइनस AI2 माइनस AIN और यहाँ पर AM1, AM2 AMN फिर सीजिए हमारे पास A है साथ में हम B क्या है प्रेंट्स हमारे पास B जो है वो हमारे पास B1, B2 डोट डोट B I माइनस B I एन्ड चलते हुए B M तक है और फिर से मारे पास जो C है C है वो क्या है हमारे पास C है वो है C1, C2 डोट डोट C N तक यह C1 C2 चलते हुए C N तक यह है फिर से मारे पास अब हमें इसकी डूयल्टी चेंज करनी है होगा A का मैं ट्र gesch निकालना होगा तो A ट्रchu अई Ruins निकालेंगे B का भी ट्रशपोज चाहिए ए मारे C का भी ट्राशपोज चाहिए तो पहले हम से फिर से पहले वो लिखते हैं परस्ट A ट्राशपोज क्या होगा अपने पास A ट्रा wire होगा A 1, 1 A12.A1N, A21, A22, A2M, A2N, चलते हुए AI1, AI2, AIN, और यह चलते हुए अपने पास यह हो जाएगा, AM1, AM2, AMN, फिरस यह A Transpose हो गया, B Transpose हो गा, यह हमारे पास आज मैरे पास seç ragen रिट्रेक्स अड़िने में रहे और चाहिए रहत्त क्वरत के पास पूरी सब्सक्रावर और सब्सक्राब्भा सब्सक्राइए। ऑच्वर पास बह रहीत जाहिए शक्वारण और प्र कंडिसंच हुं कर दिकक्राण आए नयुक्न Z equal to CX subject to AX less than equal to B XI greater than equal to 0 अगर ये हमारे पास condition हो तो इसके हमारे पास dualty जो होती है वो dualty मम इसको चैंज इस तरह करते हैं minimum omega d equal to b transpose omega subject to conditions होते हैं वो a transpose omega greater than equal to c transpose omega i greater than equal to 0 अब फिरस हम यहां पर omega a transpose क्या है वो a transpose यह रहा हमारे पास तो इसी को हम लिख रहे हैं फ्रेंट्स एको यह को नीचे लिख रहे हैं तो यह होगए a12 a22 ai2 minus ai2 am2 a1n a2n ain minus ain amn अफिरस यहां पर हमें चाहिए यह ट्रांस हो जोगए omega तो यह हो गया omega 1 omega 2 dot dot omega m greater than equal to c transpose c transpose क्या है फिरस यह रहां c transpose यह हो गया c1 c2 dot dot cn और फिर जो अब्जेक्टिक पर होगा वो हमारे पास minimum omega d यहां पर लिख देते minimum omega d equal to यह हो जाएगा मारे पास वी ट्रांसफोर्ज ओमेगा वी ट्रांसफोर्ज ओमेगा वी ट्रांसफोर्ज क्या है यह b1 b2 b1 b2 bi minus bi i bm और omega 1 omega 2 omega m तक फिरस यह हमारे पास से dualty change हो गई इसको हम और इसे solve करके लिखे तो यह हो जाएगा minimum omega d equal to b1 omega 1 plus b2 omega 2 plus चलते हुए यहां पर आजाएगा बी 1 omega sorry bi omega i minus bi omega i फिर इसके corresponding omega i और i जुड़ेगा तो यह हो जाएगा मारे पास b1 omega i dash इसके corresponding जुड़ेगा हो इसको omega i dash दे रहें यहां पर इसके corresponding यह तो omega i होगा यह omega i dash होगा तो यह होगा माइनिस omega i dash और यह plus यह plus चलता हुआ है bm omega m और subject to condition होगी friends वह हमारे पास condition change हो जाएगी a11 omega 1 plus a21 omega 2 plus dot dot a1 omega i minus a1 ai1 omega i ka dash plus dot dot am1 omega m is less than equal to c1 इसी तर यहां से a12 omega 1 plus a22 omega 2 plus dot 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 चलते हुए a2 omega i minus a2 omega i dash plus dot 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 चलते हुए a2 omega m is less than equal to c2 यह चलते हो यहां पर यह हो जाएगा friends यहां पर अपने पास है a1 n omega 1 plus a2 n omega 2 plus dot dot plus a i n omega i minus a i n omega i dash plus dot dot चलते हुए यह हो जाएगा हमेरे पास यह m n omega m less than equal to cn फिर्स यह हो गया और जहां पर omega i greater than equal to 0 and i वराबर 12m यह हो गया फिर्स हमारे पास अब फिर्स यहां पर हम देखते हैं अगर हम इन दोनों में इन दोनों conditions में हमें omega i1 omega i1 दोनों जगे पर हैं यहां पर भी omega i2 omega i2 है यह इस तरह सभी हररो में यहां पर लाइस्ट में omega in omega in है तो हमें omega i1 common ले सकते यहां से हम ओमेगा i2 common सकते हैं इस तरह यहां से भी आई common ले सकते हैं तो omega i- omega d रहे जाएगा और जो omega i- omega d रहेगा उसको में डिया तो यह हो जाएगा मारे पास मिनीमम ओमेगा डी इकुल टू बी बन ओमेगा बन प्लस बी टू ओमेगा टू प्लस दोट दोट यह हो जाएगा बी आई ओमेगा आई डब डबल डेस लाज क्लेस के डॉट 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 चलते होएं बी एं ओमेगा एं यह होगया और सब्ब्जेग्ट चीट जो कंडिशन होंगी वह जाएगे बार पास आए वन-वन एवन वन ओमेगा वन प्लस एट्टूबन ओमेगा टू प्लस डॉट डॉट डोट चलते हुए यहां पर फ्रेंट्स से लिए आई-वन डे रहें दोनों बैसे तो एआई-वन और जो ओमेगा आई-डेस बचा उसको मैं अलग कोफिसर दे दिया ओमेगा आई डबल टैस प्लस डोट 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 ए आई सोरी यहां पर यह ए एम आई ए एम बन ओमेगा एम इस लेश दन एकोल टू सी वन इस तर ए टू टू ओमेगा बन प्लस शोरी ए यहां पर प्लस यहां पर अमेगा बन माइनस ओमेगा आई माइनस माइनस ओमेगा आई डबल डैस को हमने रिसाइन दे जिए ओमेगा-डबल डैस प्लस यह आगया हमारे पास यह चलता हुआ ओमेगा एम लेस दन इकोल टू इस तरह हमारे पास जो लाश्ट वह होगा है वह हो जाएगा प्लस चलता हुआ यह हो जाएगा हमारे पास यह आई ओमेगा आई डबल डेस प्लस डॉटर चलता हुए हो जाएगा हुआ है यह कि अएम एण ओमेगा एम लेस दें इकोल टू सी एन जहाँ पे फ्रेंच्छ ओमेगा आई ग्रेटर दें इकोल टू जीरो अच बराबर बन इस वह आई बाला है हमारे पास यह ओमेगा आई था आई डबल देस था फिर इसका हमारे पास कोई सांड है वह अन्रजिस्टिकर्ड शैन हो गया यह यह प्रूब करना था यहां पर लिख सकते हम ओमेगा आई डबल डेस पर यह हम प्रूब करना था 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 थैन्कियो फ्रेंट्स